Everyone, am I audible? Hello everyone, a very good morning. आ जाओ सभी लोग। यस बेटा, आज मैं आपको एक वादा करना चाहता हूँ जो कि मैं पूरा करके रहूँगा। अगले तीन आवर्स बेटा, तीन आवर्स भी नहीं लगेंगे, टू टू थ्री आवर्स हमें लगने वाले हैं पूरी ecology पढ़ने के लिए। एक चीज़ देखना, अगर आप NCERT के थ्रू जाओगे तो ऑलमोस्ट एक टॉपिक के लिए दो से लेकर तीन घंटे लगेंगे। बट आज हम चार टॉपिक बेटा, चार टॉपिक जिसके साथ जिसके आउट ऑफ NCERT जो क्वेश्चन थे बट जो कि पूछे जा सकते हैं मेरे दोस्तों, कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं ना जो कि आउट ऑफ NCERT होते हैं बट पूछे जा सकते हैं। आज मैं आपको एक ना एक चीज करवा के लूंगा आज की सेशन के अंदर। आज का हमारा सेशन स्टार्ट होने वाला है फाइव पी एम पर, ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा सेवन पी एम पर, ये मेरा अंदाजा है। आज हम चार टॉपिक कवर करेंगे आपकी पूरी ecology के। ecology के ऊपर अगर आप हर एक टॉपिक से एक से लेकर दो क्वेश्चन पकड़ोगे तो आपके ऑलमोस्ट बेटा सेवन टू टेन क्वेश्चन कवर होने वाले हैं। सेवन टू टेन क्वेश्चन बस आपकी थ्री आवर्स के बीच में या तो टू आवर्स के बीच में हो जाएंगे। बट मैं आपसे एक चीज चाहता हूं, एक चीज देखना, हो सकता है कि चीजें आपने पहले से पढ़ के रखी हो, बट एक चीज देखना मेरे दोस्तों, अगर neet को क्रैक करना है तो रिवीजन चाहिए बेटा, रिवीजन चाहिए जो कि हाई स्पीड होना चाहिए, आपका एक फास्ट रिवीजन होना चाहिए, जिसके अंदर मैं आपकी हेल्प करने वाला हूं आज। तो आपको भी आज मुझे सपोर्ट करना है इस सेशन के अंदर। इस सेशन को एंड तक अटेंड करना है, मैं जो क्वेश्चंस पूछूंगा उसके आंसर करने हैं। अगर आपको ये चीज ऐड करना चाहते हो इस सेशन के अंदर वो कर सकते हो, एंड इसे एक लाइक भी कर सकते हो ताकि हमारा मोटिवेशन और भी बना रहे। Hello Ritu, very good evening. Hello D, hi hi, hello Prateek, Sakshi. I am in another class in between. Okay okay से ओके बाय, ओके कोई बात नहीं है, आप कर सकते हो। बट आज का सेशन बहुत बढ़िया होने वाला है, जस्ट ट्रस्ट मी, आज हर एक चीज को कवर करेंगे जो कि आपको आ सकती है। उसी के साथ हम पहले चीज देख लेते हैं बेटा, आपके यहाँ पर रिपब्लिक डे के यहाँ पर आपको थर्टी परसेंट तक ऑफ मिलने वाला है मेरे दोस्तों। क्यों? क्योंकि अभी आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और आपके जनवरी थर्टी फर्स्ट के बाद में आपका टेन परसेंट प्राइस हाइक होने वाला है मेरे दोस्तों। तो थर्टी परसेंट अगर आप अभी प्राइस में हाइक नहीं चाहते हो मेरे दोस्तों, तो यहाँ पर आपको मल्टीपल बैचेस मिलेंगी जिसके अंदर आप एनरोल कर सकते हो। Unlimited live as well as the recorded classes मिल जाएंगे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के। तो इसके सामने आपके पास प्लान्स है, आप इसके अंदर एक बहुत बढ़िया प्लान चूज कर सकते हो neet 23 या तो 24 के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो। इसके अंदर आप कोड यूज कर सकते हो VD1, Vaibhav Deshmukh one, जिसके अंदर आपको नॉर्मल जो टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है उसकी जगह पर अभी ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिलने वाला है मेरे दोस्तों। यस, neet 2023 के लिए क्रैश कोर्स है नाइंटी डेज का, जिसके अंदर मैं अभी आपको पढ़ाने वाला हूं celebrating Republic Day with twenty percent off on the NEET UG subscriptions. तो प्राइस इसकी आपको होने वाली है केवल three thousand nine hundred and ninety nine rupees. इसकी प्राइस नॉर्मली क्या हुआ करती थी मेरे दोस्तों, आपकी फाइव थाउजेंड थी, अभी इसकी प्राइस आपकी three thousand nine hundred and ninety nine rupees होने वाली है। इसके अंदर आपको भी VD1 कोड ही यूज करना है। यस, उसी के साथ देखना अनअकैडमी सेंटर पर आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा रिपब्लिक डे ऑफर। इसके अंदर एडमिशंस आपके लिए खुले मेरे दोस्तों, डिफेंस पुलिस पर्सनल्स के लिए।
IIT JEE, NEET UG as well as the foundation courses के लिए। Not able to study in the Kota, at the Kota, Unacademy is now bringing Kota to you. तो बैचेस आपके लिए स्टार्ट होने वाले जनवरी 27 से। तो again the code is the VD1 my friends, ठीक है। यस, NCERT A to Z test series आपके साथ में होने वाली है, जिसके बीच में आपको हर एक चीज मिलेगी, हर एक पॉसिबल क्वेश्चन मिल जाएगा। इसके अंदर एनरोल करने के लिए VD1 कोड यूज कर देना। मैं सबसे आपको एक सजेस्ट करना चाहूंगा मेरे दोस्तों, ट्रिपल नाइन में टेस्ट सीरीज है। अगर आपके पास एक बहुत बढ़िया टेस्ट सीरीज नहीं है निकिता, पमी, साक्षी, तो आपके लिए बहुत बेहतर ऑप्शन हो सकता है। क्यों? क्योंकि आज तक मैंने देखा है कि अनअकैडमी की जो टेस्ट सीरीज होती है उसके अंदर जो क्वेश्चन पॉसिबिलिटी है, जो क्वेश्चन आ सकते हैं, NCERT बेस्ड क्वेश्चंस, उसका एनालिसिस, सभी चीजें मिलती है। तो ट्रिपल नाइन पर मुझे लगता है कि ये चीज़ आपके लिए वैलिड हो सकती है। VD1 कोड यूज करो, आप हमारे अंदर एनरोल हो जाओगे। मेरी तरफ से भी आपको बहुत चीजें मिल जाएगी, डाउट सॉल्विंग वगैरह सब कुछ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। चलेगा, आज का हमारा सेशन बहुत बढ़िया है, full ecology होने वाला है। तो फर्स्ट हमारा टॉपिक है बेटा ऑर्गेनिजम्स एंड द पॉपुलेशंस। इस टॉपिक से आपको ऑलमोस्ट एक से लेकर दो क्वेश्चन लिख ही लो। नॉर्मली दो क्वेश्चन बेटा, नॉर्मली दो क्वेश्चन आधे घंटे के अंदर कवर कर देंगे। ऑर्गेनिजम्स एंड द पॉपुलेशंस बहुत ही ज्यादा सिंपल टॉपिक आपका होने वाला है। हाई यील्ड समरी आपके सामने। एक सबसे खास चीज देखना, ecology मतलब क्या होता है। ये सभी एक ना एक लाइन क्वेश्चन है, जो भी लाइन देखोगे, यस यस ऋषि आ जाओ, ऋषिल यस, हर एक लाइन आपका क्या है मेरे दोस्तों एमसीक्यू है। जैसे कि देखना ecology मतलब क्या होता है, एमसीक्यू में पूछा जाता है। Interaction of organism with biotic, मतलब जो कि अदर ऑर्गेनिज्म होने वाले हैं, और अबायोटिक जो कि फिजिकल एनवायरनमेंट होने वाला है। जस्ट सपोज कोई भी एक ऑर्गेनिज्म ले लो, हम खुद से हम क्या करते हैं, हम इस एनवायरनमेंट के साथ जो क्या करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, चाहे वो आपके बायोटिक हो अबायोटिक हो। बायोटिक में आपके दूसरे ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं, कुत्ता हो जाएगा, बिल्ली हो जाएगी, शेर, चूहा, कुछ भी हो सकता है। सेकंड चीज अबायोटिक मतलब क्या, फिजिकल बेटा। फिजिकल कैसे, आपकी मिट्टी वगैरह कह सकते हो, कभी बारिश आ जाएगी, कुछ भी हो जाएगा, तो फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ उसे हम कहते हैं ecology. ecology की चार लेवल्स होती है खास करके, और इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जाता है। Okay Prateek, okay, that's that's really amazing thing. Pratik is saying I'm attending your classes from Andaman and the Nicobar Islands and hope that I will get your best guidance. Sure, sure, beta, sure. यार थैंक्स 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 थैंक्स, इतना सपोर्ट अच्छा करने के लिए थैंक्स लॉट। हम इस neet को साथ में क्रैक करेंगे प्रतीक, यस। तो एक चीज देखें आपकी चार लेवल होती है। एक तो बायोम, सबसे बढ़िया, सबसे बड़ा होता है आपका बायोम। बायोम के नीचे आपकी आ जाएगी कम्युनिटीज, बायोम के नीचे आपकी कम्युनिटीज आ जाती है, कम्युनिटीज के बीच में आपकी पॉपुलेशन होती है। एक चीज देखना, हम क्या है, हम एक सभी लोग कम्युनिटी है बेटा, हम क्या है, हमारी कम्युनिटी है, कम्युनिटी के बीच में पॉपुलेशन आती है, etcetera population, Y population, Z population, जैसे आपकी पॉपुलेशन आती है। एंड पॉपुलेशन किन से बनती है, ऑर्गेनिज्म से। जस्ट लुक एट हियर कि मैं क्या बेटा, एक मैं आपको एक एग्जांपल बताने वाला हूं, अनंत, कि क्या हमारा एक पॉपुलेशन है बेटा, एक हमारी कम्युनिटी है जिसके बीच में हमारी कुछ पॉपुलेशन है। पॉपुलेशन किससे बनेगी, ऑर्गेनिज्म से। डॉग की पॉपुलेशन है, डॉग से बनेगी। किससे, एक इंसेक्ट की पॉपुलेशन है, किससे बनेगी, इंसेक्ट से बनेगी। सो दैट इज द आपका ऑर्गेनिज्म सबसे बीच में आते हैं। तो इसके एक निमोनिक है जिसके अंदर लेवल्स नहीं बेटा, आप कह सकते हो कि ओबीसी पॉपुलेशन मतलब क्या, यहाँ पर बायोम्स, कम्युनिटीज, पॉपुलेशन एंड ऑर्गेनिजम्स, इसके ऊपर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, लिखवा के ले लो मेरे दोस्तों, इसके ऊपर एक क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अभी आपको एक, एक चीज करनी है, अपनी एनसीईआरटी अपने सामने खोल के रखना। जो भी टॉपिक मैं आपको पढ़ाऊंगा, चाहे आप इसको रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हो या तो यहाँ पर लाइव सेशन के अंदर अटेंड कर रहे हो, इसका एक एनसीईआरटी अच्छे से ओपन करके रखना। यहाँ पर आपको क्या कहा है, सी फिगर 13.1 पेज नंबर 220। चलो जल्दी से सुशील, जल्दी से 220 पेज नंबर ओपन करो बेटा और जल्दी से डायग्राम को देखो, क्योंकि इसके अंदर आपकी हर एक छोटी ना छोटी चीज कवर हो जाएगी। मैं आपसे कवर करवा के ले लूंगा। See this is the diagram, मैंने भी डायग्राम ओपन करके रखी है ना, तो आप भी कर लो मेरे दोस्तों। तो ये जो डायग्राम है आपके सामने वो क्या दिखाती है, उसके अंदर आपको दिया है मेरे दोस्तों क्या है, उस ग्राफ के अंदर आपको एक्सिस दी है, वहां पर डिफरेंट टाइप ऑफ दी आपके पास क्या दिया बेटा, एनुअल टेम्परेचर दिया है, उसी के साथ प्रेसिपिटेशन दिया है रेन का बेटा, ठीक है, इतना आपको पास दिया है। तो इस ग्राफ के अंदर क्या है, आपका जो वाई एक्सिस है वो निगेटिव है। देखो जल्दी से देखो, आपका एक्स एक्सिस वाई एक्सिस जो है बेटा, एक्स एक्सिस तो आपका पॉजिटिव है बट वाई एक्सिस आपका निगेटिव है, जो कि मीट करता है एक्स एक्सिस से। ये चीज आपको क्लियर थी। अभी इस ग्राफ को कैसे याद करें बेटा, कौन सा ग्राफ है आपके सामने होगा, ये वाला बेटा, ठीक है, ये वाला ग्राफ आपको पता है एनसीईआरटी का। इस ग्राफ को मैंने तो दीवार के ऊपर चिपका दिया था, बट इस ग्राफ को याद कैसे करें। If you give a little more rain to the desert it becomes grassland. एक चीज देखना, आपके डेजर्ट के साइड में क्या है बेटा, डेजर्ट के साइड में आपका क्या है, ग्रासलैंड है। तो डेजर्ट को अगर थोड़ा पानी दोगे तो आपका ग्रासलैंड बन जाएगा। एक ठीक, एक ट्रिक हमने कवर कर ली। देखो इसके अंदर आपके पास ट्रिक्स भी है। If you decrease the temperature of temperate forest it becomes coniferous forest. बेटा एक चीज देखना, आपका जो टेम्परेट फॉरेस्ट है जस्ट उसके नीचे बेटा अगर आप थोड़ा सा टेम्परेचर कम करोगे तो कॉनिफेरस आपका फॉरेस्ट आता है। डिफरेंस बस आपके टेम्परेचर का होने वाला है। टुंड्रा जो है बेटा is a super cold and at the bottom left, सबसे नीचे देखना Arctic as well as the alpine tundra, सबसे ठंडी जगह होती है बेटा, सबसे ठंडी जगह होने वाली है। तो जहां पर आपको दिखाई देखिए सबसे बेसिक में है, तो यह क्या है आपका टेम्परेचर का ग्राफ है। तो टेम्परेचर के ग्राफ में अगर वो सबसे नीचे है तो वहां पर आपका सबसे कम टेम्परेचर होने वाला है। Is it clear? Yes भैया। The tropical rain forest is nice and thin at the top. सबसे खास चीज देखना, आपका जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होता है उसके अंदर हीट भी बढ़िया होती है, मतलब रिक्वायर्ड होती है। एंड रेन फॉरेस्ट है बेटा, मतलब आपका जो एनुअल प्रेसिपिटेशन होने वाला है पानी का, जो आपके रेन हो जाएगा वो भी बढ़िया होता है। और एक चीज देखना, हमारे इंडिया के अंदर मेजर बायोम्स कहाँ पर है, एक चीज देखना, आपकी एनसीईआरटी है हाथ में, आपके हाथ में एनसीईआरटी है क्या? अगर एक सच्ची neet एस्पिरेंट हो, यस यस, इस सीरीज के अंदर पूरा ecology बेटा, एक ही सेशन के अंदर चार पूरी टॉपिक एंड हर एक एनसीईआरटी की इंपॉर्टेंट लाइन कवर कर देंगे। जैसे कि एक चीज देखना, अगर आपके हाथ में एनसीईआरटी है तो पेज नंबर 221 ओपन करना, उसकी यहाँ पर एक डायग्राम है, डायग्राम के नीचे क्या दिया है, major biomes of India. This point is hidden in the description of figure number 13.2. We didn't catch it for a longest time. मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, सीओ एक्चुअली मैं जब neet एस्पिरेंट था ना, अभी तक, अभी तक मुझे neet दिए हुए लगभग 2019 से पकड़ लो कितना साल हो गया, तो उस जमाने से मुझे आज तक ये क्वेश्चन पता नहीं चला था, बट आपके यहाँ पर दिया है। मेजर बायो बायोम ऑफ आपकी इंडिया है बेटा, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे गए थे एफएमटी के अंदर। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होता है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मतलब जहाँ पर सबसे ज़्यादा पानी आएगा, अच्छी, अच्छी ग्रोथ होती है, आप कह सकते हो। डेसिडियस फॉरेस्ट होते हैं, डेजर्ट है, सी कोस्ट है, एक हमारे बायोम से इंडिया के मेजर बायोम्स होने वाले हैं। यस, अभी हम देखेंगे अबायोटिक फैक्टर्स, कौन से ऐसे अबायोटिक फैक्टर है जो कि मोस्टली आपके यहाँ पर डिटरमाइन करते हैं सभी चीजें। सबसे खास चीज आती है temperature, H two that is the water, light आता है मेरे दोस्तों, और आपकी सॉइल आती है। ये अबायोटिक फैक्टर्स मतलब क्या है, ये आपके नॉन लिविंग थिंग्स है, बट ये सभी चीजें आपकी डिटरमाइन करती है, ठीक है। तो सबसे खास चीज है मेरे दोस्तों यहाँ पर आपको दिया है, मोस्ट इकोलॉजिकली रिलेवेंट फैक्टर जो होता है आपका वो टेम्परेचर होता है। मोस्ट इकोलॉजिकली रिलेवेंट फैक्टर आपका टेम्परेचर होता है, उसके बाद आपका पानी होता है। लिख लो, आपकी एनसीईआरटी के अंदर टेम्परेचर तो दिया है बट वाटर नहीं दिया है। टेम्परेचर क्यों, क्यों उसका रीजन देखेंगे बेटा, बस ऊपर ऊपर से नहीं पढ़ने वाले, डीप में जाके देखेंगे। टेम्परेचर क्यों, क्योंकि इसकी ही वजह से बेटा आपके अंदर एंजाइम्स का सभी चीजें चलती है। आगे क्या होने वाला आगे मानने वाला है, थोड़ा सा आगे जाके है क्या बेटा, एक सोशल आप कह सकते हो कि एक जहां पर वो रह के अपना एक रोल, एक फंक्शनैलिटी पूरा करता है, वो आगे जाके हम पढ़ने वाले, ठीक है। तो आपके जो एंजाइम होते हैं ना तेजू, कैसे होते हैं, just look at here, look at me, I am organism, बहुत बढ़िया प्यारा ऑर्गेनिज्म है बेटा, दो हाथ है दो पैर है, अच्छे से मेरा सब कुछ चीजें चल रही है। अगर मैं बहुत ज्यादा टेम्परेचर के अंदर चला जाऊंगा बहुत, तो वहां पर मैं डेथ हो जाएगी। क्यों? क्योंकि मेरे जो एंजाइम्स थे वो काम करना खराब हो जाएंगे, काम करना बंद कर जाएंगे, मेरा जो सेल्यूलर स्ट्रक्चर था वो डिसइंटीग्रेट हो जाएगा, खराब हो जाएगा। सेकंड चीज, अगर मैं बहुत ज्यादा कोल्ड के अंदर चला जाता हूँ बेटा, अगर बहुत ज्यादा कोल्ड है, अगर मैं किसी एक बर्फ के लावा के नीचे गड़ा हो जाऊंगा बेटा, उसके अंदर मैं चला जाऊंगा, तो वहां पर क्या हो जाएगा, मेरे एंजाइम्स काम करना बंद हो जाएंगे। तो temperature is the most ecologically relevant factor with respect to my my body बेटा, मेरे एंजाइम्स, ये सभी चीजें आप अच्छे से करना। And the second one is your water, क्योंकि आप जानते हो वाटर का इंपॉर्टेंस यहाँ पर क्या क्या होता है। Is it clear? Sakshi, Suyog, Teju, Sushil, Anand, Nikita, अरे बेटा बात क्या करो। यस प्रतीक, सुन रहे हो ना बेटा, इतने दूर से हो बट सुन रहे हो ना? यस। अभी एक चीज देखना, टेम्परेचर के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। टेम्परेचर के बीच में आपकी और दो, दो तीन चीजें आती है। यूरी थर्मल मतलब क्या होता है, यूरी का एक नाम होता है बेटा, यूरी मतलब लॉन्ग या तो वाइड, जहां पर भी यूरी दिखाई दे वहां पर आपका वाइड होता है। तो वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर्स, यहाँ पर एग्जांपल्स नहीं दिए हैं, मैं आपको यूरी थर्मल्स का एग्जांपल बताता हूँ। कोई ऐसे ऑर्गेनिजम्स है जो कि wide range of the temperatures के बीच में जिंदा रह सकते हैं, वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर्स के बीच में जिंदा रह सकते हैं। Like you can say the archaebacteria, archaebacteria highest temperature पर भी जिंदा रहती है, as well as the lowest temperature पर भी जिंदा रहती है। मतलब लोएस्ट मतलब उन्हें कुछ नहीं होता है, तो दे आर द यूरीथर्मल। यहाँ पर एग्जांपल नहीं है कुछ भी पकड़ना, बट मैं जस्ट आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। And what is the meaning of steno? Steno is the limited, steno is the limited as like us बेटा, मेजोरिटी जो होता है वो स्टीनोथर्मल होता है। रीजन बताता हूँ।
अगर मैं बहुत हाई टेम्परेचर के अंदर चला जाऊंगा मर जाऊंगा, बहुत कम के अंदर आ जाऊंगा मर जाऊंगा। Reason is I am a stenothermal. There is a particular temperature और the range of temperature where I am sufficient to have all the mechanisms working, but बाकी के टेम्परेचर पर मेरा काम नहीं करेगा। So it is called as the, it is called as the stenothermal. Eurythermal long range, wide range, stenothermal आपका थोड़ा सा शॉर्ट होता है। यस भैया आगे बढ़ो, अभी neet नजदीक आई है, अगर इतना टाइम इसे देंगे तो वाट लग जाएंगी। यस आई कैन अंडरस्टैंड बेटा। अभी हम देखेंगे वाटर को, ये चीज देखना, वाटर को बहुत अच्छे तरीके से करना है, हर एक चीज, हर एक लाइन आपका क्वेश्चन होने वाली है। वाटर जो होता है मेरे दोस्त, उसके अंदर साल्ट का, तो आप सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन देख सकते हो। आपका जो सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन होने वाला है मेरे दोस्तों, do cold blooded organisms come under eurythermal? Okay, एक बहुत बढ़िया पॉइकिलोथर्मस जिसे आप कह सकते हो। कौन से कौन से ऑर्गेनिज्म है, एक चीज देखना यहाँ पर क्या है, डिपेंड करता है सीओ, आगे जाके हम पढ़ने वाले हैं कि वो रेगुलेटर है, वो कंफर्मर है, या वो क्या करता है, होमियोस्टेसिस उसका कैसे चलता है। तो यहाँ पर अगर आप कोल्ड ब्लडेड कहोगे तो वो क्या कर सकते हैं, अपने बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर पाएंगे अच्छे तरीके से, रेगुलेट तो नहीं कर पाएंगे, तो यूरीथर्मल के अंदर नहीं आएंगे उतने ज्यादा बेटा, उतनी ज्यादा वाइड रेंज उनकी नहीं होगी, वो थोड़ा सा स्टीनोथर्मल की टाइप आप कह सकते हो कि उनके बीच में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो क्या है, बट एक चीज यहाँ पर डिफर करती है, कोल्ड ब्लडेड होने के बावजूद वो उनका नेचर क्या है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। एक चीज देखना, अगर हम, हम क्या है बेटा, हम होम्योथर्मस है आप कह सकते हो, हमारे बीच में हॉट ब्लडेड आप कह सकते हो, ऐसा नहीं है ना कि बेटा हम क्या है, हम यूरिथर्मल है, ऐसा भी तो नहीं है ना। तो ये चीज थोड़ी सी डिफरेंस है, मतलब हम इस डायरेक्शन से हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते कि यार हॉट ब्लडेड मतलब आपका जो होम्योथर्मस आपका हो जाएगा वो आपका यूरिथर्मल होता है, इससे हम नहीं कह सकते इस चीज पर, थोड़ा सा रिलेट करना थोड़ा सा गलत हो जाएगा, ठीक है। तो साल्ट कॉन्सेंट्रेशन जो होता है वो आपके इनलैंड वाटर के अंदर बेटा पाँच से कम होता है, जो आपका जमीन के अंदर पानी होता है वो थोड़ा सा पाँच से कम होता है। आपका जो सी होता है, सी के बीच में थर्टी टू थर्टी फाइव होता है, दैट इज द खारा पानी यू कैन से। समुद्र का पानी कभी पिया हो? अरे यस, पूछो रितु, यस फाइव परसेंट तो हो जाएगा। जमीन के अंदर फाइव परसेंट, आपकी सी के अंदर आपका थर्टी टू थर्टी फाइव परसेंट हो जाएगा। समुद्र का पानी पियो हो? यस पिए होगा, बहुत बढ़िया। प्रतीक ने तो हंड्रेड परसेंट पिया होगा, ठीक है, कभी तो टेस्ट तो किया होगा, ओके, पिया नहीं बट टेस्ट तो किया होगा ना। तो आपकी जो हाइपर सलाइन लगून्स होते हैं बेटा, हाइपर सलाइन मतलब क्या, जिसके बीच में आपकी सैलिनिटी ज़्यादा होती है, ऐसे के बीच में बेटा आपका सैलिनिटी हंड्रेड से ज़्यादा होता है, इसके बीच में क्या होता है, हंड्रेड से ज़्यादा आपकी सैलिनिटी होती है। And then the, uh, you can say the abiotic factor हमारा होने वाला है next one is the light. Light important क्यों है बेटा, क्योंकि आपकी यहाँ पर लाइट जो आता है ऊपर से देखना, ऊपर से मतलब बेटा अभी शाम हो चुकी है, आपको सूरज ज़्यादा अच्छे से नहीं दिखेंगे, just imagine the situation that आपके एक ऊपर एक सन है बेटा, sun is sending some rays you can say बेटा, तो उसके बीच में एक रेंज होती है, the wavelength you can say, तो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ पर फोटोसिंथेसिस होता है। तो for the photosynthesis light is the very essential thing. But second एक चीज होती है मेरे दोस्तों, एनिमल, एक चीज देखना, एनिमल्स के अंदर एनिमल्स के अंदर क्या एक चीज़ बता दो, हम फोटोसिंथेसिस करते हैं, करते हैं क्या? आप कहोगे नहीं भैया हम नहीं करते हैं। तो एक चीज़ देखना, आपका जो डायूरेनल होता है मेरे दोस्तों, सीजनल वेरिएशंस होते हैं, टाइमिंग होती है, फोरेजिंग होती है, रिप्रोडक्टिव एक्शंस होती है, माइग्रेटिव एक्टिविटीज होती है बेटा, हम वो सभी चीज़ें लाइट के थ्रू करते हैं। एक चीज़ देखना, जब शाम हो जाती है तब हमारी बॉडी हमें क्या करती है बेटा, एक मेलाटोनिन आपको पता है हार्मोन, वो क्या करेगा, हमारा नींद को प्रमोट करेगा कि बेटा सो जा, बेटा सो जा, नन्हे मुन्ने सो जा, ठीक है, ऐसे कहेगा तो हम सो जाएंगे बेटा, ठीक है। The second thing use as you know कि लाइट की वजह से जो होता है ना माइग्रेटरी बर्ड्स, बर्ड्स तो यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा आ जाएगा, but still you can say light की वजह से माइग्रेशन वगैरह होता है, लाइट की वजह से रिप्रोडक्शन एक्टिविटीज होती है। So light is also the important factor you can say. तो डीपर देन द 500 मीटर आपके परपेचुअली डार्क होते हैं, यहाँ पर जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो आपके मॉडिफाइड होते हैं, ठीक है। एक चीज़ आप यहाँ पर ले सकते हो स्लीप हार्मोन, ओके, यहाँ पर एक चीज़ ऐड कर सकते हो मेरे दोस्तों, कौन सी वाली, ये मेलेटोनिन का वगैरह तो जाने दो। यहाँ पर आपको जो डीप सी होता है, deep sea like you can say बेटा आपका 500 मीटर, 500 मीटर कहीं तो और सुना था यार, कोई बता सकता है मुझे? जिस बच्चे की एनसीईआरटी बहुत बढ़िया है उसे हम अच्छे से कर जाएंगे। वेल मैमल है, उसके पास तो लंग्स है, फिर वो समुद्र से बाहर आके, अ, कैसे मार जाती है, बाहर आके कैसे मार जाती है, नहीं पता चला मुझे, मतलब आपका क्वेश्चन नहीं पता चला। छलांग कैसे मारती है पूछ रही हो क्या रितु? लगुन्स क्या होता है? लगुन्स मतलब आप कह सकते हो कि वाटर क्या ही हो जाएगा यार, ठीक है। तो वो जो होता है मतलब आपका हाफ ऑफ द किलोमीटर, वहाँ पर जो लाइफ फॉर्म्स होते हैं, वहाँ पर जो लाइफ फॉर्म्स होते हैं, ठीक है, वो आपके अवेयर नहीं होते हैं बेटा, वो आपके अवेयर नहीं होते हैं सनलाइट से, ठीक है। मतलब आपका जो सनलाइट वगैरह होने वाला है उन लोगों को पता नहीं होता है। तो सबसे खास चीज़ क्या होने वाली है मेरे दोस्तों, वहाँ जो रेडिएशन जाते हैं वहाँ तक, जैसे कि आप कह सकते हो कुछ वेवलेंथ, उसको ही वो लोग यूज करते हैं अपने इन सभी चीज़ों के अंदर। यस, तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। Among the algae, red algae is likely to be found in the deepest waters बेटा। रोडोफाइसी, रोडोफाइसी के एग्जाम्पल्स याद है क्या? रोडोफाइसी वो डीपेस्ट होता है बेटा, समंदर के अंदर बहुत नीचे पाया जाएगा, उसके अंदर मॉडिफिकेशंस होते हैं, उसके अंदर आर, आर फाइकोरिथ्रिन वगैरह होता है। तो दीज आर द मॉडिफिकेशंस जो कि उसे उस जगह पर जिंदा रहने के लिए हेल्पफुल होते हैं। और एक सबसे खास चीज मैं आपको बता दूं, उसके examples Porphyria, Polysiphonia, Gelidium, Gracilaria. तो these are the few red algae which is found in the deep sea water you can see. Yes, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अभी नेक्स्ट आता है बेटा हमारा abiotic factor, that is the soil. In water type of the soil is important for the animals और द बेंथिक ऑर्गेनिजम्स। मतलब क्या, एक चीज देखना, पानी है बेटा, पानी के अंदर सॉइल का क्या इंपॉर्टेंस है? पानी के अंदर कुछ नहीं है, बट द ऑर्गेनिज्म जो कि सॉइल के नजदीक जिंदा रहते हैं मेरे दोस्तों, उनके लिए इंपॉर्टेंट होता है। ये एक आपके not in the NCERT point है। On land type of the vegetation dictates that what are the animals live there बेटा। एक चीज देखना, एक चीज़ देखना, अगर आपका लैंड एरिया बेटा क्या है, आपका एक लैंड एरिया होने वाला है, ठीक है, उसके ऊपर जैसे आपका प्लांट्स हो जाएगा, मतलब जैसे आप पकड़ सकते हैं कि आपका वेजिटेशन होता है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि वहाँ पर कैसे एनिमल्स जिंदा रहेंगे, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कैसे ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर जिंदा रहने वाले हैं। Yes, is it fine? Yes भैया आगे बढ़ो। तो एक चीज़ देखना, responses to the abiotic factors, अच्छे से देखना। अभी सुयोग आप जो बात कर रहे थे ना, उसका आंसर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। फोर पॉसिबल रिस्पॉन्सेस होते हैं, तो ये रिस्पॉन्सेस अलग है और वो चीज़ हम थोड़ा सा अलग पकड़ सकते हैं। तो रेगुलेशन बेटा, regulate all birds and the mammals, very few lower vertebrates as well as the invertebrate species. Regulation क्या होता है वगैरह सभी चीज़ें हम थोड़ा सा आगे जाके पढ़ने वाले हैं, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा। तो रेगुलेट कौन करता है बेटा? सभी के सभी बर्ड्स और आपके मैमल्स। प्लीज इस चीज़ को याद रखना, बहुत ही एसेंशियल चीज़ है। रेगुलेट कौन करेगा भाई? आपके सभी बर्ड्स, आपके सभी मैमल्स रेगुलेट करते हैं, थोड़े से वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट की स्पेसीज। और एक चीज देखना, able to maintain homeostasis by the physiological and the behavioural means. मतलब कि बेटा हम होम्योस्टेसिस मेंटेन करते हैं, बाहर कितना भी चेंज हो, हम हमारे बॉडी का टेम्परेचर, बॉडी का जो आपका कॉन्सेंट्रेशन मेटाबॉलिज्म होता है, उसे हम एक कांस्टेंट लेवल पर रखने के लिए ट्राई करते हैं। तो उसका एक रीजन होता है होम्योस्टेसिस, जो कि हम फिजियोलॉजिकल मीन्स से कर सकते हैं, फिजियोलॉजी हमारी हो सकती है, या तो हम बिहेवियर, मतलब क्या, बाहर बहुत ज़्यादा ठंड है बेटा, हम क्या करेंगे, दरवाजे वगैरह खिड़कियां बंद कर देंगे, अरे आराम से सो देंगे बेटा, ठीक है। आपको पता है ठंडी में कितने बजे उठते हो? अभी आप एक neet एस्पिरेंट तो जल्दी उठना पड़ेगा, बट, अ, जब आपकी neet वगैरह खत्म हो जाएगी तो क्या जल्दी उठोगे? मैं नहीं जानता, आई डोंट थिंक सो कि आप जल्दी उठोगे। बिहेवियर बेटा, बिहेवियर है नहीं, आराम से खाना पीने का, सोने का, ठीक है, ये चीज़ें होती हैं। तो what is the meaning of thermoregulation? Thermoregulation जो होता है सक्सेस ऑफ है बेटा, रीजन है मैमल्स का। एक चीज देखना, मैमल्स इतने, okay social very good, mammals जो है मेरे दोस्तों इतने वाइड स्प्रेड हो चुके हैं ना, जहां पर देखो मैमल्स आपको ज्यादा दिखाई देंगे, मैमल्स की स्पेसीज आप कह सकते हो। तो उनका एक रीजन मेरे दोस्तों थर्मो रेगुलेशन करते हैं, मतलब एनवायरनमेंट का जो आप कह सकते हो जो टेम्परेचर हो जाएगा उसे मेंटेन कर सकते हैं। अभी आपको कंफर्मर्स देखना है, कंफर्म मत मतलब क्या है आगे जाके हम डिस्कस करने वाले हैं। <laughs> सही बात है सुयोग पाटिल। तो कंफर्म मतलब क्या होता है, 99% ऑफ एनिमल्स जो होते हैं, नियरली ऑल प्लांट्स, वो कंफर्मर्स होते हैं। एक रेंज होने के बाद वो तो सह नहीं सकते हैं, उसके बाद वो कंफर्मेशन कर देंगे, आगे जाके पढ़ने वाले हैं। यस, एक चीज़ देखना, माइग्रेशन क्या होता है, माइग्रेशन का एक एग्जाम्पल है आपके सामने। तो लाइक क्या होता है मेरे दोस्तों कि कभी एक चीज़ देखना, हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी आ जाएगी तो हम क्या करेंगे, मनाली को शिमला को चले जाएंगे। क्यों? वहाँ पर ठंड है बेटा, नहीं जा सकते, स्टिल हमारे पास पैसे नहीं है, ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे पास नहीं है, हम नहीं जा सकते, मजबूरी है भाई साहब। बट स्टिल अगर पैसे हो जाते तो मैं क्या करता, एक गर्मी के दिन है, चलो मैं मनाली में चला जाता, शिमला में चला जाता, फिर फिलहाल नहीं जा सकता, जाने दो। तो माइग्रेशन क्या होता है बेटा, कियोलाडो नेशनल पार्क जो होता है भरतपुर राजस्थान के अंदर, वहां पर बेटा आपके थाउजेंड्स ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं साइबेरिया से। साइबेरिया से हर साल आपके जो बर्ड्स होते हैं इतना दूर का ट्रैवल करके बेटा उड़ उड़ के कहाँ तक आते हैं आपके Keoladeo national park, which is the situated in the Bharatpur Rajasthan. Birds are guided by the stars for navigation. एक चीज देखना, ये चीज भी मुझे पहले से मालूम नहीं थी, अभी रिसेंटली पता चली। बर्ड जो होते हैं वो गाइडेड किए जाते हैं बेटा स्टार्स के थ्रू। देखो देखो क्या है बेटा, स्टार्स को देख के पता करते हैं कि मैं, हमें किस डायरेक्शन में जाना है। ये चीज़ें मुझे पता, पता नहीं थी, पर स्टिल अभी पता चली है। अभी हम देखेंगे बेटा कि अगर आप इस, अ, एनवायरनमेंट से भागना चाहते हो, बचना चाहते हो, तो व्हाट यू कैन डू. तो यू कैन जस्ट सस्पेंड बेटा, सस्पेंशन आपका हो सकता है बियर्स जो कि हाइबरनेशन करते हैं। मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों, जो आपकी स्ट्रेसफुल कंडीशंस आती है, स्ट्रेसफुल कंडीशन आएगी तो उसे हम दो चीज़ें कर सकते हैं बेटा, एक तो लड़ सकते हैं या तो भाग सकते हैं, बट ये दोनों भी चीज़ें नहीं करनी है, लड़ना भी नहीं है भागना भी नहीं है। क्या हमारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को कम करना है तो सोते रहना है बेटा। जैसे कि आपका बियर करता है, हाइबरनेशन करता है, ज़्यादा तान तनाव नहीं लेता है, आराम से दो तीन महीने के बाद उठूंगा ऐसे कहता है, तो उसे हम कहते हैं हाइबरनेशन। स्नेल्स और फिशेज जो होते हैं बेटा आपके एस्टिवेशन करते हैं समर के अंदर, to avoid summer like problems like heat as well as the drying up. Snails और फिशेज क्या करते हैं मेरे दोस्तों, एस्टिवेशन करते हैं। जू प्लैंकटन जो होता है, यस यस, जू प्लैंकटन जो होता है वो डायपॉज करता है। जू प्लैंकटन क्या करेगा, डायपॉज करेगा। साइबेरियन क्रेन, ओके, दिन में तो स्टार नहीं होता है सब, अरे मतलब वो नेविगेशन अलग हो जाएगा, ठीक है, मतलब वो दिन में तो स्टार नहीं, वो दिन में तो श्योरली नहीं देखते होंगे, बाकी की भी चीज़ें होती होंगी ना उनके लिए। ओके, पॉज क्या है, पॉज क्या मतलब मुझे नहीं पता चला। रात में भी उठते हैं क्या सर, क्या पता, देखते होंगे, मुझे लगता है कि रात में देखते होंगे एंड फिर बाद में सुबह उठ के उठते होंगे, हो सकता है, आई डोंट नो, मैंने कहा ना मैं जानता नहीं है। यहाँ पर आपको एक फिगर देखने को कहा है टू ट्वेंटी थ्री पेज नंबर पर, आपके पास एक डायग्राम है बेटा। इस डायग्राम को मैंने एक बार क्वेश्चन के अंदर गलत किया था, इंटरनल लेवल है, एक्सटर्नल लेवल है, एंड उसके सामने आपका एक क्या हुआ बेटा, एक आपका ऊपर conformers, these are the regulators and these are the partial regulators. तो यहाँ पर आपको फिगर देखने के लिए सजेशन किया है मेरे दोस्तों, उसे जाके आप देख सकते हो। तो ये जो ग्राफ होता है वो ग्राफ डिपिक्ट क्या करता है, दिखाता क्या है। फर्स्ट चीज आती है बेटा आपका conformance. Okay, yes yes hibernation pause, yes सही बेटा। कन्फर्मर्स जो आपका होता है वो internal level depends on the external level, they conform to the external environment. एक चीज देखना, एक चीज देखना, बहुत ही ज़्यादा चीज़ सिंपल है, बहुत अच्छी भी चीज़ है। What is the meaning of conformers बेटा? यहाँ पर ट्रांसफॉर्मर्स नहीं है बेटा, नहीं तो हॉलीवुड मूवी को याद करोगे, दिस इज द कन्फर्मर्स। वो क्या करते हैं, जैसे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट चेंज होता जाएगा वैसे वो अपने अंदर चेंजेस करते जाएंगे बेटा। तो जैसे ही बाहर की चीज़ें बदलेगी वो अंदर की चीज़ें बदलते हैं, तो बाहर को भी दिक्कत नहीं, हमको भी दिक्कत नहीं, हम तो आराम से जिंदा रहते हैं बेटा, हम आराम से जिंदा रहेंगे। तो यह होता है आपके कन्फर्मर्स से आपका हो जाएगा। सेकेंड चीज़ आती है आपका रेगुलेटर्स। सेकेंड चीज़ आती है आपका regulator. Internal level is independent of external level, मतलब क्या, हम रेगुलेटर हैं तो हम क्या करेंगे, बाहर का अगर आपका टेम्परेचर वगैरह या तो आपकी बाहर की अबायोटिक कंडीशन आप कह सकते हो खराब हो रही है, तो हम क्या करेंगे, हम अपने आप को रेगुलेट करेंगे, हम अपने आप को ठीक ठाक करेंगे और हम जिंदा रह पाएंगे बेटा। पार्शियल रेगुलेटर जो होते हैं वो internal level conforms half way to the external environment and after which is regulate बेटा। What is the meaning of partial regulator? कभी कभार रेगुलेट कर पाते हैं, एक लिमिट होने के बाद कंफर्म कर देते हैं। एक चीज देखना, हेलो अल्तमाश, हेलो हेलो हेलो, कितने हेलो करोगे? एक चीज देखना, मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा what is the meaning of partial regulator.
पार्शियल रेगुलेटर चीज़ देखना जल्दी से, आपके NCERT के अंदर अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया। स्टार्टिंग में क्या करेंगे, वो रेगुलेटर करेंगे, रेगुलेट करेंगे। बाहर का टेम्परेचर कम हो रहा है तो अपनी बॉडी का टेम्परेचर बना के रखेंगे, बढ़ाए बढ़ाएंगे मेरे दोस्तों, अपने बॉडी का मेटाबॉलिज्म बढ़ाएंगे, टेम्परेचर बढ़ जाएगा। बट एक लिमिट आ जाएगी बेटा, एक लिमिट आ जाएगी, उसके बाद वो कुछ नहीं कर सकेंगे, उसके बाद रेगुलेट नहीं कर सकते। तो उसके जस्ट बाद वो क्या कर देंगे, उनके जस्ट बाद वो कंफर्म कर देंगे। मतलब क्या, जैसे ही बाहर का टेम्परेचर खत्म हो रहा है या तो चेंज हो रहा है, तो उनके बॉडी का भी टेम्परेचर या तो जो एनवायरनमेंट हो जाएगा वो चेंज हो जाएगा। मतलब पार्शियल रेगुलेटर्स एक लिमिट तक क्या करते हैं, एक लिमिट तक रेगुलेट करते हैं, उसके बाद वो डायरेक्टली कंफर्म कर देने वाले हैं। full ecology हमारा होने वाला है। एडेप्टेशंस देखें मेरे दोस्तों, yes, can be morphological, behavioural as well as the physiological. एक चीज देखना, what is the meaning of adaptations. तो किसी भी स्ट्रेसफुल कंडीशन के लिए अगर हम उसके थ्रू भागना चाहते हैं, खुद को बचाना चाहते हैं, तो एडेप्टेशन कर सकते हैं। मॉर्फोलॉजिकल हो सकता है, कोई बॉडी के अंदर चेंजेस आ जाएंगे, like you can say the thorns आ जाएगा बेटा, जो आपके टेंड्रिल्स वगैरह थे वो भी एडेप्टेशन है ना मेरे दोस्तों। बिहेवियरल, बिहेव भी कुछ ऐसे करेंगे बेटा कि हम अच्छे से जिंदा रह पाए। फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजी बदल देंगे, कुछ चीज़ें हम कर सकते हैं ना। तो एक चीज़ देखना, organisms have dash dash morphological, behavioral, physiological adaptations that allow them to respond quickly to the stressful conditions बेटा। अगर स्ट्रेसफुल कंडीशंस के लिए आपको कोई मॉडिफिकेशन चाहिए, एडेप्टेशन चाहिए, तो आपका वो फिजियोलॉजिकल लेवल का होने वाला है। पार्शियल रेगुलेटर का क्या क्या दिया था, ऊपर वाला जो हमने पढ़ा वही बेटा, सभी चीज़ें सभी आपके क्या दिए थे। पार्शियल रेगुलेटर का क्या दिया था वहाँ पर, रेगुलेटर का तो हम थे, एंड कन्फर्मर्स का तो दिया था कुछ एनिमल्स और ऑल प्लांट्स। पार्शियल रेगुलेटर क्या था एक बार देखेंगे, NCERT का, NCERT का देखेंगे, ठीक है। उसी के साथ देखेंगे मेरे दो अभी दोस्तों देखेंगे एलेंस का रूल, ठीक है। तो इस चीज़ को बहुत अच्छे से सुनना कैसे होता है कि अगर एक बहुत ही बड़ा ऑर्गेनिज्म है तो उसका जो बॉडी मास होता है, उसका जो वॉल्यूम होता है, उसके रिस्पेक्ट में उसका सरफेस एरिया कम होता है, वॉल्यूम टू सरफेस एरिया कम होता है। बट जैसे ही आप एक छोटा ऑर्गेनिज्म लोगे बेटा, बहुत छोटा ऑर्गेनिज्म, उसका जो वॉल्यूम होता है उस रिस्पेक्ट में, उस रिस्पेक्ट में उसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर मेरे एक दोस्तों एक चीज़ देखना, एक बहुत ही प्यारी चीज़ मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप एक छोटा ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, इतना एक ऑर्गेनिज्म है बेटा, ठीक है, एक ऑर्गेनिज्म है, तो क्या इसका बॉडी मास कम है, बॉडी मास आप कह सकते हो या तो इसका वॉल्यूम कम है, वॉल्यूम इसका कम है, बट स्टिल उसके रिस्पेक्ट में सरफेस एरिया ज़्यादा है, तो क्या होगा, यहाँ पर टेम्परेचर या तो हीट लॉस ज़्यादा होगा, ठीक है, टेम्परेचर या आप कह सकते हो यहाँ पर आपका हीट लॉस ज़्यादा होने वाला है, ठीक है। बट अगर उसी कंडीशन में एक बहुत ही बड़ा ऑर्गेनिज्म है तो उसके वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में उसका सरफेस एरिया कम है, तो हीट लॉस उसका कम होने वाला है। तो यही चीज़ होती है, यही चीज़ होती है आपकी मेरे दोस्तों किसके बीच में, आपकी यहाँ पर एलेंस रूल के बीच में। Mammals in the cold climate generally have shorter ear and the limbs बेटा। यहाँ पर कुछ भी, एनटीए बहुत चालाक आदमी है बेटा, एनटीए एंड बहुत चालाक है मेरे दोस्तों, कुछ भी क्वेश्चन बदलेगा, कुछ भी लाइन बदलेगा और बोल देगा कि इसे बता दे कैसे होने वाला है। तो यहाँ पर आपको गलत नहीं करना है मेरे दोस्तों। Shorter ears as well as limbs होने वाले हैं। To minimise heat loss by minimising surface area. Surface area बढ़ेगा, यहाँ पर हीट लॉस बढ़ेगा, ठीक है। सरफेस एरिया कम होगा, हीट लॉस कम होगा, means it is the directly proportional. Surface area आप कह सकते हो, सरफेस एरिया बढ़ेगा, आपका रेट ऑफ, आप कह सकते हो कि एक्सचेंज ऑफ द गैसेस बढ़ेगा अल्वियोलाई का, वो चीज़ें आपको अच्छे से पता है बेटा। अभी हम देखेंगे kangaroo rat don't need to drink water as they get it from the internal fat oxidation बेटा। मतलब क्या होता है, एक चीज़ देखना, जो आपके कंगारू रैट्स होते हैं वो क्या पर होते हैं बेटा, रेगिस्तान में होते हैं। रेगिस्तान मतलब आपके डेजर्ट के बीच में वो होने वाले हैं, ठीक है। डेजर्ट के बीच में क्या कम होता है, पानी कम होता है, ऑब्वियसली चीज़ है। तो जो इंटरनल फैट ऑक्सीडेशन होता है उसका एक जो चीज़ होती है मेरे दोस्तों, क्या होता है, एच टू जो है उसका बाय प्रोडक्ट है, क्या है उसका, वो बाय प्रोडक्ट होने वाला है, ठीक है। तो उसका जो बाय प्रोडक्ट है उसे वो यूज़ करता है और उसके पास एफिशिएंट किडनीज होती है जो कि उसका जो वाटर का लॉस होती है वो मिनिमाइज करती है, कम से कम करती है। दैट्स वाई कंगारू रैट को ज़्यादा पानी की जरूरत नहीं है बेटा। ओपोंशिया के पास लीव्स नहीं होते हैं, वो रिड्यूस फॉर्म में होते हैं, ठीक है, रिड्यूस फॉर्म में होते हैं टू अवॉइड वाटर लॉस। क्यों? क्योंकि वाटर लॉस कम करना है उसको, उसकी वजह से होता है। अंटार्कटिक फिश जो है मेरे दोस्तों, एक चीज़ देखना, अंटार्कटिक में टेम्परेचर क्या होगा, minus ten, minus twenty, minus thirty, इतना कॉमन टेम्परेचर है वहाँ पर, इतना कॉमन टेम्परेचर, इतना कम टेम्परेचर होता है आपके अंटार्कटिक रीजन में। स्टिल वहाँ पर मछलियाँ होती है, बर्फीले पानी के अंदर मछलियाँ होती है। कुछ मछलियाँ तो जम जाती है और कुछ दिनों के बाद थोड़ा सा जम जाती है और कुछ दिनों के बाद जिंदा रह पाती है। कैसे होता होगा ये चीज़? क्योंकि उनके बीच में एंटी फ्रीज प्रोटीन्स होते हैं, जिसको क्या होता है बेटा, जिसकी वजह से वो फ्रीज नहीं होती है एंड जिंदा रह पाती है। इट इज अ फैक्ट मेरे दोस्तों, क्या होता है, कुछ मछलियाँ जो होती है ना, कुछ दिनों तो वो क्या हो जाती है, जम जाती है और उसके बाद वो फिर से जिंदा रह पाती है, फिर वो जिंदा रह पाती है। तो that is the amazing thing you can say. Okay, just, just wait a second, let me open my book, मुझे पता चलेगा कि हम कहाँ तक ओपन कर रहे हैं, ठीक है। हमारा फर्स्ट टॉपिक चल रहा है ना, ज़्यादा नहीं, आराम से हो जाएगा। We have covered almost multiple things बेटा, हमने बहुत चीज़ें कवर कर दी है। अभी थोड़ा सा फास्ट करेंगे क्योंकि ये चीज़ें हमें इतना धीरे करके कुछ नहीं होगा, थोड़ा सा फास्ट फास्ट करेंगे, आपको भी अंडरस्टैंड करना पड़ेगा because this is the revision series, हम इसे फर्स्ट टाइम नहीं पढ़ रहे। हम्म, पेज नंबर 226, ओके। बस एक दिन दे दो मुझे, अरे बस एक आपकी एक शाम चाहिए मुझे और पूरा आपका ecology कवर हो जाएगा। कौन कर पाता है यार एक शाम के अंदर ecology कवर नहीं होता है, ecology बहुत टाइम लेता है, अगर कर भी लोगे तो हर एक लाइन कवर नहीं होगी।
हाँ बस दूसरा फॉर्म हो जाएगा बस उसका प्रतीक। पॉपुलेशन जो होता है मेरे दोस्तों क्या होता है, एक इंडिविजुअल का बर्थ होता है बेटा, डेथ होता है। एक इंडिविजुअल एक तो जन्म ले सकता है तो मर सकता है, उसका बर्थ है तो बर्थ डेथ होता है मेरे दोस्तों। जब आपकी एक पॉपुलेशन आती है तब उसका बर्थ रेट या तो डेथ रेट होता है। मतलब क्या, पॉपुलेशन का रेट होता है आदमी या किसी भी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल का, बस बर्थ या तो डेथ होती है मेरे दोस्तों। And individual is either a male और a female, but a population is a sex ratio. The sex ratio of India is dash dash is to the dash dash, that is male is to the female or female is to the male. But when we consider to the organism level, the sex, my sex is my, uh, my sex is the male, और if my sex was a female then मैं कह सकता था कि फीमेल था। अगर दोनों के बीच में हो जाता तो एक आ, मतलब पर्टिकुलर थिंग अलग हो जाती, ठीक है। तो सेक्स मतलब एक क्या हो सकता है मेरे दोस्तों, वहाँ पर एक ऑर्गेनिज्म रिलेटेड हो जाएगा, और sex ratio is for the population level, ठीक है। यहाँ पर आपको एक फिगर देखने के लिए कहा है, आप फिगर को देख सकते हो, ठीक है। तो पॉपुलेशन डेंसिटी को हम एन से डिनोट करते हैं। पॉपुलेशन डेंसिटी को हम किससे डिनोट करते हैं, एन से डिनोट करते हैं। पॉपुलेशन जो होती है मेरे दोस्तों, उसके अंदर कौन सी कौन सी चीज़ें होती हैं, बर्थ और आपका जो इमिग्रेशन होता है वो एडअप करता है, पॉजिटिव पॉजिटिव होता है, और आपका जो डेथ होता है और उसके साथ इमिग्रेशन होता है वो आपका निगेटिव निगेटिव होता है। बर्थ मतलब एक पॉपुलेशन के अंदर कितने लोग जिंदा रह पा रहे हैं, कितने लोग जन्म ले रहे हैं। इमिग्रेशन मतलब क्या, एक पॉपुलेशन के अंदर लोग कितने बाहर से आ रहे हैं, लाइक हमारे इंडिया के अंदर फॉरेन कंट्रीज से लोग आके जिंदा रह पा रहे हैं, मतलब क्या इमिग्रेशन कर रहे हैं उसे हम कहते हैं। तो पॉपुलेशन बढ़ेगी ना, डेथ कितने लोग मर रहे हैं per capita, as well immigration, यहाँ से कितने लोग बाहर रहने को जा रहे हैं अदर फॉरेन कंट्रीज के अंदर, तो ये हमारी पॉपुलेशन के ऊपर डिपेंड करता है। एक चीज़ देखना, जब आपको पूछा जाएगा कि आपको पता, पता है बेटा एक्स नाम के दिया है, डेजर्ट लिजार्ड का आने वाला है, आगे जा, आगे जाके हम चारों टॉपिक को कवर करना है। एक्स एक्स आपकी पॉपुलेशन थी, उसके अंदर आपका वाई बर्थ हुआ है, ठीक है, जेड आपका डेथ हुआ है, एंड यहाँ पर ए आपका इमिग्रेशन हुआ है, बी आपका इमिग्रेशन हुआ है। तो उस चीज़ के अंदर आपको पूछेगा कि नेट डिफरेंस क्या आएगा, नेट डिफरेंस क्या आएगा आपके इस चीज़ के अंदर, तो आपको आंसर क्या करना है, आपको प्लस माइनस करके इसका आंसर अच्छे से करना है। जो इमिग्रेशन होता है वो एंटरिंग होती है और इमिग्रेशन जो होता है एग्जिस्टिंग होता है, जो कि आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिया है मेरे दोस्तों। यस, अब एक चीज़ देखना, ओके एक चीज़ देखना, under normal conditions births and the deaths are the most important factors. एक चीज़ देखना, जब भी कंडीशंस नॉर्मल होगी तब नॉर्मली इमिग्रेशन इमाइग्रेशन जो होता है वो आपका इंपॉर्टेंट नहीं होता है, वहाँ पर आपका बर्थ या तो डेथ इंपॉर्टेंट होता है पॉपुलेशन की ग्रोथ में। इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एक लाइन क्वेश्चन है, हर एक लाइन आपका क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको ग्रोथ मॉड्यूल्स दिया है, ग्रोथ मॉड्यूल्स को फिगर पॉइंट थर्टीन पॉइंट फाइव से page number two thirty NCERT twelfth के ऊपर देख लो बेटा। अभी हम देखेंगे एक्सपोनेंशियल और द ज्योमेट्रिक ग्रोथ मतलब कैसे होती है। एक चीज देखना, आप एक चीज एज्यूम कर लो कि आपके पास एक पॉपुलेशन है, तो पॉपुलेशन कब सबसे ज्यादा ग्रो करेगी। एक तो एक चीज देखना, उनके पास कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, और सबसे खास चीज वो नॉर्मली इंटरकॉइटस आप कह सकते हो, ठीक है, नॉर्मली सेक्स रेशो कब बढ़ेगा, इंटरकॉइटस रेशो कब बढ़ेगा, पॉपुलेशन कब बढ़ेगी, जब उनके पास रिसोर्सेज अनलिमिटेड हो, शेल्टर है, फूड है, और उनके पास कोई त्रास देने वाला नहीं है मेरे दोस्तों, ठीक है, ओके, कोई कोई बात नहीं श्रेया, अभी इससे अच्छे से कंटिन्यू करना, ठीक है। तो उस वक्त में आपका एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो जाएगी, बूम बूम करके सब बहुत बढ़ेगा, इसे हम कहते हैं लॉग फेज।
इसे ही हम लॉग फेज भी कह सकते हैं मेरे दोस्तों, ठीक है। इक्वेशन है D N by D T equal to the R N, R is the equation you can say बेटा, D N by D T is your the, you can say the growth, ठीक है, you can say the exponential growth, या तो आप नॉर्मली पॉपुलेशन ग्रोथ कह सकते हो, ठीक है। Population density N equal to आपका डिनोट करता है, एन मतलब आपका पॉपुलेशन डेंसिटी होता है। आपका जो intrinsic rate of natural increase होता है वो आपका बर्थ माइनस डेथ होता है। अगर आपके यहाँ पर बर्थ कितने हुए हैं, अगर टेन हुए हैं, डेथ फाइव हुआ है, ठीक है, तो टेन माइनस फाइव कितना हो जाएगा, increase intrinsic rate of the natural increase आपका फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पर जो आर था मेरे दोस्तों, ये आर आपका ये चीज़ें डिनोट करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉजिस्टिक जो ग्रोथ होती है जिसे हम कहते हैं वेल हॉस्ट पर लॉजिस्टिक ग्रोथ, वो क्या करती है मेरे दोस्तों, अच्छे से देखना। लॉजिस्टिक ग्रोथ जो होती है वो एज्यूम करती है कि रिसोर्सेस आपकी लिमिटेड है, एंड सच में ये चीज़ होती है, क्योंकि नॉर्मली आप जितने भी चीज़ें देखोगे, जितना भी आप एनवायरनमेंट देखोगे, चीज़ें लिमिटेड होती है, फूड, शेल्टर, मेट वगैरह सभी चीज़ें लिमिटेड होती है। सिग्मॉइड ग्रोथ रेट होता है, रिमेंबर लॉजिस्टिक मतलब ही आपका सिग्मॉइड होता है। तो जहां पर भी एक चीज़ देखना, कितने बच्चे, साक्षी, तेजू, श्रेया, यहाँ पर कोई रितु है, सुयोग, एक चीज़ देखना, जहाँ पर भी आपको लॉजिस्टिक ग्रोथ का पूछा जाएगा तो वहां पर आपको सिग्मॉइड ही आ, आ, देखना है। तो सिग्मॉइड कैसे हो जाएगा, एक चीज़ देखना, सिग्मॉइड कैसे हो जाएगा, मैं आपको अच्छे तरीके से ड्रॉ करके दिखाता हूँ। एक just wait a second, white pen, yes, ये नॉर्मली आपकी ऐसी चीज़ें थी, तो स्टार्टिंग में कम था, कम था, फिर बाद में बढ़ेगा, बढ़ेगा, बढ़ेगा और फिर बाद में एसिम्प्टेट हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या था आपका लैग फेज था, यहाँ पर लॉग फेज हो जाएगा, यहाँ पर थोड़ा सा डिक्लाइन हो सकता है और फिर बाद में आपका असिम्प्टेंट हो जाएगा। तो नॉर्मल कंडीशंस के अंदर आपका ये सभी चीज़ें दिखाई देगी जब आपका रिसोर्स नॉर्मल होता है, रिसोर्स आपका लिमिटेड होता है। यहाँ पर एक चीज़ देखना, मैं फिर से एक बार आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। This is your X axis और वाई एक्सिस आप ड्रॉ कर सकते हो। नॉर्मली यहाँ पर फूड रिसोर्सेज कम होने की वजह से पॉपुलेशन कम था, यहाँ पर फूड रिसोर्सेज बड़ा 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 यहाँ तक आया, यहाँ तक आया, ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ी। यहाँ पर फीड फूड रिसोर्स यहाँ पर आपका नॉर्मल हो गया, ठीक है, फूड रिसोर्स आपका नॉर्मल हो गया, खत्म हो गया, तो वहाँ पर एक सिम्टम के अंदर जाएगा, वहाँ से आपकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी। तो कह सकते हो कि आप यस टाइप का सिग्मॉइड आपको आपका यहाँ पर दिखने वाला है। तो क्या क्या दिखाएगा, लैग फेज, फिर बाद में लैग फेज के बाद एक्सेलरेशन फेज, एक्सेलरेशन फेज का ही दूसरा नाम मैंने आपको क्या बताया था, लॉग फेज, ठीक है, और फिर बाद में डिसलेरेशन फेज आ जाएगा और फिर बाद में एसिम्प्टेंट हो जाएगा। तो जब भी कैरिंग कैपेसिटी आती है, मतलब के इक्वल्स टू एन, तब आपका असिम्प्टेंट हो जाता है। ये क्वेश्चन इस neet में पूछा जाने वाला है कि असिम्प्टेंट कब हो जाता है, जब आपको बताना है कि कैरिंग कैपेसिटी जो होती है आपकी के इक्वल्स टू एन हो जाती है बेटा, पॉपुलेशन डेंसिटी के इक्वल हो जाएगी तब आपका हो जाएगा, मतलब लिमिट खत्म, पॉपुलेशन ग्रोथ खत्म। लिमिट है ग्रो करो, लिमिट नहीं है पॉपुलेशन ग्रोथ खत्म होने वाली है। इक्वेशन आपके सामने है, इस इक्वेशन को आज ही याद करना है। D N by D T growth, interesting growth, ठीक है, यहाँ पर आ रहा हो जाएगा into the N into the K minus N by K. अगर इस पूरे इक्वेशन को आपको जीरो करना है ग्रोथ को, तो आपको एन बाई के को जीरो करना पड़ेगा, एन बाई के को आपका जीरो करना पड़ेगा, वन करना पड़ेगा, सॉरी एन बाई के को आपको वन करना पड़ेगा ताकि ये इक्वेशन आपका जीरो हो जाए, ठीक है। इस चीज को याद करना। क्या मतलब carrying capacity N T equals to the N naught E R T, ये भी आपकी NCERT के अंदर एक्सप्लेन किया है। एक चीज देखना, कुछ NCERT की इंपॉर्टेंट लाइन है जिसे अच्छे से पढ़ेंगे हम मेरे दोस्तों।
ये जो आपका पैसिफिक सैल्मन फिश होता है और बाम्बू होता है, पूरे जिंदगी में बस एक ही बार ब्रीड करता है, ठीक है। पैसिफिक सैल्मन फिश उसी के साथ आपका बैम्बू, ये जो दोनों आने वाले हैं ये आपके पूरे जिंदगी में बस एक ही बार क्या करते हैं, ब्रीड करते हैं। ऑयस्टर्स और जो आपके पेलाजिक फिशेस होते हैं वो क्या करते हैं, large number of small size offspring बनाते हैं। मतलब क्या, लार्ज नंबर, नंबर ज्यादा होता है पर साइज जो होती है ऑफस्प्रिंग्स की वो छोटी होती है, साइज जो होती है ऑफस्प्रिंग्स की वो छोटी होती है। बर्ड्स और मैमल्स जो होते हैं बेटा वो ब्रीड मेनी टाइप्स, हम ही देख लो यार, हम मैमल्स हैं, हमारे ऐसा थोड़ी है कि बस एक ही बार ब्रीड करेंगे बेटा, मल्टीपल टाइम्स ब्रीड होता है। पर एक चीज देखना, small number of large size offsprings, मेरा ही एग्जाम्पल ले लो, मैंने मम्मी पापा हम, हम तीनों लोग मैमल है बेटा, हम तीनों लोग मैमल हैं। हमारे अंदर क्या हुआ, मेरी साइज लार्ज है, लार्ज साइज का आपके कम ऑर्गेनिजम्स पैदा होते हैं, लाइक मी, बस मैं अकेला हुआ था, या तो इन केस जुड़वा हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि बेटा मेरे मम्मी पापा के थ्रू हजार बच्चे एक बार जन्म लिए, ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। अभी हम देखेंगे पॉपुलेशन इंटरैक्शंस, पॉपुलेशन इंटरैक्शन कैसे करती है, ठीक है। अभी एक पॉपुलेशन सिंगल पॉपुलेशन के विदिन हो सकता है, इंट्रा हो सकता है, इंटर हो सकता है, दो टाइप की यहाँ पर हो सकती है। कौन सी, इंट्रा या तो इंटर हो सकता है। अभी देखेंगे प्रेडेशन बेटा, मतलब क्या एग्जांपल्स टाइगर ईटिंग डियर और the sparrow eating the seed are the example of the predation. मतलब क्या प्रेडेशन के अंदर क्या होता है मेरे दोस्तों, एक पॉजिटिव जिसे खाने को मिलता है, दूसरा नेगेटिव एक का जिसका लॉस हो जाता है। जस्ट इमेजिन यहाँ पर tiger is the positive and the deer is the negative, because tiger is getting benefit and deer को तो अपनी जान गंवानी पड़ रही है। So that is a simple thing, आपको अच्छे से आनी चाहिए। The next in your the predators keep prey populations under control. So predation is the important thing. Just suppose कि अगर मैं एक जगह से पूरे लायंस को निकाल दूं, पूरे टाइगर्स को निकाल दूं, तो वहां पर जो डियर थे उनकी ग्रोथ बढ़ जाएगी, उनकी ग्रोथ वहां पर बढ़ने वाली है। सो दैट्स वाई प्रेडेटर्स जो होते हैं मेरे दोस्तों अपने प्रेज को, पॉपुलेशंस को कंट्रोल में रखते हैं। That is the example. The example is very important in front of you. Prickly pear cactus that is invasive Australia and the moth is introduce a cactus feeding predator. जब उसके पास कोई उसका प्रेडेटर नहीं था तो उसने अपनी पॉपुलेशन को बहुत बढ़ा लिया था। Then we have to introduce its predator, that was the your moth, after which उसको मॉथ ने वगैरह खा लिया ना, वो चला गया बेटा, उसकी पॉपुलेशन कंट्रोल में आ गई। यस, इज इट क्लियर? आगे बढ़ेंगे, हमारे पास अभी भी टॉपिक खत्म नहीं हुआ है, अभी भी हमारे पास थोड़ी चीज़ें हैं तो हम जल्दी से कवर करके आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों। यस, बस लास्ट पेज है इस टॉपिक का, इस पेज का जस्ट लास्ट पेज है। हम हर एक टॉपिक को 35 मिनट या तो 45 मिनट्स के बीच में कवर करेंगे। एक चीज़ देखना, एक चीज़ देखना, अच्छे से देखना, मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा जूम करता हूँ। आपके जो प्रेडेटर्स होते हैं they will maintain species diversity in the community. Example in the American Pacific coast starfish pisaster is the important predator. अगर नहीं हो जाएगा तो उसकी जो प्रे की पॉपुलेशन थी वो शरीर बहुत बढ़ जाएगी। जस्ट इमेजिन एक प्रेडेटर था, वो क्या कर रहा था, अपनी प्रे को खाता था, खाता ना, प्रेडेटर क्या करे, प्रे को खाएगा। पर जब उसकी पॉपुलेशन कम हो जाएगी तब आपका जो प्रे था मेरे दोस्तों बहुत बढ़ जाएगा, ठीक है। इंसेक्ट्स एंड जो फ्रॉग होते हैं वो कैमोफ्लेज होते हैं। यहाँ पर एक चीज देखना, मिमिक्री करना, कैमोफ्लेज करना डिफरेंट थिंग्स होती है।
कैमोफ्लेज मतलब क्या बेटा? कैमोफ्लेज मतलब क्या, किसी भी चीज़ के पीछे असरा लेके छुप जाना टाइप आप कह सकते हो। जस्ट लुक एट हियर, एक क्या बेटा, एक वाइट सरफेस है, एक वाइट सरफेस है, यहाँ पर एक वाइट सरफेस के ऊपर एक वाइट ऑर्गेनिज्म रह रहा है जो कि इस चीज़ की वजह से कैमोफ्लेज हो रहा है, तो आप कह सकते हो, ठीक है। तो कैमोफ्लेज एक प्रॉपर्टी होती है, मल्टीपल लोगों के पास होती है। मोनार्च बटरफ्लाई इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा। मोनार्च बटरफ्लाई जो होता है हाईली डिस्टेस्टफुल होता है, इस बटरफ्लाई को कोई खाता नहीं है। हाँ यस, कैमोफ्लेज कैसे हो सकता है? कैमोफ्लेज हो सकता है चेंज कलर वगैरह की वजह से, जैसे कि आपका लिजर्ड वगैरह हो जाएगा, ठीक है, नेचुरली इनके अंदर प्रेजेंट हो जाएगा। तो मोनार्च बटरफ्लाई हाईली डिस्टेस्टफुल होता है, इसको कोई खाने को नहीं जाता है, गंदा लगता है यार, बहुत गंदा लगता है। रीजन क्या है, जब भी मेरे दोस्तों ये आपका कैटरपिलर में स्टेज में था तब ये फीड करता है एक पॉइजनस वीड पर। मोनार्च बटरफ्लाई जब कैटरपिलर स्टेज में था तो क्या करता है, एक पॉइजनस वीड पर फीड करेगा एंड उसकी वजह से हाईली डिस्टेस्टफुल होता है। लोगों को पता है, ऑर्गेनिजम्स को बाकी के पता है कि बहुत गंदा लगता है खाने के लिए, इसकी वजह से उसे कोई खाता नहीं है, तो उसका तो बेनिफिट होता है ना, यहाँ पर उसे कोई खाता नहीं है तो उसका तो बेनिफिट हो जाएगा ना। कितना लक्की है भैया, मैं तो कितना लक्की हूँ, मुझे तो कोई खाता ही नहीं है। Okay, is it fine everything? कोई स्पीड कम ज़्यादा करनी है तो आप मुझे बता सकते हो। मैं अपने आप को देख रहा हूँ कि सब कुछ बढ़िया दिखाई दे रहा है। यस, आपको टेस्ट भी बहुत अच्छे से दिखाई दे रहा है। एक चीज़ देखना, रिचार्ज कर दो अपने फ़ोन को, अगर आपका इंटरनेट वगैरह खत्म हो जा रहा है तो रिचार्ज कर लो, बट क्वालिटी 480 या तो 720 के बीच में देखना, if is it, if, if is it possible. Quality अच्छी प्रेफर करना मेरे दोस्तों, ठीक है। यस, एक चीज़ देखना, 25% of all insect that are the phytophagous, most important thing. जो आपके 25% जो आपके इंसेक्ट होते हैं बेटा वो प्लांट के ऊपर फीड करते हैं। जो एक हमारे पास सवाल आते हैं ना कि इंसेक्ट खाते क्या होंगे, ये इंसेक्ट खाते क्या होंगे, हमें तो सवाल आता है, ठीक है। यस, ओके, वेरी नाइस विषय। तो ये मेरे दोस्तों आपके प्लांट के ऊपर फीड करते हैं, प्लांट सैप को खाते हैं मेरे दोस्तों। अभी देखेंगे थॉर्न्स। थॉर्न जो होता है वो मोस्ट कॉमन मॉर्फोलॉजिकल मीन्स है, मैंने आपको कहा था adaptations could be the morphological, behavioural as well as you can say, उसके अंदर दूसरी भी चीजें आ जाएंगी, ठीक है। तो इसके अंदर मॉर्फोलॉजिकल होता है डिफेंस के लिए, लाइक योर अकाशिया, यस आपको पता था, as well as the cactus, cactus मेरे दोस्तों कैक्टस आता है, yes very fine. Next question Calotropis. Calotropis हमने उस टॉपिक के अंदर भी पढ़ा था, इसके पास हाईली पॉइजनस कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स होता है। तो जब भी कोई इसे फीड करेगा, कोई भैंस इसे फीड करेगी, तब उसके यहाँ पर रिलीज होके उसकी डेथ कॉज कराएगा, तो जिसकी वजह से कैलोट्रोपिस को कोई खाता नहीं है। Have you ever notice, have you ever notice कि ऐसे कुछ प्लांट्स होते हैं जिसे कोई भी ऑर्गेनिज्म नहीं खाता है। मैंने यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, I am belonging from the Maharashtra, तो मैं कुछ ऐसे प्लांट्स को देखता हूँ लाइक योर रामफल, सीताफल, दैट आर द, uh, हमारे यहाँ पर वैरायटीज नहीं बेटा, this don't be, these are not native to us, हमारे नेटिव नहीं है। तो ऐसी कुछ वैरायटीज होती है जिसे कोई खाता ही नहीं बेटा। रीजन क्या होता है, कुछ ना कुछ तो लोचा होता है उसके बीच में, कुछ ना कुछ तो लोचा होता है जिसकी वजह से वो एनिमल उसको मुंह ही नहीं लगाता। ओके, निकोटिन, निकोटिन बेटा टोबैको, सोलैंस बेटा कितना बढ़िया प्लांट है ना, एक बार चबा डाला लाइफ झिंगा लाला। कैफीन, आपका कैफे आ जाएगा बेटा। क्विनिन, क्विनिन को अच्छे इस चीज को हाईलाइट कर लो बे जल्दी से।
तेजू, तेजू जल्दी से, इस कांग्रेस का प्लांट है बेटा, यस सही है बेटा। तेजू, तेजू, सुशील, सुयोग, साक्षी, सभी जितने भी बच्चे यहाँ पर इसे जल्दी से हाईलाइट कर लो। प्रतीक, अल्तमाश, जल्दी से इसे हाईलाइट करो मेरे दोस्तों। क्विनिन पूछा गया था, मैं गंदा हो गया था मेरे दोस्तों, मैं इस क्वेश्चन को गलत कर दिया था। स्ट्राइकनिंग होता है और ओपियम, ये सभी जो चीजें हैं ना बेटा, इसका हम यूज करते हैं। निकोटीन टोबैको यूज करते हैं बेटा, मजा आता है ना, ठीक है, इसे लगा डाला लाइफ झिंगा लाला। कैफीन कॉफी बनाते पीते बेटा। क्विनिन स्ट्राइकनिन उसके अलग फायदे हो सकता था, बट ये हमारे से ज्यादा बेटा ये डिफेंस मैकेनिज्म होता है ग्रेजर्स एंड ब्राउजर्स से। निकोटीन होने की वजह से टोबैको कोई खाता नहीं है, कैफीन होने की वजह से कड़वा लगता है, कोई खाता नहीं है, काय को खाएगा यार, बट हम खाते हैं। यस, सब लाल बना डाला, यस, तो हम इसे खाते हैं मेरे दोस्तों, वेरी गुड। अरे बहुत ही लाल, मतलब सब कुछ लाल मत बना डालो, क्योंकि फिर बाद में कैसे हो जाएगा कि एनसीईआरटी से क्या पढ़ूँ क्या ना पढ़ूँ, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। नहीं ये तो नहीं तो ये लाल इश्क है, मतलब सुयोग सब लाल बना डाला, ओके ठीक है। कंपटीशन जो होता है मेरे दोस्तों, ठीक है, एक बहुत ही बढ़िया चीज़ होती है। कंपटीशन मतलब क्या, कोई भी चीज़ होती है कंपटीशन के अंदर दोनों का लॉस होने वाला है। कंपटीशन, हम किसी भी चीज़ के लिए कॉम्पीट करें, एक चीज़ देखना, अगर है यहाँ पर एक रोटी है, रोटी को जस्ट एक चीज़ देखना, मैं अपने कैंटीन में गया हूँ, कैंटीन में बस एक समोसा था, वहाँ पर कोई तो आ गया, कोई तो आ गया जिसे भी समोसा खाना था, मुझे भी खाना था, मैं तो अपने जिद पे अकड़ गया, समोसा तो मैं ही खाऊँगा बेटा, ठीक है, उस सामने वाले को नहीं खाने दूँगा। तो वहाँ पर मैं क्या करूँगा, समोसा था दस रुपीज़ का, मैं कहूँगा मैं बीस रुपीज़ दूँगा, वो सामने वाले कहेगा मेरे तो मैं तीस रुपये दूँगा। ऐसे करके ऐसे करके बिडिंग जाएगी, कितने रुपये तक जाएँगी बता दो जल्दी से, मैक्स टू मैक्स पचास रुपये तक। मेरे, मेरे पास पचास रुपये से ज़्यादा नहीं होते, तो बेटा मैं यहाँ पर पचास रुपये देने के लिए तैयार हो जाऊँगा। और अगर सामने वाला साठ रुपये दे सकता है तो इसमें से <laughs> ठीक है, इसमें से किसी ना किसी का तो लॉस हो जाएगा ना, मतलब क्या, एक का तो लॉस है बट दूसरे का भी तो लॉस हो रहा है ना, तो कॉम्पिटिशन के अंदर लॉस होता है। Very good, very good Prateek, proud of you बेटा। ओके, सुशील कह रहा कि मैं अस्सी रुपये दे सकता हूँ बेटा, तो इस समोसे का जो जीतदार था बेटा, हकदार आप ही हो सुशील, मेरे गूगल पे कर दो मेरे को और समोसा लेके जाओ बेटा, ठीक है, इस समोसे के हकदार आप ही हो बेटा, जीत गए, जिंदगी में क्या ही पा लिया। चलो खा लो समोसा। डेफिनेशन देखो, आ, सुशील डेफिनेशन देखना इसकी चीज की, process in which the fitness of one species measure in terms of the R better, that is the intrinsic rate of the increase is significantly lower than the presence of another species. Just यहाँ पर एक चीज देखना, एक स्पेसीज की वजह से, ओके ममता पाली आठ रुपए दूँगा, ओके ठीक है बेटा, ओके ओके एक चीज देखना, एक पॉपुलेशन जो थी जिसका एग्जिस्टेंस थोड़ा सा कम हो गया, उसकी जो पावर थी वो थोड़ी सी कम हो गई due to the presence of another population और अनदर ऑर्गेनिज्म, you can say, तो उसे हम कहते हैं competition. Totally unrelated species can also compete for the same resources, that is the shallow south. Example आपकी एनसीईआरटी का है, लाइक यू कैन से कि एक, एक ऐसी चीज है जो कि दो पॉपुलेशन के लिए कॉमन है, दो ऑर्गेनिजम्स के लिए कॉमन है, तो उस चीज़ के अंदर क्या हो जाएगा साक्षी? यस, उस चीज़ के अंदर भी मेरे दोस्तों कंपटीशन होता है। ऐसा नहीं है कि बस मैं और कोई दूसरा आदमी है कॉम्पीट करेगा बेटा, मैं और कुत्ता भी कॉम्पीट कर सकता हूँ। रोड पे क्या गिरा है, कुछ तो गिरा है जो कि उस कुत्ते को भी चाहिए, मेरे को भी चाहिए, तो हम कॉम्पीट करेंगे। कुत्ता मेरे को काटेगा, मैं कुत्ते को काटूंगा, ठीक है। ऐसा मतलब बस याद कर लो, कॉम्पिटिशन ऐसा भी हो सकता है। बेटा हम देखेंगे अमेरिकन लेक्स के अंदर आपके फ्लैमिंगोज थे एंड द फिशेस थे, वो कॉम्पीट कर रहे थे कॉमन फूड के लिए जो कि था बेटा जू प्लैंकटन। अच्छे से देखना। ओके कपिल, अ, हमारे क्लासेस का टाइमिंग, अ, शाम को पाँच बजे और आठ बजे होता है बेटा, शाम को दोनों क्लासेस हमारी शाम को होती है, देखना अच्छे से। अमेरिकन लेक में क्या है, फ्लैमिंगोज है, फ्लैमिंगोज आपको पता है ना बेटा, वो बर्ड्स, ठीक बढ़िया, और फिशेस है। तो उनके कॉमन प्लांट है बेटा, कॉमन फूड है दैट इज द जू प्लैंकटन, उसके लिए कॉम्पीट करते हैं, झगड़ा करते हैं कि कौन खाएगा। फ्लैमिंगोज को बेटा फिशेस नहीं खाने, फ्लैमिंगोज को जू प्लैंकटन खाए, कि ऐसा फ्लैमिंगो है यार तू, तो इतना बड़ा फिशेस है तो बड़े फिशेस से कॉम्पीट करने के अलावा उसे खाना नहीं, मेरे को तो जू प्लैंकटन खाने, खा, अभी हम क्या ही कर सकते हैं। अबंडेंट टॉर्टोइज इंपॉर्टेंट है बेटा, प्लीज सुना। अबंडेंट टॉर्टोइज की कहानी बहुत डेंजरस है। ये कहानी डेंजरस क्यों है? आपने बचपन में एक कहानी सुनी होगी कि टॉर्टोइज जो था उसकी स्पीड कम थी, यही चीज यहाँ तक हुई है मेरे दोस्तों, कहानी झूठी नहीं थी। गैलाप्लस आपके आइलैंड्स बेटा, गैलापागस आइलैंड्स जो आइलैंड आप कह सकते हो उस पर, वहां पर एक्सटिंक्ट हो गए गोट्स की वजह से, क्योंकि गोट्स जो थे ना बेटा उनकी ग्रेटर ब्राउजिंग एफिशिएंसी थी। मतलब क्या, गोट जो थे, ये बेटा आपकी एक गोट है बेटा, ठीक है, ये प्यारी सी गोट है, एक गोट जो थी ना बेटा ग्रास को बहुत हाई स्पीड से खा रही थी, जिसकी वजह से इसको खाना नहीं मिला और हम मर जाएंगे, इस बेचारी की आहुति चढ़ गई बेटा, ये हमसे एक्सटिंक्ट हो गया। तो रीजन देखना, it is the called as the interesting rate, जिसकी ताकत ज्यादा वो जीत जाएगा, जिसकी ताकत कम वो बेटा यहाँ पर ढेर ढेर हो जाएगा। यस, तो अभी हम देखेंगे कॉर्नल बैलानस डोमिनेट्स कैथामस, ये आपका बार्नेकल से बेटा स्कॉटलैंड के अंदर एक एग्जांपल आपकी एनसीईआरटी के अंदर दिया है। Next thing is your Gause competitive exclusion principle, important, नाम से पता चलता है कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन, कॉम्पिट कर दिया, जो हार गया उसे ढकेल दिया बेटा, ऐसा हम कर सकते हैं। Closely related species competing for the same sources cannot coexist and the inferior will be eliminated in the simple words because of the competition species will be excluded. That is the Gause exclu-, ex-, competitive exclusion principle. So look at here, what will happen? एक घर है, एक बड़ा भाई है, एक छोटा भाई है। Just I am, I am giving the examples, uh, because you can relate with it and you can just यहाँ पर याद कर सकते हो। तो जो भाई इसके अंदर ताकतवर है उस घर के अंदर रहेगा, जो ज-, कम ताकतवर है उसे ढकेल दिया जाएगा घर के बाहर, because the same species are competing for the same resource, the greater efficiency will be live there बेटा, जो है ग्रेटर जिसके पास एफिशिएंसी है वो वहां पर रहेगा। रिप्रोडक्टिव फिटनेस, अ, आपके डार्विन चचा के अकॉर्डिंग एंड, uh, नेचर का जो सिलेक्शन है वो भी आपका अलग हो जाएगा बेटा, ठीक है। So that is the another thing you can say, तो survival of the fittest. But एक चीज देखना, बट एक चीज देखना, इट वाज प्रूवन अनट्रू बेटा, इसे झूठ कहा, ये झूठ कह रहे हो आप गौस चचा, as species can evolve to promote coexistence instead of the exclusion, that is the resource partitioning. बेटा एक चीज देखना, एक चीज हो सकती है, क्या है, कि एक पेड़ था जहां पर उनके जो दो ऑर्गेनिजम्स थे बेटा, दो स्पेसीज थी, कॉमन फूड था, कॉमन फूड मटेरियल था, तो उन लोगों ने झगड़ा नहीं किया। वो लोगों ने क्या किया, अपनी आदतें बदली। एक जो आदमी था वो क्या कर रहा था, सुबह सुबह अपना काम कर रहा था, दूसरा जो था वो शाम को कर रहा था। मतलब क्या है, काम तो दोनों कर रहे हैं बेटा, बट इसके काम में वो दखल नहीं दे रहा, उसके काम में ये दखल नहीं दे रहा। तो दैट इज द इंपॉर्टेंस बेटा, ऐसी भी चीजें कोएग्जिस्ट करती है। So it was given by your, it was given by your Mark Arthur Warbler resource partitioning. Please remember this. So first one of the Gauss, Gauss exclusion, you can see the principle, excuse me, was opposed by your Mark Arthur Warbler resource partitioning. That was the two opposite things. That was the two opposite things, and opposite things you must remember because this, this can be your question. Yes, compromise कर सकते हैं। यस, लास्ट पेज है बेटा, इसको कवर करेंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पर मूव करेंगे। तो भैया देखो कितने प्यारे तरीके से एक्सप्लेन भी कर रहे हैं, एनसीईआरटी की हर एक लाइन भी हो रही है। तो please try to understand me, हम बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ेंगे, इस neet के टारगेट को क्रैक करके ही रहेंगे एनी सिचुएशन। ecology कुछ ऐसा सेक्शन है जिसे बहुत अंडर रिलेटेड किया जाता है, अंडर रेटेड किया जाता है। सबको लगता है कि यार ecology लास्ट में कर लेंगे, लास्ट में कर लेंगे। मैं से पूछो, मैंने पॉलीमर्स, आपका बायोमोलिक्यूल्स, केमिस्ट्री का, केमिस्ट्री एंड एवरीडे लाइफ, मेटालर्जी, ऐसे क्वेश्चंस, ऐसे चैप्टर्स के अंदर मार्क्स गवाए थे। जस्ट ओनली रीजन इज मैंने उन टॉपिक को अंडररेटेड किया था, जस्ट ओनली रीजन मैंने उनको समझा नहीं था। मैंने ऐसा ही सोचा कि वो क्या ही बिगाड़ लेंगे मेरा, बहुत कुछ बिगाड़ सकते हैं। तो उस चीज़ के लिए अभी से प्रिपेयर करना चाहिए। जस्ट टू और three hours can change your life, can, can boost your score by eight to nine questions that are almost eight into four, कितना आता है, thirty two marks to your forty marks. So this session is very important for you, so you must attend at your till their end. Okay Ritu, will discuss it about later बेटा, बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है, उस चीज़ को। अब हम देखेंगे पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म का एक फायदा होता है दोस्तों, एक बंदे को फायदा दूसरे को नुकसान होता है। जस्ट लुक एट हियर, एक बंदे को फायदा दूसरे को नुकसान। जो पैरासाइट है उसे क्या मिल जाएगा, यस तेजो, ओके विल डिस्कस. जो है बेटा उससे बहुत ही बेनिफिट हो जाएगा और जो दूसरा है उसको बहुत ज़्यादा ही कम आ जाएगा। Report in the biology one thirty seven the chemistry and don't ask about the physics. Physics score was very less, physics पसंद नहीं था। लिवर फ्लूक जो होता है वो आपका ट्रेमैटोड होता है, जैसे कि आपका स्नेल के ऊपर और आपके पे फिश ह्यूमन के ऊपर, ठीक है। लिवर फ्लूक ट्रेमैटोड आपका हो जाएगा जो कि स्नेल के ऊपर पैरासाइटिक होता है, फिश के ऊपर होता है, आपकी ह्यूमन के ऊपर होता है। एक्टोपैरासाइट्स, एक्टोपैरासाइट्स, एक्टोपैरासाइट्स जैसे कि आपके सीपोपोड्स हो जाएंगे जो कि आपके मराइन फिशेस के ऊपर होते हैं। क्विस्क्यूता, क्विस्क्यूता देखा ना, जो पीली पीली चीजें होती हैं एक पेड़ के ऊपर होता है। That was the, that is the ectoparasites. So loss of the chlorophyll and the leaves, they don't have chlorophyll, so that is why उनका कलर जो होता है येलोइश होता है, उनके पास लीव्स नहीं होती, they don't, they don't have any need to photosynthesize, no, they are the parasites, so they don't have to prepare their own food, they will, they are, they will do it by the heterotrophic mode. So on the hedge plants बेटा, हेज प्लांट्स के ऊपर होते हैं। अल्टीमेटली प्लांट की डेथ हो सकती है क्योंकि इनका ग्रोथ रेट रेशो ज़्यादा होता है थोड़ा सा, ठीक है। देन तो कुकू बेटा, कुकू जो होता है वो ब्रूड पैरासिटिज्म होता है बेटा। कैसे होता है? ये जो आपकी कोयल होती है ना, am I correct, I don't know the real कहानी कैसे होती है, but still I will try to explain it. कोयल जो होती है मेरे दोस्तों, कोयल जाती है कौवे के घरटे में, घरटा इज दैट नेस्ट बेटा। वहां पर जाके वो जो कौवा होता है, कौवे के जो अंडे होते हैं उसके अंडों के साथ में क्या रखती है बेटा, अपना अंडा रख देती है, छुपा देती है। तो वो जो अंडा होता है ना बेटा, वो, अ, मतलब अभी हमारे पास एडेप्टेशन कुछ ऐसे हुआ है, सालाना साल वो जो ऐसे थे बेटा, कौवे के अंडे और कोयल के अंडे सिमिलर दिखते हैं। तो वह अपने घर में आता है, कौवे को पता ही नहीं चलता ये किसका अंडा है, तो वह मस्त तरीके से बैठ के उस अंडे को उबा देता है बेटा। तो सबसे पहले वहाँ पर ग्रोथ होती है, मतलब जो अंडे से बाहर निकलता है वो आपका कोयल का बच्चा होता है। इतना ज़्यादा एडेप्टेशन हुआ है, इतना ज़्यादा मॉडिफिकेशन हुआ है कि उस कोयल का बच्चा बेटा जानता है, जन्म लेने पर जानता है कि मेरे साथ में जितने भी अंडे हैं वो मेरे लिए खतरनाक है। तो पैदा होने के वक्त बेटा वो क्या करता है, क्रो उस नेस्ट को गिरा देता है, गिरा देता है। सच में देखा देखा एक चीज, वो इत्तुक इत्तुक सा था, अभी जन्म लिया था, उसको कैसे पता है? जेनेटिक्स बेटा, genetics, this is the thing, life is much beautiful यार। अच्छे तरीके से देखो यार, neet के अंदर पढ़ाई नहीं हो रही है भैया, बहुत टेंशन है, अरे टेंशन मतलब यार, this is, this word is much beautiful यार, बहुत बढ़िया चीज़ होती है। टारगेट रखो, मेहनत करो, हो जाता है। तो गिरा देता है और उसके बाद जब उड़ने लगता है तो उड़ जाता है। सेम टाइप ऑफ द चीज़ें होती है। कभी को पता भी नहीं होता कि उसके नाक के नीचे क्या क्या हुआ है बेटा। ओके ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, dash dash ectoparasite as well as the endoparasite life cycle is more complex. Ectoparasite और द एंडोपैरासाइट के बीच में लाइफ कॉम्प्लेक्स आपका किसका कॉम्प्लेक्स होता है? जल्दी से, मैं बस मैं अपने आप को देख रहा था, दैट्स मैं हंस दिया है मेरे दोस्तों, ठीक है। तो आपका जो एंडोपैरासाइट होता है मेरे दोस्तों, उसकी जो लाइफ साइकिल होती है वो थोड़ी सी आपकी कॉम्प्लेक्स होती है। रीजन क्या है? जस्ट इमेजिन, नहीं नहीं, endoparasite, endoparasite should be the correct answer. Why so? कोई अगर मेरे अंदर जा रहा है तो सलाइवा से बचना पड़ेगा, एच सी एल से बचना पड़ेगा, मेरे बॉडी में उसके पास एंटीबॉडीज आएगी, बाकी की सभी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो सभी चीज़ें आपके आने वाली होती है। सर मेरे पेरेंट्स ने कहा है अपना हंड्रेड परसेंट दो, यही तो चीज़ होती है रितु, हंड्रेड परसेंट तो रिजल्ट की टेंशन मत लो। यस, आपके पेरेंट्स ने हंड्रेड परसेंट करेक्ट बात कही है बेटा। मेहनत करो, अपने ऊपर भरोसा रखो, पेरेंट्स के ऊपर भरोसा रखो, भगवान के ऊपर भरोसा रखो, सब चीज़ें आपके, आपके हाथ में चल के आएगी। जस्ट मेहनत करने की जरूरत है बेटा, जस्ट मेहनत करने की जरूरत है। और the meaning of commensalism, positive negative बेटा, पॉजिटिव निगेटिव ना नहीं भैया, पॉजिटिव जीरो। एक को बेनिफिट होता है, दूसरे को कोई फर्क ही नहीं पड़ता। जैसे देखना, एक को बेनिफिट इससे हो रहा है, दूसरे को कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा है। तो इसका एक एग्जाम्पल बेटा, orchid and epiphyte on the mango बेटा। ऑर्किड जो होता है, ऑर्किड ग्रो करता है। uh, मैंने आपको रिसेंटली कहा एट फ्यू डेज एगो मेरे कॉलेज की एक ट्रिप गई थी to the Western Ghats, and वहाँ पर मैंने देखा है तो ऑर्किड देखा है, एज एपिफाइट्स वगैरह सभी चीज़ देखी है। तो ऑर्किड जो होता है उसका सपोर्ट मिलता है, मैंगो को कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंगो इतना बड़ा है, उसके ऊपर आपका ऑर्किड ग्रो कर रहा है, तो मैंगो इज जीरो, मैंगो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, तो orchid is getting benefit, so that is why the orchid is having the positive beta. Next example is the barnacles. Barnacles on the well. Barnacles latch onto the wells for the transport. Barnacles wells के थ्रू ट्रांसपोर्ट करेंगे। वेल को काय को फर्क पड़ेगा? यस uh, uh, कुछ दिनों से पहले ना जो क्लिनिक्स वगैरह है ना सबके, उन्होंने एक निकाला था वेस्टर्न घाट्स के बीच में, वहाँ पर गए थे कुछ बॉटनी वगैरह देखने के लिए। तो मुझे लगा स्टार्टिंग आई वाज लाइक यार कुछ बेनिफिट नहीं होगा, बट वहाँ पर बहुत चीज़ें देखने को मिली, बहुत चीज़ें। And the most important thing मुझे ये चीज़ पता चली कि we are living at the Western Ghats, क्योंकि वेस्टर्न घाट्स महाराष्ट्र और कर्नाटका में है। मुझे पता था कि हमारे महाराष्ट्र और कर्नाटक की बाउंड्री है, but I was not having idea कि मैं उसी जगह पर हम रह रहे हैं, ठीक है। तो उस चीज़ में बहुत चीज़ें अच्छे से पता चली। तो कैटल इग्रेट जो होता है वो क्या करते हैं बेटा, कैटल के साथ घूमते हैं, ग्रेजिंग कैटल। तो जब भी कैटल ऐसे घूम के पैरों से जो कीड़े मकोड़े को उड़ा देते हैं ना बेटा, उसे कैटल इग्रेट क्या करता है, खा देता है। तो कैटल को कोई फर्क भी नहीं पड़ता, बट इरगट को खाना मिल रहा है, मतलब क्या, cattle is zero, ergot is positive. Clown fish and the sea anemone जो होने वाला है, that is the clown fish gets protection, sea anemone is unaffected, positive zero. Same thing यहाँ पर भी आपको होने वाली है। अरे मेरे पास है फोटो, रितु है मेरे पास photo, I will let you know बेटा, मैं आपको दिखा दूंगा, आ, हमारे टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। ये ऑर्किड है, ये म्यूचुअलिज्म होता है, लाइकेंस देखे मैंने वहाँ पर, मैंने कुछ ऐसे प्लांट्स देखे जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्सटिंक्ट होने को, almost they are just almost extinct, they are very few in the amount बेटा, बहुत उनका नंबर बहुत कम था। ऐसे भी प्लांट्स देखे, मैं आपको चीज़ें बता दूंगा, ठीक है, जो कि हम पढ़ते हैं ना। यस, तो एक चीज़ है mutualism, it is a positive positive, very good Prateek, it is a positive positive like our class. Um, आप मेरे साथ पढ़ रहे हो, मेरा कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है, मुझे अच्छे से स्टूडेंट्स मिलते हैं, आपके जैसे आ, प्यारे प्यारे स्वामी क्या होता है, आपके जैसे प्यारे स्टूडेंट्स मुझे मिलते हैं। यस ठीक है साक्षी, आप अच्छे से मेहनत करते हो मेरे साथ, मुझे अच्छा लगता है, मैं आपको अपने पूरी एनर्जी लगा के आपके साथ पढ़ पाता हूँ। तो ये जो होता है मेरे दोस्तों, यस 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 ठीक है, तो मैं जो आपके साथ पढ़ता हूँ, आप जो मेरे साथ पढ़ते हो, हमारे लिए पॉजिटिव पॉजिटिव होता है, म्यूचुअलिज्म। तो फंगस एंड the photosynthesising algae और द साइनोबैक्टीरिया, वो क्या होता है आपका एक, ये भी आपका क्या होने वाला है, अलगी जो हो जाएगा ना बेटा, लाइकेंस वगैरह आप कह सकते हो, ये भी एक म्यूचुअलिज्म होता है, फंगस को भी फायदा और अलगी को भी फायदा। Yes, first example. Second is your mycorrhizae, mycorrhizae that is the web, arbuscular arbuscular mycorrhizae, that is the fungus and the higher plant, उनके रूट्स होते हैं। So fungus will help in the phosphorus absorption as well as you can say the nutrient absorption, and plants will provide them energy. That is, that's it. So both is having the positive positive. ठीक है, positive positive हो जाएगा। Fungus gets nutrients uh, from soil, alga, cyanobacteria, plant photosynthesis बेटा, प्लांट क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस करता है। The next example is your fig. ये हमने पढ़ा था sexual reproduction in the angiosperms के बीच में, fig and the wasp, fig and the wasp को पढ़ा था। तो क्या होता है, फिग गेट्स पॉलिनेशन, फिग जो होता है बेटा, फिग का फ्लावर होता है, उसे पॉलिनेशन मिलता है, और वैस्प के जो आप कह सकते हो उसका जो एम्ब्रियोज वगैरह हो जाएगा बेटा, उसे न्यूट्रिशन मिलता है फॉर इट्स लार्वा, लार्वा बेटा, ठीक है। This is one to one relationship due to species specific coevolution to safeguard against cheaters. Just look at here, what is the meaning of one to one evolution? Look at here, the most important thing, what is the meaning of one to one evolution?
मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों कि मैं तेरे सिवाय जिंदा नहीं रह सकता, नहीं रह सकता, ठीक है। अगर वास्प नहीं है तो फीग नहीं है, ठीक है, फीग नहीं है तो वास्प नहीं है। अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए, अब अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए दे हैव टू बेटा, उनको करना पड़ेगा ये सभी चीज़ें। दे हैव टू को इवोल्यूट, उनको साथ में कोएवोल्यूशन हुआ है, उनको साथ में काम करना पड़ेगा, ठीक है। यस भैया आपकी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी है भैया, कुछ भी समझ नहीं आती। एक का, अ, कोएवोल्यूशन होगा तो दूसरे में भी कुछ होगा। हम्म। म्यूचुअलिज्म मतलब कोऑपरेशन, कोऑपरेशन दोनों को एक साथ में हेल्प कराना। म्यूचुअलिज्म मतलब, आ, कह सकते हैं कि एक दूसरे के साथ बेनिफिट देना एक दूसरे का। कल का एक क्वेश्चन भी था, यस स्वामी, ओके यस। अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, हमारे आगे थोड़ा सा बैठा, हमारा टॉपिक खत्म हो चुका है। We are at the end of this topic. Sir look at here, please look at here. मियंद्रैतन जो आपका ऑर्किड होता है मेरे दोस्तों, ये जो होता है सबसे खास चीज देखना, ये बहका बहकावा देता है बेटा, ठीक है। क्या कैसे बहकावा देता है, अच्छे से देखना। ये सेक्सुअल डिसीट देता है, मतलब झूठ झाट सेक्सुअल डिसीट देता है बेटा। सेक्सुअली से क्या होता है, सेक्सुअल एक इच्छा देता है, इसे दिखता है, इसे लगता है कि यार ये तो हमारी फीमेल है बेटा, इसके ऊपर तो मैं जाके रिप्रोड्यूस कर सकता हूँ। तो इसके जो पेटल होते हैं मेरे दोस्तों फीमेल की तरह दिखते हैं, फीमेल बी की तरह। तो मेल पीस क्या करता है बेटा, एक चीज देखना, मेल भी उड़ रहा था, इसके पेटल्स देखे, मेल भी को लगा ये तो हमारी फीमेल है, तो जाके क्या करेगा बेटा, अट्रैक्ट होगा, सेक्सुअल डिसीट होगा। बट जाके उसे पता चलेगा कि ये तो फीमेल नहीं थी मेरे दोस्तों, तो उसके पोलन ग्रेन्स उसके ऊपर लग जाएंगे, just as a example. Then वो उड़ के अनदर फ्लावर पे जाओगा, वहां पर भी वो बहक जाएगा, सेम चीज बोला वहां पर भी हैपन हो जाएगी, जिसकी वजह से यहाँ पर ये सभी चीजें हो जाएगी। यहाँ पर कुछ common out of NCERT point है जिसे हम जल्दी जल्दी से कवर करेंगे। Kangaroo rats will feed on the dry seeds, AIP 2008. Hydrophytes have reduced vascular tissues, mechanical tissues, and that thin or the absent cuticle. They don't have cuticles, there is no need of saving water. They don't have much vascular tissues because water is already present over there, or the nutrients are already present in the form of, uh, dissolved nutrients, you can say. Okay, yes, one chapter is complete along with your, uh, out of NCERT points. Desert lizard bath in the sun in the low temperatures. At the low temperatures, uh, this is the behavioral type. Okay, you, uh, सुयोग आपने पूछा था आई थिंक सो। तो क्या करता है बिहेवियर कैसा है कि जब ठंड होती है ना वो जाके धूप में बैठेगा, ए जा धूप करेगा बेटा। और जो बरो करता है बेटा जब भी बहुत ज़्यादा हायर टेम्परेचर होता है, ठीक है। तो it is easier for a small animal to do work than a large animal as the efficiency of the muscles in the larger animals is the less. Smaller animals have a smaller surface area to body ratio and have higher metabolic rates. The smaller animals have the higher metabolic rates. So you have two animals. First one is the chidiya. First one is the chidiya, is the sparrow beta, is the sparrow. And second is the elephant.
तो metabolic rate is higher in the your sparrow, and the work efficiency और the work to do things you can say are higher in your sparrow. Elephant का जस्ट ऑपोजिट होता है। यहाँ पर नेक्स्ट चीज आती है, are selected species have a large number of progeny with a small size. एक चीज देखना, एक्सप्लेन बिलो है, आपको दिया है अच्छे तरीके से, ऊपर भी दिया था। आर सिलेक्टेड स्पेसीज की प्रोजेनी ज़्यादा होती है। Plants arrange in the well defined vertical layers can be best seen in the tropical rain forest. NEET 2017 question, NEET 2016 question. मैंने सभी चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दी है। ओके, यहाँ पर देखना लास्ट चीज़, ओके यहाँ तक, यहाँ से बहुत ज़्यादा आउट ऑफ NCERT है। जितने क्वेश्चंस आए थे पीवाईक्यूज में उसे हमने कवर कर लिया है। We have done with the one chapter along with your out of NCERT points, along with your out of NCERT point. तो जैसे, जैसे हमने ये सभी चीज़ें कवर की है वैसे हम आगे करेंगे, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। The next topic is your the ecosystem. Ecosystem, ठीक है, इसके अंदर भी थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे, जैसे हम आगे आगे जाएंगे वैसा स्पीड बढ़ाते जाएंगे। जो चीज़ थोड़ा सा स्पीड टाइम लेती है उसे थोड़ा सा टाइम देंगे, और जो चीज़ टाइम नहीं लेती उसे थोड़ा सा हम टाइम कम देंगे। यस, स्ट्रेटिफिकेशन इसके अंदर पढ़ेंगे। इकोसिस्टम क्या होता है, just wait second, topic start करने से पहले मैं पानी भी लेता हूँ, एंड ये टॉपिक होने के बाद एक छोटा सा वॉशरूम ब्रेक आप भी ले सकते हो, because we, uh, we have much things to discuss. Yes, thank you Swami. Hurrah, organism and population तो हो गया। लैटिट्यूड, लैटिट्यूड जो चीज़ें होती है ना, लैटिट्यूड को हम हमेशा कहते हैं कि जो ऊपर वाली चीज़ आती है, but latitude in the you, एक, एक सिंपल चीज़ बता दूं, एक सरफेस एरिया है जिसे हमने जीरो अल्टीट्यूड पकड़ा है, जीरो अल्टीट्यूड पकड़ा है, ऊपर जाओगे नीचे जाओगे अल्टीट्यूड के बीच में आप देख सकते हो, लैटिट्यूड के बीच में। तो, अ, आप कह सकते हो कि Everest is at your high latitude वगैरह, ऐसी चीज़ें आप कह सकते हो, तो वही डिफरेंस आ जाएगा। तो इकोसिस्टम जो है बेटा, ये आपके फंक्शनल यूनिट है आपके नेचर की। नेचर की क्या फंक्शनल यूनिट है? Stratification. What is the meaning of stratification? एक चीज देखना, एक स्ट्रेटा होता है, दूसरा स्ट्रेटा, थर्ड, तीसरा strata. Vertical distribution of species across different levels, it is called as the strata of the layers. The meaning of the strata is the layers. बेटा जल्दी से देख लो, अभी थोड़ा सा हम स्पीड पकड़ेंगे, थोड़ा सा स्पीड पकड़ेंगे, आपका अटेंशन ज्यादा होना चाहिए। ममता थोड़ा सा ज्यादा अटेंशन लगाना। Yes, okay. Lice living on the skin of human, क्या होगा? पैरासिटिज्म होगा या क्या होगा, या म्यूचुअलिज्म होगा? म्यूचुअलिज्म होगा क्या? हमारे लिए कोई उसका फंक्शन है क्या? और एक चीज लाइस क्या होता है? पैरासाइट होता है। लाइस को हमारे से क्या बेनिफिट मिलता है? रहने के लिए जगह मिलती है या खून मिलता है, क्या मिलता है? जल्दी से बता दो, उसका आंसर बता दो, उसके अंदर आपको पता चलेगा। Okay, प्यारा होता है। Okay, components of ecosystem that function as unit. एक चीज देखना, कौन से इकोसिस्टम के अंदर फंक्शन होते हैं। प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी कैसे होती है, जो चीजें बनाती है उसकी हो सकती है। प्रोडक्टिविटी कोई भी प्राइमरी जो कि खुद से फोटोसिंथेसिस करा के बना सकता है, फोटोसिंथेसिस या तो खुद का खाना खुद कौन बना सकता है। एक चीज आपके कुछ साइनोबैक्टीरियाज वगैरह होते हैं, कुछ आपके मोनेराज के बीच में होता है, फंगाई नहीं होते हैं, फंजाई आपके हेटेरोट्रॉपिक है बेटा। यस, और एक चीज हमारे जो प्लांट्स है बेटा, किंगडम प्लांट है, वो भी आपका प्रोड्यूसर्स होता है। तो प्रोडक्टिविटी, डिकम्पोजिशन, जो चीजें बनती है ऑर्गेनिक मटेरियल जो आपका मर जाया होता है, जो ऑर्गेनिज्म मर वगैरह जाता है, उनका डिपो डिकम्पोजिशन में एक इंपॉर्टेंट चीज होती है मेरे दोस्तों। तो डिकम्पोजिशन करना भी इसके अंदर इंपॉर्टेंट होती है। एनर्जी फ्लो 10% रूल, आज के इस चैप्टर के अंदर जो भी क्वेश्चन आ सकता है 100% कवर किया जाएगा। अगर इस टॉपिक को एंड तक कवर करोगे इस पर्टिकुलर को, तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, मेरी गारंटी ले लो। मैंने इसे पहले से प्रिपेयर के रखा है, करके रखा है, गारंटी ले लो, नहीं छूटेगा। और न्यूट्रिएंट साइक्लिंग बेटा पढ़ना है, कुछ न्यूट्रिएंट साइक्लिंग मतलब आपका फॉस्फोरस, कार्बन, ऑक्सीजन वगैरह सभी चीज़ें आ जाएगी। तो अभी हम देखेंगे प्रोडक्टिविटी, जल्दी से जल्दी से, यहाँ पर बहुत एसेंशियल चीज़ है बेटा। एक क्वेश्चन neet 2023 का एक क्वेश्चन है बेटा, आपके सामने एक क्वेश्चन है, जल्दी से देख लो, जल्दी से जल्दी से। Primary productivity that is the biomass और the organic matter produces per unit area over a period time by the plant. Plant जो बनाते हैं बेटा उसे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कह सकते हैं। ओवर अ टाइम पीरियड वगैरह ऐसे क्वेश्चंस नॉर्मली पूछे नहीं जाएंगे। यूनिट्स क्या होते हैं आपका, जी माइनस टू मतलब क्या, इनवर्स स्क्वायर हो जाएगा बेटा, kilo calorie metre inverse square हो जाएगा, और इसके साथ एनर्जी की रिस्पेक्ट में हम उसे देखते हैं। इस चीज को देख लो, इसके ऊपर श्योर शॉर्ट क्वेश्चन आता है बेटा, श्योर शॉर्ट क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। यस, प्रोडक्टिविटी जो होती है बेटा, बायोमास का प्रोडक्शन होता है आपके टाइम पर। Primary production is the different thing, but the productivity, the VT is the rate बेटा, the rate, rate of production of biomass is the productivity. So what is your productivity? That at which time और the at what timing what are you are pursuing, मतलब कि आप कितनी पढ़ाई कर रहे हो। The ten, the 10 chapters are covered by you in a one day, in a single day, you can say that is your productivity. What is, what is you are producing, that is the 10 topics, that is, that is your, what is you are covering, ठीक है। तो ये चीज आपकी कवर होने वाली है, कोई बात नहीं रामा, अभी पूरा कवर कर लो। अभी तक हमने एक टॉपिक किया है, still we have 3 topics with us, ठीक है। यूनिट जो होते हैं बेटा प्रोडक्टिविटी के, प्रोडक्टिविटी के यूनिट्स आपके डिफरेंट होते हैं। आपके जी इनवर्स स्क्वायर ईयर आपका माइनस इनवर्स हो जाएगा, ठीक है, एक होता है, और किलो कैलोरी आपका मीटर इनवर्स स्क्वायर हो जाएगा बेटा, और आपका ईयर पर ईयर होता है, ठीक है, ये आपका डिवाइडेड होता है, सो ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा। तो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी मतलब क्या होता है, that is the GPP, rate of production of organic matter during photosynthesis. एक चीज देखना, एक प्लांट है आपके सामने, ठीक है, आपके एक सामने प्लांट है, तो जब भी वो फोटोसिंथेसिस करेगा तो जितना वो कुछ ऑर्गेनिक मैटर बनाता है, that is the sugar, that is the starch you can say, उसे हम कहते हैं gross primary productivity. The gross is the net, gross is the thing जो कि आप एक्चुअली काउंट करते हो, नेट आगे आके आता है बेटा, ठीक है, नेट आगे जाके आता है। Gross primary productivity can also be defined as the rate of production of light energy to the chemical energy.
और द कन्वर्जन में कह सकता हूँ बेटा, ठीक है। ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी मतलब क्या होती है, कितने लाइट एनर्जी को आपने केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट कर दिया, it is called as the gross primary productivity. Yes, अभी हम देखेंगे net primary productivity, that is the NPP. NPP net मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों, कितना आपको मिलता है, कितना आपको मिल पाता है। नेट मतलब क्या है कि हमारा एक चीज देखना, एक चीज देखना, एक क्या है, मेरा एक शॉप है, एक मेरा शॉप है, मैं एक बिजनेसमैन हूँ, बहुत बड़ा बिजनेसमैन हूँ मेरे दोस्तों, ठीक है। तो इस शॉप के अंदर मेरे एक दिन का टर्न ओवर है 2 लाख बेटा, 2 लाख का मैं सामान बेच पा रहा हूँ, पर इसके अंदर जो मेरा खर्चा लॉस हो जाएगा बेटा, इसके माइनस खर्चा, मेरे जो दुकान में काम करने वाले लोग थे उनको मैंने पेमेंट कर दिया, मैंने जो सामान खरीदा था उसका, उसको मैंने 1 लाख निकाल दिया बेटा, तो मेरा नेट बेनिफिट कितना हुआ, एक नेट बेनिफिट मेरे दिन का कितना होता है सुशील, 1 लाख होता है, ठीक है, 1 लाख बनता है। सेम चीज होती है, ग्रॉस मतलब कितना सामान बेच पाया मैं दिन में और माइनस कितना मेरा लॉस हो गया था, लॉस हो गया मतलब कितना लोगों को देना पड़ा मेरे काम करने वाले को, या तो कितने का मैंने सामान खरीदा, तो नेट मेरा प्रॉफिट 1 लाख का है। सेम चीज है बेटा, यहाँ पर भी नेट उसका यही मीनिंग होने वाला है। Net primary productivity is gross primary productivity minus the respiration losses. Just look at here, just look at me. मैंने कितना खाना खाया, मैंने एक पूरा आप कह सकते हो पूरी रोटी खाई बेटा, मक्खन वाली रोटी खाई, उससे मुझे जितनी एनर्जी मिलेगी बेटा उसमें से कुछ रेस्पिरेशन के लिए जाएगा ना, ग्लूकोज आएगा, मैं आपके साथ बातें कर रहा हूँ, एनर्जी लॉस होगा in the form of ATP, तो ये बेटा आपका रेस्पिरेशन लॉसेस होता है। Net primary productivity of biosphere हमारी 170 बिलियन टन है। हमारे पूरे बायोस्फीयर जो है मेरे दोस्तों, पूरा बायोस्फीयर, उसकी नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी आपकी कितनी होती है, प्रोडक्टिविटी आपकी 170 बिलियन टन होती है। आपका एक चीज आपको पता है, maximum surface area is covered by your ocean, जो मिनिमम होता है जो आपका बाकी बच जाता है, it is covered by your surface area, that is your land बेटा। स्टिल, स्टिल आपके जो ओशन का जो कवर होता है बेटा, primary productivity it's just 55 billion tons out of 170 billion, it's just 55। तो आपको पूछ सकते हैं मेरे दोस्तों कितना परसेंट होता है, कुछ होता है, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इसे निकालना, मेरी नहीं है। तो देखना आपका ओशन जो है बेटा वो उतना ज़्यादा प्रोडक्टिविटी नहीं कर पाता है, क्योंकि ओशन के अंदर उतने ज़्यादा आपके प्लांट्स वगैरह नहीं रह पाते हैं। सरफेस एरिया के अंदर कैसे बेटा, जमीन के अंदर आपका क्या है, जमीन के ऊपर प्लांट्स है, जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी यहाँ पर आपकी ज़्यादा होती है। यस, अभी हम आगे जाएंगे बेटा। NPP is the biomass available for the consumption by the herbivores, by herbivores. एक चीज़ देखना, एक चीज़ देखना, मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन करता हूँ। एक आपका प्लांट था बेटा, ठीक है, एक प्लांट था, उसने फोटोसिंथेसिस कर लिया, उसने फोटोसिंथेसिस कर लिया तो बना ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। उसमें से उसने रेस्पिरेशन कर लिया, बना नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। ये उसके पास स्टोर्ड फॉर्म में है। एक बेटा क्या है बेटा, एक यहाँ पर आप पकड़ सकते हो, एक जिराफ है, ठीक है, जिराफ है, जिराफ क्या खाएगा, इसके पत्ते खाएगा। तो जिराफ के लिए जो एनर्जी अवेलेबल है वो बेटा ग्रॉस नहीं है, वो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है। The energy और the things और the material which is present for the giraffe, that is your, you can say giraffe आपका कंज्यूमर हो जाएगा। तो उसके लिए क्या होने वाला है मेरे दोस्तों, आपका एनपीपी होने वाला है। The net NPP is the biomass available for the consumption by herbivorous, जो कि एफ एम टी 2010 का क्वेश्चन है मेरे दोस्तों। Secondary productivity, rate of production of organic matter by the consumers. एक चीज देखना, एक चीज देखना क्या है, एक प्लांट है जो कि फोटोसिंथेसिस कर रहा है, तो फोटोसिंथेसिस करेगा, it is its, it is its primary productivity, उसका ये प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होने वाला है। बट सेकेंड थिंग, उस प्लांट को मैं खाऊँगा, मेरे अंदर भी कुछ एनर्जी बनेगी, मेरे अंदर भी कुछ तो स्टोर किया जाएगा, उससे हम कहते हैं सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। मुझे एक लायन खाएगा बेटा, मुझे एक लायन खाएगा। भैया ऐसे मत बोलो भैया, रोना आता है, मैं जानता हूँ किसी को रोना नहीं आता है, हंस रहे हो बेटा, ठीक है, कोई रोता नहीं है, हँसते हो, मैं जानता हूँ, ठीक है। तो जब मुझे लायन खाएगा बेटा तो उसे हम टर्शरी प्रोडक्टिविटी होगी, तो आपको गुस्सा हो जाएगा, आप फिर से लायन को खाओगे तो आपके बीच में आपकी फोर्थ डिग्री आपकी क्या हो जाएगी, प्रोडक्टिविटी हो जाएगी। तो जैसे जैसे हमारी चेन बढ़ती जाएगी वैसे वैसे हमारी प्रोडक्टिविटी, हमारी लेवल बढ़ती जाएगी मेरे दोस्तों। वेरी गुड। अभी डिकम्पोजिशन को पढ़ेंगे, हमने चीजें देखनी थी बेटा कौन से फॉर्म में, प्रोडक्टिविटी कवर कर ली, अभी डिकम्पोजिशन देखेंगे, उसके बाद में एनर्जी फ्लो देखेंगे, एंड लास्ट में हम न्यूट्रिएंट साइकिल कवर करने वाले हैं। Yes, just wait a second, decomposition को कवर करेंगे। डिकम्पोजिशन कौन करता है? थैंक यू रितु, मैं वहाँ से पढ़ाऊँगा बेटा, ऊपर से पढ़ाऊँगा, ठीक है। डिकम्पोजिशन, डिकम्पोजिशन इंपॉर्टेंट चीज है बेटा। अगर डिकम्पोजिशन ही ना हो तो जस्ट इमेजिन कि यहाँ पर सभी जगह पर आपकी डेड बॉडी दिखाई देगी आपको, यहाँ पर डेड बॉडी, वहाँ पर डेड बॉडी, कैसे होगा बेटा? डिकम्पोजिशन इंपॉर्टेंट चीज है। तो detritus, detritus that is the dead plant, leaves, flowers, bark, इसे हम डेट्रिटस कहते हैं। या तो एनिमल के फीसेस है बेटा, जो चीजें जिसका डिकम्पोजिशन होने वाला है, जो चीजें हमारे लिए हेल्पफुल नहीं है, जो चीजें की एक ऐसा ऑर्गेनिक मैटर है जो कि हमारे लिए काम का नहीं, जो जिंदा नहीं है बेटा, जिसका डिकम्पोजिशन होने सकता है, हो सकता है, उससे हम डेट्रिटस कह सकते हैं। यस, पढ़ा दूँगा बेटा, ठीक है, यस पढ़ा दूँगा, तो उसे हम डेट्रिटस कह सकते हैं। तो remains that is the raw materials for the decomposition. Detritus is the raw material for the decomposition as like you can say. अगर एक कुत्ता है बेटा, एक कुत्ता है जिसने पॉटी कर दी रास्ते के ऊपर, ठीक है, क्या वो पॉटी हजारों साल तक वैसी ही रहेगी बेटा? ऐसे ही रहेगी? आज जाके देखोगे, कल जाके देखोगे, एक साल के बाद देखोगे, रहेगी नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि it is, it was a detritus, उसका डिकम्पोजिशन होने वाला है, तो डिकम्पोजिशन उसका होने वाला है। डिकम्पोजिशन को हम क्या मैन्योर के साथ लिंक कर सकते हो क्या? मैन्योर एक आपका डेट्रिटस है, पर हर एक डेट्रिटस आपका मैन्योर नहीं है। क्या आप लाश को अपने जमीन में बेटा एज अ फर्टिलाइजर यूज करते हो? कर सकते हो बट नहीं करोगे, क्यों? समय लगेगा बेटा। तो हर एक डेट, हर एक मैन्योर डेट्रिटस की तरह ऐड कर सकता है, पर हर एक डेट्रिटस मैन्योर नहीं है। ऐसी चीज आपके लिए हो जाएगी। वाह, कितना अच्छा एक्सप्लेन किया मैं, <laughs> प्राउड ऑफ यू Vaibhav, thank you. Okay, decomposer जो होते हैं बेटा आपके डेट्रिवरस होते हैं, लाइक अर्थवर्म, लाइक फंजाई भी इसके अंदर ले सकते हो, स्लाइम मोल्ड्स भी ले सकते हो बेटा। जो चीज है डिकम्पोजिशन में हेल्प कराती है, that is, that is your, that is your decomposer, that is your decomposers. Yes, decomposition बहुत ही बढ़िया लाइन है बेटा, बहुत ही बढ़िया लाइन। अगर इससे।
अरे Shweta, that is the faecal matter, that is Shweta, Shweta potty was a faecal matter, ठीक है बेटा। डिकम्पोजिशन की बात चल रही थी तो वही हो जाएगा ना, ठीक है। तो decomposition is an oxygen requiring process. आपको लग सकता है अगर इस क्वेश्चन को याद नहीं रखोगे तो लग सकता है अरे यार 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 डिकम्पोजिशन कैसा था, हम सांसें लेते तो डिकम्पोजिशन के अंदर नहीं लगेगा, आपको लगेगा कि एनएरोबिक होता है, नहीं बेटा एरोबिक होता है, ऑक्सीजन लगता है। एनएरोबिसिस इनहिबिट्स डिकम्पोजिशन। अगर मैं एक, एक ले सकते हो बेटा एक ऑर्गेनिक मटेरियल को या तो एक फ्लेश ऑफ टिश्यू को बेटा अगर किसी एनएरोबिक जगह पर रख दूं तो डिकम्पोजिशन नहीं होगा, डिकम्पोजिशन नहीं होगा। डिकम्पोजिशन के लिए ज्यादा ठंडा एनवायरनमेंट नहीं लगता है बेटा। अगर एक चीज देखना, एवरेस्ट जानते हो, एवरेस्ट, एवरेस्ट जानते हो क्या? एवरेस्ट कितने लोग जानते हैं, पता है ना एवरेस्ट? प्लीज देखना, मैं ये चीज बहुत फैक्चुअल चीज है बेटा। ये देखो एवरेस्ट है, अरे एवरेस्ट वाइट से ड्रॉ करना था, जस्ट वेट सेकंड ना। माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करते समय आपको मल्टीपल लाश वहां पर दिखाई देगी बेटा, लाश ही दिखाई देती है, लाश है माउंट एवरेस्ट के ऊपर। आप बोलोगे गवर्नमेंट उसे नीचे क्यों नहीं लाता, जो ऊपर जाते हैं उनके नीचे आने का भरोसा नहीं होता, तो गवर्नमेंट क्या उन्हें नीचे लाएगा? नहीं लाएगा, लाश नहीं ला सकता। सेकंड चीज हेलीकॉप्टर्स, हेलीकॉप्टर जाएंगे वहां पर एक्सीडेंट हो जाएगा क्योंकि कंडीशंस कुछ ऐसी होती है। यस, ज्यादा दिन नहीं रहती है, ज्यादा दिन कह नहीं सकते, डिकेड्स तक रहती है। कहाँ तक? नाइनटीन फिफ्टीज में जो लोग मरे थे वहां पर, अभी तक उनकी लाशें ऐसी की वैसी है बेटा। वहां पर डिकम्पोजिशन नहीं होता ना, इतना ज्यादा निगेटिव टेम्परेचर होता है, डिकम्पोजिशन रेट कम होता है, वैसे की वैसी बॉडी पड़ी है। बट यहाँ पर देखना, अगर मेरे इस एनवायरनमेंट में कभी कोई मौत हुई होगी बेटा, अगर कोई कुत्ता मरा होगा, कोई बिल्ली मरी होगी, कोई ऑर्गेनिज्म मरा होगा, कोई चिड़िया मरी होगी, क्या उसकी लाश अभी तक जिंदा रहेगी? नहीं, डिकम्पोजिशन रेट ज्यादा है, डिकम्पोजिशन रेट वहां पर ज्यादा होता है। तो decomposition is an oxygen requiring process बेटा। स्लोअर अगर होता है, अगर आपका जो मैटर है वो lignin as well as the chitin बेटा, chitin was present in the cell wall of the fungi, chitin was present in the exoskeleton of cockroach, that is your arthropoda, ठीक है। Temperature and soil moisture are the most important climatic factors. This is not for your decomposition only, but these are the climatic factors. बर्फ में बैक्टीरिया कम नहीं करता है ज़्यादा, अरे काम नहीं करता है, हाँ काम नहीं कर पाएगा ना, ठीक है, बैक्टीरियल ग्रोथ ही वहाँ पर नहीं हो पाएगी due to the low temperature. अभी प्रोसेस देखिए बेटा, प्लीज़ मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मैं प्लीज़ कह रहा हूँ, इतने बुरे दिन नहीं आने चाहिए प्लीज़ कहने के, but still I am, I am requesting you कि इस चीज़ को याद कर लो, इसी लेक्चर में मेरे साथ याद कर लो, इसके ऊपर क्वेश्चन श्योर शॉट आएगा। The process of decomposition, the first thing will happen is the fragmentation. जो एक बड़ा पार्टिकल था उसके टुकड़े टुकड़े कर देगा। लाइक दिल होता है ना दोस्तों, दिल को, दिल के साथ अगर कोई खेलेगा तो उसके टुकड़े पहले करेगा ना, टुकड़े करेगा, दिल को तोड़ देगा। आपका दिल कभी टूटा है भैया? नहीं टूटा है, कभी टूटने भी नहीं वाला है। कि आप मेहनत करोगे आपका सभी अच्छा होने वाला है।
तो break into the small particles, छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर बिखर जाएगा। Second thing will happen is the leaching बेटा, fragmentation then after leaching, fragmentation leaching. Leaching के अंदर क्या होता है, water nutrients go into the soil, precipitation as the unavailable soils. एक चीज देखना, जिसके अंदर जो मॉइस्चर था, जिसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स थे, वो आपकी मिट्टी के अंदर चले जाएँगे। वहाँ पर, वहाँ पर क्या होएगा मेरे दोस्तों, वहाँ पर आपका प्रेसिपिटेशन हो जाएगा, उस, उस सॉल्ट्स को आप यूज नहीं कर सकते हो, आपके अनअवेलेबल हो जाएँगे, ठीक है। Third thing will happen is the catabolism, bacterial fungal enzymes करेंगे, आएँगे वहाँ पर डिग्रेड करेंगे। Fragmentation, the leaching, the catabolism. Leaching के बाद जो आपका अनअवेलेबल हो गया था वो कभी अवेलेबल नहीं होता है, उसे हम कभी यूज नहीं करते। But the catabolism is the much important thing because your bacteria and the fungi they having some chemicals which is which और the which are use which are use for your catabolism, जिसकी वजह से वो डिग्रेड किया जाता है। The next thing will happen, the, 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 the organic material will change into the humus, that is the humification is the next procedure. Humus is the dark amorphous, amorphous is the characteristic you have already covered in the solid state बेटा। Amorphous को सॉलिड स्टेट के अंदर कवर किया होगा ना, सॉलिड स्टेट के अंदर एमॉर्फस क्या होता है, तो same type of the happen, the same type of the thing will happen here. Decomposers at the extremely slow rate बेटा। ह्यूमस जो होता है उसका डिकम्पोजिशन बहुत स्लोली होता है, बट होता है, धीरे धीरे से हवा लगती है, धीरे धीरे से तो घटा घटती है बेटा। सबसे लास्ट में होगा mineralisation, decomposition of humus to the inorganic matter, तो ये सभी चीज़ें होती है। Fragmentation, leaching, catabolism, humification and the last is the mineralisation. Um, क्या हो जाएगा, फ्रैगमेंटेशन, लीचिंग, कैटाबॉलिज्म एंड उसके बाद कैटाबॉलिज्म के बाद क्या हो जाएगा, humification, then, then is your mineralisation. इस चीज़ को याद कर लो। स्टेप्स ऑकर साइमल्टेनियसली, ये सभी स्टेप्स आपके साइमल्टेनियसली होते हैं। अभी एनर्जी फ्लो को हम पढ़ने वाले हैं, कवर करने वाले हैं। एक चीज़ देखना, मैं जानता हूँ यार मोबाइल फ़ोन देखते समय पूरा टॉपिक कवर करना, द चार topics in a single session, simple चीज़ नहीं है। आप दिन भर पढ़ाई करते हो, मेंटल स्ट्रेस होता है, क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग करनी होती है, सेशंस को अटेंड करना पड़ता है। तो ऐसे कंडीशंस में ना Sushil, I know it is not that simple कि आप चार टॉपिक को एक ही साथ में कवर करो। I know the mental condition जो कि आप फेस करते हो, I know the situations which are you are going through, but the only thing will, uh, here will is important for the natural selection. Natural selection पता है ना, नेचुरल सिलेक्शन, जो ज़्यादा मेहनत करेगा उसका सिलेक्शन हो जाएगा। ये चीज़ नेचर के थ्रू होती है। तो अगर आप मेहनत करने के लिए तैयार हो ना, तो आपके लिए कोई चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है। तो मैं एक छोटा सा वॉशरूम ब्रेक चाहता हूँ, मैंने बहुत पानी पिया है, so I have to go for the washroom. तो मैं चाहूँगा कि आप इस एनर्जी फ्लो को तब तक पढ़ लो अच्छे से, ठीक है, इसको अच्छे से पढ़ लो। मैं एक मिनट के बाद आता हूँ। अगर आपको भी वॉशरूम को जाना है तो आप भी जा सकते हो, just one minute washroom, not more than sixty seconds. I am coming back, तो वापस आऊँगा दो मिनट के बीच में, तब तक आप भी ब्रेक ले सकते हो।
Hello everyone, welcome back to the session. क्या है कमेंट्स? हाँ, इस टॉपिक हम यस सर, मेरा तो आज कितनी कितनी प्यारी बातें चल रही है ना आप लोगों की, सुशील और देखो निश्चय की, मतलब कितना केयरिंग है एक दूसरे के लिए। अच्छा लगा मुझे सुन के, मतलब देखिए अच्छा लगा। Okay Sushil, you are from Bihar, nice, बहुत बढ़िया। इतना जल्दी सर? हाँ बेटा, समय ही कितना लगता है, समय ही कितना लगता है, जस्ट वेट अ सेकंड ना, कितना समय लगेगा यार। Um, transfer leap और माय कैट हैमस्टर और मंकी is born. ओके, किस चीज़ की ट्रिक है क्या? ओके, ये ट्रिक है किसी चीज़ की। चलो welcome back guys, welcome back. हो ना सभी लोग, हो ना, घर तो नहीं गए ना? चलो सेशन को कवर करते हैं, ठीक है, कंटिन्यू करेंगे। एनर्जी फ्लो, एनर्जी फ्लो जो होता है मेरे दोस्तों, it is the only thing UPMC नहीं, यहाँ सब ऐसा ही होता है। ओके ठीक है, I am from UP. Okay Shashank, चलो जल्दी से स्टार्ट करेंगे बेटा, ठीक है, चलो जल्दी से आगे बढ़ेंगे। बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत एनर्जी के साथ। अभी जो चीज़ें रिक्वायरमेंट नहीं थी उसे अपने बॉडी के बाहर निकाल दिया है, अभी बहुत ही और ज़्यादा एनर्जी के साथ आगे बढ़ेंगे। एनर्जी फ्लो, एनर्जी फ्लो कैसे होता है मेरे दोस्तों, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाता है, ठीक है, एक स्टेट से दूसरा स्टेट मतलब क्या, केमिकल स्टेट हो जाएगा, उसे हम यूज़ करेंगे बेटा, स्टोर करके रखेंगे, फिर से यूज़ करेंगे। एक ऑर्गेनिज्म था उसे खाएँगे, आगे जाएँगे, ठीक है। तो एक चीज़ देखना, thirty percent, thirty four percent of the total radiation is incident on the earth surface, point not in the text book, बस याद करना। थर्टी पर, थर्टी फोर परसेंट जो आपका रेडिएंट इंसिडेंट था वो आपके यहाँ पर आता है मेरे दोस्तों। Half of the radiation incident on the earth surface is the photosynthetically active radiation. एक चीज देखना, फोटोसिंथेसिस किसी भी टेम्परेचर के अंदर नहीं होगा, फोटोसिंथेसिस होने के लिए एक पर्टिकुलर वेवलेंथ चाहिए, ठीक है, एक पर्टिकुलर रेडिएशन चाहिए। क्या चाहिए? एक रेडिएशन पर्टिकुलर आपका चाहिए। वो जो चीज़ें होती है मेरे दोस्तों, जितना भी आपका रेडिएशन होता है उसमें से बस 50% रेडिएशन ऐसा होता है जिसे, जिसके बीच में आप फोटोसिंथेसिस कर सकते हो, आप मतलब आपके प्लांट्स जिसके बीच में आपका फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, आपको अच्छे से पता है। यस स्वामी। तो जो भी आपका two to ten percent of photosynthetically active radiation होता है उसे यूज किया जाता है। कितना होता है? 50% होता है। 50% जो होता है अगर उसे हम 100 के अंदर कवर करेंगे तो उसमें से भी टू टू टेन परसेंट आपका फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन को यूज किया जाता है। इस चीज को अच्छे से याद करना। All organisms are directly और indirectly dependent on the producers. Producers कौन से कौन से होते हैं? द मेजर प्रोड्यूसर्स आप कह सकते हो मेरे दोस्तों इस चीज के लिए आपके प्लांट्स। मतलब हम डायरेक्टली या तो इनडायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट है। चाहे हम कभी प्लांट्स खाते हो नहीं खाते हो, कभी शेर ने प्लांट नहीं खाया होगा, शेर आपका कोई प्लांट नहीं होता, नहीं खाता, कार्निवोरस बेटा, स्टिल वो जिसे खाता है वो प्लांट्स को खाते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी जो एनर्जी होती है, एनर्जी आपकी किस फॉर्म में बेटा? एनर्जी आपकी लाइट फॉर्म में बेटा, मतलब क्या है, लाइट रेस के फॉर्म में है। उसका कन्वर्जन आपको आपके स्टार्च के अंदर करना है और स्टार्च के अंदर करना यही हम सभी लोगों के अंदर जाता है। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम उसके ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। एक्वेटिक इकोसिस्टम देखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक्वेटिक इकोसिस्टम के अंदर प्राइमरी प्रोड्यूसर्स कौन से बेटा? प्राइमरी ओशन के अंदर अगर आप पकड़ सकते हो, ओशन के अंदर जो आपका प्रोडक्टिविटी था it was a 55 billion trillion you can say, ठीक है। तो उसके अंदर आप कह सकते हो फाइटोप्लैंक्टन एज वेल एज आपकी जो अलगी होती है, अलगी उसके अंदर प्राइमरी प्रोड्यूसर्स है। अलगी आपका ऑलमोस्ट मेरे दोस्तों 50% ऑफ दी CO2 fixation कराती है। आपका जो प्राइमरी कंज्यूमर होता है, प्राइमरी कंज्यूमर मतलब क्या, जो कि प्राइमरी प्रोड्यूसर्स को खाएगा। प्राइमरी प्रोड्यूसर्स को खाने वाला जो आपका प्राइमरी कंज्यूमर्स होता है वो आपका हर्बिवोरस होता है, जैसे कि हमारे यहाँ पर कैटल वगैरह हो जाएगी। वैसे मोलस्क होते हैं, जू प्लांटन होते हैं। जू प्लांटन आपके फाइटोप्लैंक्टन को खाता है, जू प्लांटन फाइटोप्लैंक्टन को खाता है, अलगी को खाता है, आप पता कर सकते हो। मोलस्क भी फाइटोप्लैंक्टन को और अलगी को खाता है। Secondary consumers, which are the secondary consumers? The, the primary producers को जो खाने वाले मेरे दोस्तों, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स को खाने वाले आपके सेकेंडरी कंज्यूमर्स होते हैं। They are the carnivorous like fishes. Fishes जो होते हैं मेरे दोस्तों आपके जू प्लांटन और मोलस्क को खाते हैं, ठीक है। क्या करते हैं फिशेस आपके जू प्लांटन और मोलस्क को खाते हैं। अभी हम देखेंगे बेटा ग्रेजिंग फूड चेन, ठीक है। ग्रेजिंग फूड मतलब क्या, ग्रेजिंग वगैरह जो चीजें होती है वो आपकी एक्वेटिक सिस्टम्स के अंदर मेन एनर्जी फ्लो होता है। क्योंकि एक चीज देखना है, यहाँ पर एक्सेप्शन आता है, हमें लगता है बेटा कि ग्रेजिंग फूड चेन है ग्रेज करने वाली जो कि टेरिस्टियल पर होने वाली, बेटा ऐसा नहीं होता है। ये मेन एनर्जी फ्लो आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम के बीच में होता है। थोड़ा सा स्ट्रेंज लगता है ना, बट हाँ दिस इज द रियलिटी, ये चीज होती है, इस चीज को भूलना नहीं मेरे दोस्तों। यस, अभी अगर एक चीज देखना, अभी हमारे पास सेकंड है बेटा डेट्रिटस फूड चेन, जिसके बीच में जो आपका स्टार्टिंग मटेरियल होता है वो आपका क्या होता है, डिकम्पोजिशन मटेरियल, जो कि आपका डेट्रिटस होता है, जो कि ऑर्गेनिक मटेरियल होता है, जिसे हम यूज करते हैं डेट्रिटस फूड चेन के अंदर। डेट्रिटस वगैरह होते हैं लाइक योर अर्थवर्म वगैरह, जिसका यूज करने वाले हैं। मेन एनर्जी फ्लो आपके टेरेस्ट्रियल सिस्टम के बीच में होता है। यहाँ पर उल्टा दिया है, उल्टा दिया मतलब ऐसा ही होता है।
मेन एनर्जी फ्लो आपका टेरेस्ट्रियल सिस्टम्स के बीच में होता है। एनर्जी फ्रॉम डेट्रिटस जो होता है बेटा, लाइक आपके बैक्टीरिया, फंजाई, डिकम्पोजर्स है, ब्रेक डाउन करता है इनटू इनऑर्गेनिक मटेरियल, और इसी के थ्रू मेरे दोस्तों ये अपनी एनर्जी को कंज्यूम कर लेते हैं। क्या है बेटा, ऑर्गेनिक मटेरियल का जो कन्वर्जन था वो इनऑर्गेनिक के अंदर करेंगे। एक सबसे खास चीज देखना, एक सबसे खास चीज, मेरे फार्म था बेटा, एक मेरा फार्म है जहां पर मैं मैन्योर यूज करता हूँ। मैन्योर, मैन्योर मतलब क्या, मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि, अ, जो गाय वगैरह थी बेटा, जो बफेलोज वगैरह थी, उनका डंग यूज करूंगा बेटा। तो उसका जो डंग था वो ऑर्गेनिक था, ठीक है। जो ये आपके डिकम्पोजर्स होते हैं उसका कन्वर्जन इनऑर्गेनिक के अंदर करेंगे, ठीक है, इनऑर्गेनिक के अंदर करेंगे और प्लांट्स से एब्जॉर्ब करेंगे, जिसकी वजह से मेरे जो प्रोडक्टिविटी था प्लांट का, जो मेरे फार्मिंग का, वो बढ़ जाएगा। दैट इज वाई ये इससे चलता है बेटा। डंग ऑर्गेनिक था, इनऑर्गेनिक के अंदर कन्वर्जन हो जाएगा, प्लांट्स उसका एब्जॉर्प्शन कर देंगे, बहुत बढ़िया चीजें होती है। इंटरकनेक्टिंग जो आपकी फूड चेन्स होती है मेरे दोस्तों, उसे हम फूड वेब कहते हैं। इंटरकनेक्टिंग जो आपकी फूड चेन होती है उसे हम क्या कहते हैं, फूड वेब कहते हैं। इसे गलती से भी भूलना नहीं। फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल मतलब आपके प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं। First trophic level primary producers. Second trophic level is your primary consumers, producer जो कि बनाते हैं, कंज्यूमर्स प्रोड्यूसर्स को खाने वाले या तो किसी भी चीज को खाने वाले। प्राइमरी कंज्यूमर्स प्राइमरी प्रोड्यूसर्स को खाते हैं, that is the second trophic level. Third trophic level is your secondary consumers. Fourth trophic level is your tertiary consumers. तो जैसे आप ऊपर जाओगे तो इस डायरेक्शन में आपको जाना है, इस चीज को कभी भूलना नहीं रहे, कभी भी भूलना नहीं रहे। यस भैया क्लियर हो चुका है, आगे बढ़ो, हम आपके साथ में हैं। Which trophic level is the tertiary consumers, बता दो, बता दो। इसके अंदर बीच में आपका आ जाएगा बेटा टर्शरी कंज्यूमर्स, मतलब आपकी फोर्थ ट्रॉपिक लेवल पर हो जाएगी मेरे दोस्तों। टॉप कार्निवर्स हो जाएंगे like man as well as the आपके लायन हो जाएगा, ये फोर्थ ट्रॉपिक लेवल पर होता है। फोर्थ ट्रॉपिक लेवल पर पैसे मैंने आपको बता दिया, primary producers, primary consumers, secondary consumers, tertiary consumers. So tertiary consumers will occupy your fourth trophic level, will occupy your fourth trophic level. What is the meaning of standing crop? What is the meaning of standing crop? It is the biomass of a trophic level. Just imagine, मेरा एक फार्म है बेटा, क्या है, मेरा एक फार्म है, वन एकड़ का फार्म है। इसके बीच में मैंने जो प्लांट्स उगा के रखे हैं ना मेरे दोस्तों, ये आपका क्रॉप है। क्यों? उनका जो बायोमास होता है, उनका जो बायोमास होता है वो आपका स्टैंडिंग क्रॉप होता है। और meaning of standing state, Suyog are you there? Yes, standing state मतलब आपके जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं सॉइल के अंदर जो प्रेजेंट होते हैं मेरे दोस्तों, उससे हम स्टैंडिंग स्टेट कहते हैं। ये आपकी न्यूट्रिएंट की साइकिल आगे जाके हम पढ़ने वाले हैं। टेन परसेंट रूल अच्छे से देखना। Yes, most confusing standing crop. Crop मतलब क्या, जो बायोमोलिक्यूल्स आपके किसी लिविंग स्टेट का है। आपका स्टेट मतलब क्या, जो न्यूट्रिएंट्स आपके सॉइल के अंदर प्रेजेंट है। इसके अंदर कंफ्यूजन वाली कोई चीज ही नहीं है, सिंपल है। यस, और एक चीज देखना, टेन परसेंट लॉ क्या होता है। टेन परसेंट लॉ, आपकी टेन परसेंट एनर्जी ही अगले ट्रॉपिक लेवल तक जाती है मेरे दोस्तों। एक चीज देखना, इसे एक्सप्लेन करते ही दिखाता हूं मैं आपको, बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। यहां पर आपका प्लान था, प्लांट था, प्लांट ने आपका क्या कर दिया, वन थाउजेंड नहीं बेटा क्या टेन थाउजेंड किलो जूल निकाल दिया। तो अभी जो इसके ऊपर हर्बीवोरस आ जाएगा बेटा, हर्बीवोरस आता है उसके अंदर उसका बस टेन परसेंट जाएगा। तो टेन थाउजेंड का टेन परसेंट कितना होता है, टेन थाउजेंड का टेन परसेंट कितना होता है, वन थाउजेंड होता है क्या? यस, तो वन थाउजेंड होता है तो मैं इसे वन थाउजेंड कर दूंगा बेटा, ठीक है। तो वन थाउजेंड इसे हर्बीवोरस को खाएगा बेटा आपका प्राइमरी कंज्यूमर्स, ठीक है। तो इसके अंदर वन थाउजेंड का टेन परसेंट कितना हो जाएगा, हंड्रेड होता है क्या, तो हंड्रेड चला जाएगा। तो इससे खाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर टेन जाएगा, इससे खाएगा टर्शरी, तो इसके बीच में आपका जाएगा वन बेटा। तो ऐसे करके आपके टेन परसेंट ही एनर्जी आगे बढ़ती है, नाइन्टी परसेंट लॉस हो जाती है। यस, मैंने दे दिया था क्या, एक बार चेक करना पड़ेगा। ओके, तो नाइन्टी परसेंट यहाँ पर आपकी लॉस हो जाती है मेरे दोस्तों, ठीक है। अभी हम देखेंगे पिरामिड्स, अभी हम देखेंगे पिरामिड्स के बारे में बेटा। अभी आपको एनसीईआरटी की डायग्राम भी देखने के लिए कहा था, तो आप देख रहे होंगे, आई होप सो बेटा आपके हाथ में एनसीईआरटी ओपन होगी। बेस जो होता है मेरे दोस्तों पिरामिड का, ये जो आपका बेस होता है सबसे नीचे, वो फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल होता है। जैसे आप ऊपर जाओगे second trophic level, third trophic level, fourth trophic level, fifth trophic level, इससे आपका ऊपर झंडा हो जाएगा, ठीक है। मैंने तो ऐसे ही याद किया था। अपेक्स जो होता है, अपेक्स ही आपका टर्शरी कंज्यूमर होता है, that is the fourth trophic level. अगर हम चार की बात करें बेटा, ये क्या होता है, अपेक्स जो है बेटा आपका वो टर्शरी कंज्यूमर है, जैसे कि आपका फोर्थ ट्रॉपिक लेवल आने वाला है। All pyramids page number 248, 249, NCERT twelfth का देख लेना, आपके लिए एसेंशियल होने वाला है। पिरामिड ऑफ नंबर्स बायोमास जो होते हैं मेरे दोस्तों आपके यूजुअली अपराइट होते हैं, यूजुअली कहा है, नॉट नेसेसरी, यूजुअली कहा है। आपका जो नंबर होता है बायोमास होता है, उसके पिरामिड्स यूजुअली अपराइट होते हैं, नीचे वाले नंबर ज़्यादा, ऊपर वाले थोड़े कम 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 ऐसा होता है, या तो बायोमास नीचे ज़्यादा कम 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 ऐसा होता है। एक्सेप्शंस के बीच में आपको थोड़ा सा डिफर करता है, अभी हम एक्सेप्शंस को पढ़ेंगे बेटा। यूजुअली अपराइट होते हैं, बट जिसके बीच में आपका उल्टा पुल्टा होने वाला है उसे हम अच्छे तरीके से अभी कवर करेंगे मेरे दोस्तों, उसे हम अच्छे तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से कवर करेंगे। पूरा ध्यान लगाना, we have covered almost 1.5 percent of the topic you can say. हमने डेढ़ टॉपिक को कवर कर दिया डेढ़ आवर के बीच में। Pyramid of numbers of big tree, big tree जो होता है बेटा नंबर कम होता है, नंबर लेस है, क्या है, नंबर लेस है। उसके ऊपर जो इंसेक्ट जिंदा रहते हैं उनका नंबर हाई होता है, ठीक है। जो इंसेक्ट को खाते हैं उनका बर्ड्स जो होते हैं मेरे दोस्तों उनका नंबर मॉडरेट होता है, और ईगल्स का नंबर उन्हें जो खाते हैं उनका नंबर मिनिमम होता है। तो अगर अथर्वा, अगर आप अथर्वा आप इसका क्या निकालोगे, एक पिरामिड निकालोगे, तो बिग ट्री का नंबर कम है जिसकी वजह से छोटा, इंसेक्ट का ज़्यादा है तो उसकी वजह से ज़्यादा, बर्ड्स का थोड़ा सा कम है इसकी वजह से रिस्पेक्ट में तो थोड़ा सा कम, और ईगल्स का थोड़ा सा कम, इस डायरेक्शन में आपका इन्वर्टेड आ जाएगा।
ठीक है, आउट ऑफ NCERT डायग्राम है बट इंपॉर्टेंट है, एक्सेप्शन है ना बेटा। Yes, pyramid of biomass for aquatic system, phytoplankton का यहाँ पर एक चीज़ देखना, फाइटोप्लैंक्टन जो है ये आपके प्रोड्यूसर्स है, ठीक है। तो ये जो होते हैं मेरे दोस्तों एक चीज़ देखना, रीजन क्या है, phytoplankton have short lives and the high reproductive rates. आपके जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं मेरे दोस्तों उनकी क्या होती है, लाइफ साइकिल कम होती है, छोटी होती है, बट रिप्रोडक्शन ज़्यादा होता है, रिप्रोडक्शन रेट ज़्यादा होता है। So their turnover is more बेटा, टर्न ओवर ज़्यादा होता है। So at any one particular point of the time their biomass is calculated as lesser than their eaters बेटा। मतलब क्या है, जू प्लांटन से कम आपके फाइटोप्लैंक्टन्स होने वाले हैं क्योंकि उनका मास कम होता है, ठीक है। तो जू प्लांटन्स उनसे थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, यस यस निश्चय। एंड then और एक चीज़ आती है फिश, उसके ऊपर आ जाएंगे, सी लायन, सी लायन मतलब फिश इसको खाने वाला, ये इसके ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ पर भी आपका उल्टा होने वाला है। एडिशनल दिया है मेरे दोस्तों आपको pyramid of numbers for parasitic chain, not in the NCERT text book but frequently asked, पूछा जाता है, NCERT के अंदर नहीं है बट पूछा जाता है, देख लो अच्छे से। नीचे ट्री है बेटा, एलिफेंट्स उसको खाते हैं और पैरासाइट्स उसके ऊपर होते हैं, मतलब ये भी आपका क्या होने वाला है, ये भी आपका इन्वर्टेड है। इन्वर्टेड क्यों है, ट्रीज क्या होते हैं बेटा, ट्रीज कम होते हैं, एलिफेंट्स उसी खाने वाले थोड़े से ज़्यादा होते हैं, और एलिमेंट्स के ऊपर पैरासाइट्स मल्टीपल होते हैं, तो यहाँ पर आपका पैरासाइट वाला इन्वर्टेड आने वाला है। पिरामिड ऑफ एनर्जी जो होता है वो आपका ऑलवेज अपराइट होता है। Pyramid of energy is always upright, it can never be, it can't be inverted as energy is always lost as a heat. Energy किस फॉर्म में लूज होती है, एज ए हीट बेटा, एज ए हीट फॉर्म में आपकी लूज होती है। From transfer from one trophic level to the another या तो लेस, इसका ही रूल है बेटा, इसका ही नाम है 10% लॉ। जैसे कि हमने अभी देखा था कि जैसे ही आपकी एनर्जी आगे बढ़ेगी, जैसे ही आप नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल तक जाओगे तो वैसी आपकी एनर्जी बस 10% ही मूव करने वाली है। तो सेम थिंग यहाँ पर भी आपकी होने वाली है। एलिमेंटला कौन खाता, एलिमेंट को खाएगा कोई नहीं, एलिमेंट का आपका पैरासाइट्स हो जाएगा, ठीक है। जब एलिमेंट होता है बेटा उसके ऊपर पैरासाइट्स तो ग्रो कर सकते हैं ना। नेक्स्ट चीज देखना, लिमिटेशंस ऑफ पिरामिड्स बेटा, NCERT की चीज़ है, ये NCERT, NCERT में है, PYQs में अभी तक बहुत बार पूछा है मेरे दोस्तों। यस, एक चीज़ देखना, does not allow one species to be on more than one trophic level. एक चीज़ देखना, एक नीचे वाली ट्रॉपिक लेवल है, उसके ऊपर आपकी ट्रॉपिक लेवल्स बढ़ती जा रही है, उसके ऊपर क्या आपकी ट्रॉपिक लेवल्स बढ़ती जा रही है, तो एक स्पेसीज आपके मल्टीपल ट्रॉपिक्स के बीच में नहीं आ सकता। हो सकता है कि एक चीज़ देखना, हम क्या है बेटा, हम एक चीज़ देखना, हमारे ह्यूमंस की तरफ देखना, हम प्लांट्स को भी खाते हैं एज वेल एज हम, हम बेटा मीट को भी खाते हैं, तो हमारे ट्रॉपिक लेवल मल्टीपल आनी चाहिए थी ना, मल्टीपल ट्रॉपिक लेवल। प्लांट को खाते थे मैं इस वक्त में आते थे, मीट को खाते तब यहाँ पर आनी चाहिए थी, बट ऐसा नहीं होता है। हम एक सिंपल फूड चेन को एज्यूम करते हैं, but simple food chain exist नहीं करती है, doesn't allowed for the food web बेटा, हमारे यहाँ पर फूड वेब होती नहीं है, ठीक है।
अथर्वा मैंने क्वेश्चन देखा नहीं बट मैं देख के बता दूंगा। But zooplanktons is less than fishes ना, यस, नहीं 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 नहीं, वैरी करेगा बेटा, वैरी करेगा। श्वेता कहने देखो ना, देखो ना, फाइटोप्लांटन आपके कम होते हैं, जू प्लांटन ज़्यादा होते हैं, फिशेस कम हो जाएगी। यस, फिशेस कम हो जाएगी। यस बेटा, श्वेता आपने थोड़ा सा उल्टा बता दिया बेटा। सेप्रोफाइट जो होते हैं decomposers not given a place in them बेटा। आपका जो पिरामिड होता है उसके बीच में हमने डिकम्पोजर्स के लिए जगह नहीं दी थी, हमने उसका नंबर्स काउंट नहीं कर सकते, अब उनका बायोमास काउंट नहीं कर सके आज तक, अभी तक। Yes, is it clear? Yes भैया क्लियर है। अभी हम देखेंगे ecological succession. What is the ecological succession? What is ecological succession? कुछ पता है, कुछ आइडिया है? ऑब्वियसली होगी मेरे दोस्त। क्यों? क्योंकि it is a gradual predictable change. एक चीज़ देखना है यहाँ पर आपको एनटीए अनप्रेडिक्टेबल बता देगा। एनटीए जब क्वेश्चन पूछेगा ना, ये क्या कर देगा रितु, यहाँ पर क्या कर देगा श्वेता, अनप्रेडिक्टेबल कर देगा। अनप्रेडिक्टेबल नहीं है। Ecological succession is a predictable change in a species of an area. In a species बेटा, स्पेसीज के बीच में होता है, वहाँ पर के लाइफ फॉर्म्स के बीच में होता है। इसके बीच में, लाइफ फॉर्म के बीच में आपका होता है। बहुत बढ़िया। तो सीर मतलब क्या होता है? सीरे मतलब क्या होता है बेटा? ये आपका सीरम वाला सीरे नहीं होता है जो आप लगाते हो, दिस इज नॉट सीरे बेटा, वो सीरे अलग, ये सीरे अलग, ठीक है। तो sequence of communities that successively change in an area बेटा, एक एरिया था, ठीक है, एक एरिया था जहां पर स्टार्टिंग में आपका एक्स आया, फिर बाद में वाई आया, फिर बाद में जेड आया। तो जो आपका चेंज होने जा रहा है उसे हम कह सकते हैं बेटा सीरे, आपका ये सीरे होने वाला है। तो succession happens where no living things are previously there. Succession कहाँ पर होता है? जहां पर पहले कोई नहीं होता है, ठीक है। Please note down this thing. हो मेरी पूरी एनर्जी ड्रेन आउट हो चुकी है यार, I don't know the reason but मेरी ऑलमोस्ट पूरी एनर्जी ड्रेन आउट हो चुकी है। हम पूरा ecology कवर करने के बाद ही सांस लेंगे मेरे दोस्तों। यस, अच्छा मैं दो अपने ग्रंथ पर तो ओके, एक चीज़ देखना, एक सबसे खास चीज़ देखना, सक्सेशन दो टाइप का होता है, प्राइमरी सेकेंडरी। दोनों भी जगह पर प्रीवियसली कुछ भी नहीं होता है। यस, प्रीवियसली कुछ भी नहीं होता है, उसे हम कहते हैं मेरे दोस्तों सक्सेशन। सक्सेशन ऐसी जगह पर होता है जहां पर पहले से कुछ भी प्रेजेंट नहीं था, वैसी जगह पर सक्सेशन होगा। जहां पर पहले से सब कुछ प्रेजेंट था वैसी जगह पर आपका सक्सेशन प्रेजेंट नहीं होता है। इस चीज़ को अच्छे से याद कर लेना। ओके, अभी हम बैक ऑन द टॉपिक आएंगे मेरे दोस्तों। प्राइमरी सक्सेशन को देख लेना। Primary succession in an area there was no organism has ever existed. मतलब क्या है, कुछ ऐसा एरिया है, ऐसे एरिया में आज तक इससे पहले कोई भी चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती थी, आज से पहले कोई भी चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती थी। तो जैसे कि न्यूली कूल्ड लावा, पहले वहाँ पर कोई नहीं हुआ करता था ना। बेयर रॉक बेटा, जहाँ से आपके, एक्सक्यूज मी, जहाँ से आपके लाइकेंस जो थे मेरे दोस्तों, लाइकेंस ने उनके ऊपर सबसे पहले सक्सेशन स्टार्ट किया था, लाइकेंस वगैरह मॉसेस। और न्यूली मेड पॉन्ड, अगर आपने एक नया पॉन्ड बनाया है तो वहाँ पर भी सबसे पहले जो सक्सेशन होगा वो प्राइमरी सक्सेशन आपका होने वाला है। अभी हम देखेंगे सेकेंडरी सक्सेशन।
Secondary succession in an area which lost all the living organisms somehow is that is all living communities were destroyed. Example, abandoned farms, burnt forest lands and that were the flooded. बेटा एक चीज देखना, एक गांव था जहां पर फ्लड आ गया, जितने भी ऑर्गेनिजम्स थे वो मर गए बेटा। क्या हो गया, ऑर्गेनिजम्स थे मर गए। तो एक चीज़ हो जाएगी, वहाँ पर जो भी आपका कम्युनिटी हुआ करता था, जो भी पॉपुलेशन हुआ करती थी, जो भी आपका स्पेसीज हुआ करता था, वो तो भी वहाँ से चला गया ना बेटा, वो तो मर गया। बट सेकंड चीज़ जो होता है मेरे दोस्तों, क्या होता है, ये जो आपका इकोलॉजिकल सक्सेशन होता है मेरे दोस्तों, वो सेकेंडरी थोड़ा सा फास्टर होता है। रीज़न क्या होता है, क्योंकि इसके बीच में पहले से सॉइल प्रेजेंट होती है। प्राइमरी सक्सेशन स्लो होता है, सेकेंडरी सक्सेशन फास्ट होता है। The only reason is the soil. Soil is already present in your secondary succession. Please note down statement. Soil is required for the succession. Since some soil is there in the areas of the secondary succession, it is faster than the primary succession. तो आपका जो प्राइमरी सक्सेशन होता है वो थोड़ा सा रिलेटिवली स्लो होता है, कम होता है। हम इस टॉपिक को बहुत जल्दी कवर करने वाले हैं in next ten to fifteen minutes. Next ten to fifteen minutes हमारे टॉपिक कवर हो जाएगा। Succession of plants, hydrangeas hydric to mesic जाता है बेटा, जीराज जीरिक टू मेजिक जाता है। मतलब जो भी सक्सेशन होगा वो ultimately all succession leads to the same climax community जो कि आपकी मैजिक होती है। इस चीज को कभी भी भूलना नहीं। जो भी सक्सेशन होगा, चाहे प्राइमरी सक्सेशन हो चाहे सेकेंडरी सक्सेशन हो, वो सक्सेशन आपके मैजिक कंडीशन के पास ही जाने वाला है। वो सक्सेशन आपका मैजिक ही मतलब मिडल वाला ही होने वाला है, मिडल वाला ही होने वाला है, ठीक है। अब एक चीज देखना, what is the meaning of pioneer species, जो हमने देखा था प्राइमरी सक्सेशन के बीच में आपकी पायनियर स्पेसीज आती है। किसके बीच में? प्राइमरी सक्सेशन के बीच में। उस एरिया को फाइटोप्लैंक्टन के बीच में हमने देखा था ना, फाइटोप्लैंक्टन मतलब अब क्या हो जाएगी, अलगी आ जाएगा, ठीक है, या तो वहाँ पर जो फोटोसिंथेसिस करने वाले वो हो जाएगा, ठीक है। स्पिरुलिना थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा अलग हो जाएगा, स्टिल ले सकते हो, कोई बात नहीं, ले लो, ठीक है, ठीक है। आपका जो पायनियर स्पीसीज होता है वो आपका इन्वेड करता है बेयर एरियाज को, मतलब क्या, जहां पर पहले कुछ भी नहीं हुआ करता था वहां पर इन्वेड करेगा, वहां पर इन्वेड करेगा। पायनियर स्पीसीज लाइकेंस हुआ करती थी, जो कि आपकी नए जो एरिया थी ना, नए एरिया पर आके एक नया new forms, new life form बना देती थी बेटा। Very small plants like example जैसे कि आपका ब्रायोफाइट्स था, लाइक योर मॉसेस वगैरह, वो भी आपकी पायनियर स्पीसीज है। तो पायनियर स्पीसीज मतलब क्या, जहां पर पहले कोई नहीं रहता था बट ये पहले आ गई और जिसकी वजह से लाइफ स्टार्ट हो गई बेटा, उसे आप पायनियर स्पीसीज कह सकते हैं। प्राइमरी सक्सेशन वाटर के अंदर कैसे होता है, जल्दी से देख लेना। Pioneer species, just imagine, just imagine क्या है बेटा, मैं एक बहुत बड़ा आदमी हूँ एंड मैंने एक बहुत बड़ा पॉन्ड ओपन कर दिया, बट पॉन्ड ओपन करके वैसे ही रख दिया, तो वहाँ पर स्पेसीज की ग्रोथ कैसी होगी हम अभी कवर करने वाले हैं। क्या होगा बेटा, पायनियर स्पेसीज वहाँ पर फाइटोप्लैंक्टन होती है, फाइटोप्लैंक्टन ग्रो करेगी जो कि यहाँ पर प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होती है।
ठीक है, वो क्या करेगी, ऑब्वियसली चीज़ है वो क्या आपका फोटोसिंथेसिस करेगी। फ्री फ्लोटिंग एंजियोस्पर्म्स बनेंगे, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, NCERT का कंटेंट बेटा, NCERT की चीज़ है, 100% क्वेश्चन पूछा जाएगा। फ्री फ्लोटिंग एंजियोस्पर्म बनेगा फ्लावरिंग वाले, ठीक है, फ्लावरिंग वाले। रूटेड हाइड्रोफाइट्स बनेंगे, हाइड्रोफाइट्स मतलब आपके, अ, वाटर के अंदर ग्रो करने वाले बेटा। उसके बाद स्टेजेस बनेंगे, ग्रासेस बनेंगे, और उसके बाद फाइनली ट्रीज बन जाएंगे, और यहाँ पर आपका यूट्रोफिकेशन हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आपका यूट्रोफिकेशन वगैरह हो जाएगा। तो इस डायरेक्शन में मेरे दोस्तों आपके पायोनियर स्पेसीज के थ्रू आपके फाइनली ट्रीज बनते हैं, और वहाँ पर फिर बाद में आपका लैंड एरिया बन जाएगा। क्या बन जाएगा आपका लैंड बन जाएगा, सरफेस एरिया फिर से बन जाएगा। आपको एक डायग्राम देखने के लिए कहा है, पेज नंबर 252 ओपन करो जल्दी से, पेज नंबर 252 जल्दी से जल्दी। यस यस, बहुत मल्टीपल टाइम्स आपके NCERT के अंदर पूछा गया है बेटा, मल्टीपल टाइम्स बहुत बार पूछा गया है। अगर याद नहीं करते हो then it is your loss. Phytoplankton, submerge plant, उसके बाद आपका आ जाएगा submerge free floating plant, reed swamp, marsh meadow, scrub और उसके बाद फॉरेस्ट। अगर ये डायग्राम आपने याद नहीं की मेरे दोस्तों तो आपके 5 मार्क्स लूज हो जाएंगे। ये डायग्राम देखो, देखो ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, कर रहे हो ना याद? करोगे? चलो वादा करो मेरे से, आज की आज ही इस डायग्राम को याद करोगे, वादा करो। वादा करते हो, है ताकत वादा करने की? वादा किया तो निभाना पड़ेगा भैया, निभाना पड़ेगा, क्योंकि अगर वादा तोड़ोगे ना तो उसके अंदर लॉस हो जाता है। चलो वादा करो मेरे साथ कि आज ही इस डायग्राम को याद करेंगे भैया, आज के दिन कुछ भी हो जाए। इसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए। अभी हम पढ़ेंगे बेटा न्यूट्रिएंट साइक्लिंग। हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि सबसे एंडिंग में न्यूट्रिएंट साइक्लिंग पढ़नी है। इसे हम कहते हैं बायोजियोकेमिकल साइक्लिंग। क्यों बायोजियोकेमिकल साइक्लिंग कहते हैं? यस यस, रितु ने कर दिया, सुशील ने कर दिया, स्वामी ने कर दिया, बहुत बढ़िया। आपने प्रॉमिस किया, मैं जानता हूँ आज आप कुछ भी हो के सोने से पहले इस टॉपिक को, इस डायग्राम को कवर करके ही रहोगे। दो टाइप की होती है बेटा, यस प्रतीक, दो टाइप की होती है आपकी न्यूट्रिएंट साइक्लिंग। एक तो गैसियस फॉर्म में होती है, वेरी गुड निश्चय, दूसरी सेडिमेंट्री होती है। गैसेस मतलब क्या आपका, यस तेजू, गैसेस मतलब क्या आपकी हवा वगैरह, ये जो आप गैस लेते हो like carbon dioxide, oxygen, nitrogen, these are the gases, that's gases nutrient cycling. And second is the sedimentary, जो कि गैसेस में नहीं हो सकती, या तो हो भी सकती है, जैसे कि सल्फर और आपका फॉस्फोरस। यह क्या होता है बेटा, आपके सॉलिड फॉर्म के अंदर भी होता है। यश श्वेता, क्या होता है, सॉलिड फॉर्म के अंदर होता है। तो कार्बन साइकिल जो होती है मेरे दोस्तों, अच्छे से देखना, हम कार्बन साइकिल को कवर करेंगे। Over 49% of your dry weight of the organism is covered by the carbon, carbon बेटा। हमारे अंदर 49% जो ड्राई वेट है, dry weight, we are not talking about wet weight बेटा। हमारे बीच में जब भी हम हमारे टिश्यूज को वेट ड्राई करेंगे बेटा, जब भी उसे जलाएंगे, देन 49% जो आपका बढ़ जाता है कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर लॉस होने के बाद या तो रह जाने के बाद, ठीक है, वो आपका 49% ऑर्गेनिज्म का कार्बन होता है। 71% कार्बन जो बेटा आपके ओशन के अंदर डिजॉल्व फॉर्म में है।
क्या है, डिजॉल्व फॉर्म में है। एंड 1% ऑफ कार्बन बेटा आपके एटमॉस्फेयर में 0.003% आपका हो सकता है, ठीक है, ये आपका आ जाएगा। और ये जो होने वाला मेरे दोस्तों, इसका ही यूज़ आपके प्लांट्स करते हैं फोटोसिंथेसिस के लिए। ओके, वेरी गुड। अभी हम देखेंगे फॉस्फोरस साइकिल। फॉस्फोरस साइकिल जो होती है, फिगर देखने के लिए कहा है पेज नंबर 255। पेज नंबर 255 पर आपके पास एक डायग्राम है बेटा, उससे आप जाके देख सकते हो। यस है 14.7 की ये वाली डायग्राम, ये वाली डायग्राम ऊपर वाली, ठीक है। तो उसके अंदर क्या है, unlike carbon cycle there is no gases phase in the phosphorus cycle बेटा। फॉस्फोरस के अंदर कोई आपका गैसेस फेज नहीं होता है, कोई गैसेस स्टेज नहीं होती है। तो एक्सचेंज जो होता है ऑर्गेनिज्म और एनवायरनमेंट के बीच में, और रेस्पिरेटरी रिलीज जो होता है फॉस्फोरस का, वो आपका ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होता है। फॉस्फोरस को हम रेस्पायर नहीं करते। फॉस्फोरस की साइकिल आपकी एक चीज़ देखना, इसे याद करना, इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं, निश्चय ने कहा है तो श्योर शॉर्ट क्वेश्चन आएगा। इसकी जो आपका एक्सचेंज होता है वो सेडिमेंट्री हो जाएगा। इकोसिस्टम सर्विसेज, इकोसिस्टम सर्विसेज किसने किया था? रॉबर्ट कोस्टैंजा ने किया था। उन्होंने एस्टिमेट किया कि जो हमें इकोसिस्टम की सर्विसेज मिल रही है, like pollination, like your soil formation, like your food, shelter, material, सब कुछ, उसकी वैल्यू 33 ट्रिलियन डॉलर होने वाली है। प्राइस ने लगाया था नेचर्स लाइफ सपोर्ट सर्विसेज के ऊपर। So global gross national product जो है जीएनपी, वो बहुत कम है, that is the eighteen, eighteen trillion dollar है बेटा। मतलब अब अगर हम सब कुछ लगा भी दें फिर भी हम इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते। दो क्वेश्चन तो आएंगे अथर्वा, तो आठ तो आठ से लेकर 10 मार्क्स, ठीक है। सॉइल जो होता है 50% इकोसिस्टम सर्विस लेता है, इसका इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा होता है, इसका इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। Climate regulation habitat for wild life जो होता है 6% ईच ऑफ इकोसिस्टम सर्विस आता है। कुछ आउट ऑफ सिलेबस पॉइंट है जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए, like this is the, this question has been asked in the A I P M T 2008, A I P M T 2008, 2008, देखो कितने क्वेश्चन पूछे गए थे। चलो इस क्वेश्चन को एक्स्ट्रा थोड़ा सा कवर करते हैं। This are the out of NCERT और the common out of syllabus point. Removal of top carnivorous from an area will result in an increased number of primary as well as the secondary consumers and the decreased vegetation. इस चीज़ को अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। Okay, the length of the food chains is limited to the 3 to 4 trophic levels due to the energy loss. Energy loss होती रहती है, ठीक है। इसकी वजह से जो आपका एनर्जी लॉस होने की वजह से फूड चेंज, चेंज होता है बेटा, फूड चेन होता है वो 3 से लेकर 4 ट्रॉपिक का लिमिटेड होता है बेटा, उससे बढ़िया लेवल आपकी नहीं हो सकती, या तो नॉर्मली नहीं होती है। ग्रास, अ, शिप खाएगा बेटा, या तो कैटल खाएगा, उसके बाद उसे लायन खाएगा, लायन का डिकम्पोजिशन हो जाएगा तो उसे ईगल खाएगा। 4 लेवल की थी, 3 से लेकर 4 लेवल की हो जाएगी। फूड चेन कम हो सकती है, फूड वेब बड़ी हो सकती है बेटा, फूड वेब बड़ी हो सकती है, इस चीज़ को याद करना। Quercus species are dominant in the temperate deciduous forest, out of NCERT है। ओके, एक चीज़ देखना, हाइड्रोसिरस सीक्वेंस जो होता है बेटा, Volvox, Hydrilla, Vallisneria, Pistia, Cyperus, out of NCERT नहीं पूछा जाएगा। Fish and the sparrows occupy more than 1 trophic level in their ecosystem, important है।
इंपॉर्टेंट है, out of NCERT but important है। दो चैप्टर हमने कवर कर लिया है। Fish and the sparrows occupy more than one trophic level in their ecosystems. Most animals that live in the deep sea are the detritivores. Please इसे हाईलाइट कर लो। जैसे कि आपका रेड एल्गी बेटा, रेड एल्गी रहता है बट डेट्रीवोरस का हमें कोई रिलेशन नहीं निकालना है। Ecology term was given by the Haeckel, Haeckel चचा। Cropland ecosystem least genetic diversity, एक चीज़ देखना, क्रॉपलैंड है बेटा, ठीक है, क्रॉपलैंड हमें देखना है, एक चीज़ देखना अच्छे तरीके से। ये मेरा खेत है बेटा, वन एकड़ खेत है, वन एकड़ खेत है, इसके अंदर मैंने जवार लगा दिया, तो इसके अंदर जेनेटिक डाइवर्सिटी कम होती है, स्पेसीज जेनेटिक डाइवर्सिटी इसके बीच में कम होती है, ठीक है। ओके, इकोसिस्टम भी हमने कवर कर लिया है। वेरी गुड रितु, आप और एक चीज़ में आगे बढ़ गए। Chemosynthetic bacteria primary producers of deep sea thermal vents. Okay, हमने और एक टॉपिक कवर कर लिया है। अभी देखो biodiversity and the conservation. Are you ready for this amazing topic? Are you ready for this amazing topic? तैयार हो? We have covered two topics बेटा। आप, आप जो ताकत दिखा रहे हो ना, आप जो सपोर्ट दिखा रहे हो, इस ताकत की वजह से, इस सपोर्ट की वजह से आज हम साथ में हैं बेटा, हम करके दिखाएंगे। आ, एक दिन आएगा जब आप neet दो क्या आओगे, दे के आओगे, अपनी आंसर की चेक करोगे और सच में आप neet को क्रैक करते होंगे बेटा। उस समय याद करना कि आपने क्या क्या किया था, क्या क्या चीज़ें की थी मेरे दोस्तों। तब तक रुकना नहीं है, तब तक रुकना नहीं है जब तक हम आंसर की को तैयार करके ना बोल दें कि यस मैंने करके दिखाया, तब तक रुकना नहीं है। बट अभी फिलहाल सिक्सटी सेकेंड्स का एक छोटा ब्रेक मुझे और एक चाहिए, because ज़्यादा पानी पीने की वजह से एक और छोटा थर्टी सेकेंड्स का वाटर ब्रेक मैं वॉशरूम ब्रेक में रिजर्व करता हूँ, डिजर्व करता हूँ। तब तक आप इसे पढ़ लो, मैं आके जाता हूँ, जाके आता हूँ, तब तक इसे पढ़ लो, मैं आऊँगा, बस बस थर्टी सेकेंड्स प्लीज़।
और एक गुड न्यूज़ है मेरे दोस्तों, हेलो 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 हेलो, और एक गुड न्यूज़ है मेरे पास। हमारा जो फोर्थ टॉपिक है ना, that is the last topic, वो बहुत छोटा है, उसके अंदर ज़्यादा टेंशन वाली चीज़ें नहीं है। बहुत छोटा टॉपिक है फोर्थ वाला, फोर्थ टॉपिक वाला, तो टेंशन मत लो, जल्दी कवर हो जाएगा। फोर्थ टॉपिक थोड़ा सा कम है, स्टार्ट करेंगे। हाँ, सांस ले लो थोड़ा सा, मुझे एक, एक बार थोड़ा सा एक मिनट सांस लेने दो। आप करते हो क्या ऐसा रिलैक्सेशन? ओके चलो मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ, चलेगा। Biodiversity term was given by the Edward Wilson चचा। क्वेश्चन पूछा जाता है बेटा, हेकेल चचा इकोसिस्टम, हेकेल चचा ecosystem. The biodiversity term was given by the Edward Wilson चचा, द NCERT content. Biodiversity hotspots Mayers ने किए थे बेटा, इन्हें डिस्कवर किया था हमारे मेयर्स चचा ने। Commonly asked stats, that are the commonly asked questions. Most variety of India, अगर आपसे पूछा जाएगा मेरे दोस्तों कि इंडिया में किसकी ज़्यादा वैरायटी है, तो अगर वहाँ पर राइस दिया होगा तो राइस को ऑप्शन चूज करना है, अगर राइस नहीं दिया है तो मैंगो करना है। जस्ट इमेजिन आपको एक क्वेश्चन पूछा गया है कि इंडिया में, ओके यस यस निश्चय, आज निश्चय करके ही रहेंगे। एक चीज़ देखना, अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इंडिया के अंदर स्पेसीज डाइवर्सिटी किसकी ज़्यादा है, अगर राइस ऑप्शन दिया है तो राइस को टिक कर लेना, राइस को किया है तो राइस को कर लेना, अगर राइस नहीं दिया है देन मैंगो करना, देन मैंगो करना। मैंगो की वन थाउजेंड है, राइस की फिफ्टी थाउजेंड है। राइस के स्ट्रेंथ से आपकी मैंगो की वैरायटी है, राइस के स्ट्रेंथ से मैंगो की वैरायटी है। स्टिल राइस ऑप्शन तो राइस, नहीं तो मैंगो करना है आपको। According to the Indian International Union of the Conservation of the Nature, total number of plant and animal species कितनी है बेटा? One point one point five million है, one point five to one point seven million आ जाएगी। कितनी डिस्कवर होनी बाकी है आपको पता है, सेवन मिलियन आपने किया था। रॉबर्ट मरे ने स्पेसीज डाइवर्सिटी सेवन मिलियन कहा है मेरे दोस्तों, मतलब बाकी की आपकी सभी चीजें अभी तक डिस्कवर होना बाकी है। रॉबर्ट मे ने सेवन मिलियन कहा था species diversity. Yes very good. India के पास हमारे दोस्तों two point four percent of world's area, जो सरफेस एरिया, तो जो कि हमारा लैंड का एरिया होता है मेरे दोस्तों, क्या है निश्चय वो कितना है मेरे दोस्तों, टू पॉइंट फोर है। बट हमारे यहाँ पर जितनी स्पेसीज की डाइवर्सिटी है वो मेरे दोस्तों एट पॉइंट वन परसेंट है। हमारे यहाँ पर ट्रॉपिक है बेटा, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट आप कह सकते हो, हमारे यहाँ पर हिमालयाज है, हमारे यहाँ पर गुजरात है, हमारे यहाँ पर डेजर्ट है, हमारे पर बहुत चीजें हैं। तो स्पेसीज की डाइवर्सिटी हमारे यहाँ पर मल्टीपल टाइम्स, फोर टाइम्स ज्यादा है मेरे दोस्तों, फोर टाइम्स ज्यादा है। तो India is one of the greatest और the highest diversity region, you can say. We are one of the twelve most diverse countries. कुछ ऐसी कंट्रीज है हमारी, हम बारह कंट्रीज में आते हैं मेरे दोस्तों जहां पर डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। तो इंडिया के अंदर हमें प्राउड होना चाहिए मेरे दोस्तों, ये ज्यादा है। बट पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से जो, हम्म, कंपनीज वगैरह बन रही है उसकी वजह से ये डाइवर्सिटी कम होती जा रही है। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम इस चीज़ को और भी ज़्यादा आगे लेके जाएंगे, ठीक है। Seventy percent of all species are animals and the plants.
सेवेंटी परसेंट जो स्पेसीज है बेटा आपकी स्पेसीज एनिमल्स है और प्लांट्स आपका ट्वेंटी टू परसेंट इसके अंदर आती है। Seventy percent animals and the plants आपके ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी टू परसेंट आते हैं। एक चीज़ आपको अच्छे से याद करनी है। मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी जो इंडिया के अंदर है बेटा वो वेस्टर्न घाट्स के अंदर है और ईस्टर्न हिमालयाज के अंदर है। वेस्टर्न घाट्स कहाँ पर आता है? महाराष्ट्र और कर्नाटका में। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि मैं खुद से, मैं खुद से वेस्टर्न घाट्स के अंदर रहता हूँ। मेरा कॉलेज भी एक वेस्टर्न घाट्स की रीजन में आता है मेरे दोस्तों। तो that is a very important thing कि हमारा जो वेस्टर्न घाट होता है, ईस्टर्न घाट है, वहाँ पर मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी है। लार्जेस्ट टैक्सॉन जो है एनिमल्स के बीच में आपका इंसेक्ट का है। फाइलम भी यही है बेटा, टैक्सॉन भी, टैक्सोनॉमी के अंदर भी यही होने वाला है, ठीक है। Yes, is it clear? Largest taxon in the animals is the insect. मतलब जब भी आपको एक डायग्राम पूछेगा, ठीक है, एक डायग्राम है एनसीईआरटी की, ठीक है, इसके अंदर पूछा है कि लार्जेस्ट किसका है, तो लार्जेस्ट आपके इंसेक्ट का है, अगर आप एनिमल्स की बात कर रहे हो। Yes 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 yes, निश्चय। Largest taxon among the plants है, अगर आपको प्लांट्स का पूछा है मेरे दोस्तों, ठीक है, तो उसके अंदर फंजाई करना। भैया फंजाई तो एक प्लांट नहीं है बेटा, फंगाई तो एक प्लांट नहीं है, स्टिल उसके ग्रुप के अंदर दिया है तो है बेटा algae, lichens, ferns, gymnosperms, angiosperms के बीच में आपका लार्जेस्ट बेटा फंजाई है और लार्जेस्ट एनिमल्स के बीच में इंसेक्ट्स है। इस चीज को कभी भूलना नहीं। नहीं नहीं तेजू, बिल्कुल नहीं बेटा, पश्चिम महाराष्ट्र आता है, कोल्हापुर के आगे वाला पार्ट, ठीक है। तो एक चीज देखना, दी सर्कुलर ग्राफ्स जो कि आपके एनसीईआरटी के अंदर दिए हैं, पेज नंबर 260, सभी लोग जल्दी से, सभी लोग जल्दी से 260 पेज नंबर ओपन कर देना। 260 पेज नंबर ओपन कर लो जल्दी सभी लोग। तीन डायग्राम्स दी, invertebrates, vertebrates and the plants, इनको याद करना इंपॉर्टेंट है। Remember them by looking at the chart while reading this points given here. आज ही आज आपको इसका जेरोक्स लगाना या तो खुद से ड्रॉ करके अपने दीवार पर लगाना बेटा, दीवार पर लगा लो, टेबल पर लगा लो, क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। Invertebrates, insects are obviously the most mnemonic. Insect में क्रॉल, मतलब क्या इंसेक्ट ज़्यादा है, मोलुस्का से ज़्यादा है, क्रुस्टेशियन से ज़्यादा है। फिशेस आपके बर्ड से ज़्यादा है मेरे दोस्तों, और रेप्टाइल्स से और आपके मैमल से ज़्यादा है। प्लांट्स, लार्जेस्ट टैक्सॉन प्लांट्स के अंदर फंजा है, these are the, then आपका आता है एंजियोस्पर्म। मतलब क्या, फंजा स्टार्टिंग में लेना है, उसके बाद आपका एंजियोस्पर्म लेना है मेरे दोस्तों, ठीक है। इस चीज़ को कभी भूलना नहीं रहे, इस चीज़ को कभी भूलना नहीं। उसके बाद आता है आपका रोल्फिया ओमितारिया, इसके अंदर केमिकल रेजरपाइन है। कहाँ पर है बेटा? आपके हिमालय के अंदर है, रोल्फिया ओमितारिया रेजरपाइन आता है। एम्फीबियन स्पीसीज डाइवर्सिटी जो है वो वेस्टर्न घाट्स के अंदर ज़्यादा है regarding rather than your eastern Ghats. Amphibian की जो आपकी स्पीसीज की डाइवर्सिटी है मेरे दोस्तों वो आपके वेस्टर्न घाट्स के अंदर ज़्यादा है ईस्टर्न घाट से ज़्यादा, ठीक है। Is it clear? Yes भैया। Maximum species diversity is seen in the tropics. Tropics के अंदर सबसे ज़्यादा ट्रॉपिक्स के अंदर आपकी स्पीसीज की डाइवर्सिटी होती है। From 23.5 degree north to 23.5 degree south, ये क्या आपका लैटिट्यूड्स इन द ट्रॉपिक्स आता है बेटा। ये जो आपके लैटिट्यूड्स होते हैं आपके एक, आप कह सकते हो ग्राफ के ऊपर, ठीक है, इनके थ्रू बेटा आपका जो होता है स्पेसीज डाइवर्सिटी आपके ट्रॉपिक्स के अंदर ज़्यादा होने वाला है मेरे दोस्तों। यस, अभी और थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों। रीजंस क्या है ट्रॉपिक्स के अंदर हमारी स्पेसीज की डाइवर्सिटी ज़्यादा क्यों है? What are the reasons?
ओके ओके सुशील, इसके रीजंस क्या है? क्योंकि ट्रॉपिक्स जो है बेटा आपके रिलेटिवली अनडिस्टर्ब्ड है, उसे कोई डिस्टर्ब नहीं करता है। वहाँ पर जो वेरिएशंस होते हैं, वेरिएशंस लिमिटेड होते हैं, आप कह सकते हो कम होते हैं for millions of the year. Unlike temperate regions और the temperate areas which are subject to the glaciers, glaciers, glaciations, ठीक है। तो आपके जो ट्रॉपिक्स होते हैं वो आपके अनडिस्टर्ब होने वाले हैं। तो this gives time for the species diversification. Species diversification होता है जिसकी वजह से यहाँ पर आपकी स्पेसीज ज़्यादा होती है। So tropics is having more species than your temperate regions और the other regions. That is the reason is undisturbed reason, हमारा अनडिस्टर्बनेशन होने वाला है। Tropics are most predictable, more constant. This promotes नाइके स्पेशलाइजेशन। वहाँ पर जो एनिमल्स रहते हैं उनकी फंक्शनैलिटी जो होती है बेटा वो स्पेसिफिकेशन हो जाती है, ज़्यादा डाइवर्सिटी प्रमोट करती है। तो दैट्स वाई ट्रॉपिक्स के अंदर आपको ज़्यादा डाइवर्सिटी दिखाई देगी मेरे दोस्तों। मोर सन इन ट्रॉपिक्स, ज़्यादा सनराइज आती है, मोर प्रोडक्टिविटी आती है, तो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी भी आपके ट्रॉपिक्स के अंदर ही ज़्यादा होने वाली है। कहाँ पर? ट्रॉपिक्स के अंदर ही आपकी प्राइमरी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा हो जाएगी। अमेजन फॉरेस्ट जो होता है बेटा, अमेजन रेन फॉरेस्ट आपने पढ़ा था, lungs of the forest are the greatest biodiversity on earth. हमारे अर्थ के ऊपर जो ग्रेटेस्ट बायोडाइवर्सिटी है हमारे अमेजन रेन फॉरेस्ट के अंदर है बेटा। Species area relationship was given by Alexander von Humboldt. Alexander von Humboldt चचा। एक चीज़ देखना, स्पेसीज एरिया रिलेशनशिप क्या होता है। जितना ज़्यादा आप स्पेसीज बढ़ाओगे, ठीक है, आपने कुछ अभी एक एकड़ को देखा था, जैसे आप दो एकड़ को देखोगे तो वैसे आपका जैसा एरिया बढ़ जाएगा वैसे ही आपके स्पेसीज बढ़ जाएंगे, बट एक लिमिट पर बढ़ जाएंगे, वहाँ से बढ़ना वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट चचा ने स्पेसीज एरिया रिलेशनशिप दिया था। Humboldt was also in the chapter 16, that is the Arcata and the California. Humboldt State University removing dissolved heavy metals in the biological process. ये हम अगले टॉपिक के अंदर कवर करने वाले हैं। वेरी गुड। आपको एक फिगर देखने के लगा है जो कि आपके 262 पेज नंबर पर है। एक ऐसा ग्राफ है जिसके बीच में आप कुछ ऐसा कुछ दिखाई देने को मिलेगा। This is the species richness. यहाँ पर आपका एरिया आता है, यहाँ पर आपका लॉग लैग स्केल होता है मेरे दोस्तों, ठीक है, लॉग लॉग स्केल होता है। तो इस चीज़ को अच्छे से पढ़ लेना। यहाँ पर आपको रेक्टेंगुलर हाइपरबोला दिखाई देगा और relationship between the species richness and the area is the rectangular hyperbola. देखो जल्दी से पेज नंबर 262, फिगर 15.2, ट्वेल्थ की NCERT. तो इसके अंदर रेक्टेंगुलर हाइपरबोला दिया है। How to remember this formula, कैसे याद करें? स्पेसीज रिचनेस आपका यस है, that is the Y axis. Z जो है बेटा आपका स्लोप है जो कि आपका यम है। एरिया ए आपका एक्स एक्सिस पर है। वाई इंटरसेप्ट जो कि आपका इंटरसेप्ट कर रहा है मेरे दोस्तों आपका क्या है, सी है मेरे दोस्तों, सी दिया है ना वहाँ पर। उसके साथ and the log is taken the straight line relationship, so putting it all together species equals to Z area equals to plus C from Y equals to M X plus the C, मतलब S equals to Z A plus the C, but it is the log, so log X equals to the Z log A plus log C. इस तरीके से आपका रिलेशनशिप निकलता है। कैसे निकला इसका रिलेशनशिप, उसका एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा मेरे दोस्तों। Is it clear?
Species area relationship, very good. इसे अच्छे से याद करो, इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, ठीक है। और एक चीज़ देखना, very large areas like entire continents have very steep slope, इस चीज़ को अच्छे से याद करना। जब भी आप पूरे कॉन्टिनेंट का स्पेसीज एरिया रिलेशनशिप देखोगे, पूरे कॉन्टिनेंट का, पूरे इस जग का, एक पूरे इस बायोस्फीयर का, तो वो आपका एक स्टीप मतलब एक गहरा ऐसा आप देखने को दिखाई देगा, आपको एक स्लोप मिल जाएगा। टिलमैन बेटा, डेविड टिलमैन थे ना, टिलमैन चाचा का नाम क्या था, डेविड था ना, यस। तो टिलमैन चाचा थे बेटा, लॉन्ग टर्म इकोसिस्टम एक्सपेरिमेंट दिया था आउटडोर प्लॉट्स के बीच में, आउटडोर प्लॉट्स थे और लॉन्ग टर्म इकोसिस्टम दिया था। और प्लॉट्स द मोर स्पेसीज जो थे बेटा वो शो करते थे less year to year variation और टोटल बायोमास, मतलब क्या थे वो आपके स्टेबल थे बेटा। कैसे थे, ज़्यादा स्पेसीज रिचनेस जिसके बीच में होता है वो आपके स्टेबल होते हैं, जिसके बीच में आपका स्पेसीज रिचनेस ज़्यादा होता है, स्पेसीज रिचनेस वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं, ठीक है। और उसी के साथ वो less year to year variation दिखाते हैं, लेस। एम आई लाइव दिखाई दे रहा हो क्या? Hello everyone, hello hello hello, welcome back to the session. Hello hello hello, am I live? जल्दी बता दो। अरे मेरे लैपटॉप की चार्जिंग ख़त्म हो गई, मैं दिखाई दे रहा हूँ क्या? जल्दी से जल्दी से। मैं चला गया था क्या बीच में? मैं बीच में चला गया था क्या? Okay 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 okay, wait a second ना, क्या हो गया मेरे दोस्तों कि मेरे लैपटॉप की चार्जिंग ख़त्म हो गई। मुझे याद था कि यार चार्जिंग को लगाना पड़ेगा। क्या हुआ था सर? अरे लैपटॉप की चार्जिंग ख़त्म हो गई, लैपटॉप की चार्जिंग ख़त्म हो गई थी, मुझे याद ही नहीं लैपटॉप को चार्जिंग पर लगाना। जस्ट वेट अ सेकेंड, अभी जस्ट एक मिनट रुकना, बस बस एक मिनट रुकना, मुझे बस एक मिनट देना, हम स्टार्ट करेंगे फिर से एक बार। ओके यार, हाँ अभी ठीक है, अभी ठीक है, अभी दिखाई दे रहा है आपको। ये मेरा जो सभी सेटअप था वो थोड़ा सा हिल गया था, उसी हमने ठीक कर लिया है। चलो आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों, हमें रुकने नहीं वाले हैं। आज कुछ भी हो जाए, आज चाहे आंधी आए तूफान आए, आज हम नहीं रुकने वाले। रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस जो था आपके पॉल एर्लिच चचा ने दिया था। मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये आपका एक एरोप्लेन होता है मेरे दोस्तों। तो एरोप्लेन के अंदर क्या है मेरे दोस्तों, एरोप्लेन मतलब आपका पूरा बायोस्फीयर एक इकोसिस्टम है। इकोसिस्टम के अंदर क्या है बेटा, आपके जो नट बोल्ट्स लगे हैं रिवेट, उसके अंदर वो सभी इंपॉर्टेंट है बेटा। जितने ज़्यादा निकालोगे उतना ही ज़्यादा आपका एरोप्लेन जो हो जाएगा वो आपका एरोप्लेन अनस्टेबल हो जाएगा, जितने ज़्यादा उसके नट बोल्ट निकाल दोगे। बट अगर मेरे दोस्तों आपने अपने सीट के नट बोल्ट निकाल दिए तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, प्लेन उड़ता जाएगा। बट गलती से अगर आपने विंडोज़ की, अगर अपने विंडो जो थी एरोप्लेन की, उसके अगर आपने नट बोल्ट निकाल दिए, रिवेट निकाल दिए, तो वहाँ पर आपकी गलती हो जाएगी। गलती हो जाएगी मतलब आपका प्लेन क्रैश हो जाएगा। मतलब उनका कहना था मेरे दोस्तों इनका कहना अच्छे से देखना कि क्या हो जाएगा। सबसे खास वाली चीज़, मैं बहुत खास चीज़ बताता हूँ कि जो कि आपकी एकदम की स्पेसीज होती है, की स्पेसीज होती है, अगर उनको आपने मार दिया, निकाल दिया, अगर वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी तो आपकी इकोसिस्टम पूरी गड़बड़ा जाने वाली है। अब एक चीज़ देखना, रेड लिस्ट, रेड लिस्ट किसने बनाया था? Red list international union of the conservation of nature ने रेड लिस्ट बनाया था। तो उनके अकॉर्डिंग मेरे दोस्तों यहाँ पर एक्सटिंक्शन ऑफ 784 स्पेसीज हुआ है आपके लास्ट हाफ सेंचुरी के अंदर, मतलब क्या लास्ट 50 ईयर्स के बीच में मेरे दोस्तों, लास्ट 50 ईयर्स के बीच में आपका 784 स्पेसीज एक्सटिंक्ट हो चुका है, जिसके बीच में आपकी 338 वर्टिब्रेट्स आती है, 338, 359 इन्वर्टिब्रेट्स आती है, इन्वर्टिब्रेट्स की ज़्यादा हुई है, एंड 87 प्लांट्स की जो स्पेसीज थी वो एक्सटिंक्ट हो चुकी है, मतलब अभी हमें वो कभी नहीं दिख सकती, रिटर्न नहीं आने वाली, ठीक है, एक्सटिंक्ट ही हो चुकी है, यहाँ से निकल गई है। एम्फीबियन जो होते हैं मेरे दोस्तों, एम्फीबियन सबसे ज़्यादा वर्नेबल होते हैं एक्सटिंक्शन के लिए। एम्फीबियंस का जो एक्सटिंक्शन होता है बेटा, एक्सटिंक्शन मतलब ज़्यादा लॉस होना या तो चला ही जाना, वो रेट उनका ज़्यादा होता है। किसका? एम्फीबियंस का आपका थोड़ा सा ज़्यादा होता है। वेरी गुड। अभी थोड़ा सा देखेंगे रिसेंट एक्सटिंक्शंस, अभी के ज़माने में अभी रिसेंटली कौन कौन एक्सटिंक्ट हुआ था मेरे दोस्तों, तो उसके बीच में आते हैं आपके डोडो जो कि आपके मॉरिशियस से बिलोंग करता था, आपका कॉगा जो कि अफ्रीका से था, थैलासिन जो कि आपका ऑस्ट्रेलिया से था, याद करना पड़ेगा, टेलस सीकाउ जो कि आपका रशिया से था, और बाली जवान कैस्पियन, ये थ्री स्पेसीज आपके टाइगर्स की हुआ करती थी बेटा। Causes of biodiversity loss, biodiversity loss होता तो क्यों है, उसे हम कहते हैं बेटा चार रीजन देते हैं, जिसे हम कहते हैं द एविल क्वार्टेट बेटा। तो सबसे पहला रीजन आता है मेरे दोस्तों आपका हैबिटेट लॉस, मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, जिसकी वजह से आपका बायोडाइवर्सिटी लॉस सबसे ज्यादा होता है। पहला क्या होता है? हैबिटेट लॉस। होना सभी लोग जिंदा होना, यस, सेशन को अच्छे से अटेंड करना। अमेज़न रेन फॉरेस्ट के अंदर, जिससे हम लंग्स ऑफ फॉरेस्ट भी कह सकते हैं, या प्लेनेट कहते हैं बेटा, वो आपका 20% ऑक्सीजन बनाता है अर्थ एटमॉस्फेयर के ऊपर। अगर किसी का घर ही उजाड़ दोगे, जस्ट इमेजिन एक स्पेसीज थी जो एक पेड़ पर रहती थी, अगर पेड़ को काट दोगे तो कैसे रह पाएगी? नहीं रह पाएगी। हैबिटेट लॉस हुआ, फ्रैगमेंटेशन हुआ, फ्रैगमेंट्स उनका कर दोगे तो जिंदा नहीं रह पाएंगे, मर जाएंगे मेरे दोस्तों। ओवर एक्सप्लॉयटेशन, ज़्यादा अगर उनको एक्सप्लॉइट करोगे, ज़्यादा यूज़ करोगे, ज़्यादा उनका बेनिफिट उठाओगे, तो उसके बाद भी वो मेरे दोस्तों एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। Like Steller sea cow, Steller sea cow इसके बीच में आने वाला है। Passenger pigeon were due to the over exploitation. तो अगर आपको एनटीए कल जाके पूछेगा कि ओवर एक्सप्लॉयटेशन की वजह से कौन सी स्पेसीज एक्सटिंक्ट हुई थी, तो उसका आंसर आपको क्या करना है, Steller sea cow as well as the passenger pigeon करना है बेटा, ठीक है। एलियन स्पेसीज इन्वेजन कौन था बेटा? Alien species invasion, Nile perch invasive species बेटा, introduced in the Lake Victoria in the East Africa lead to the extinction of 200 species of cichlid fish. इसे अच्छे से याद करना। नाइल पर्च आपका इन्वेजिव स्पेसीज था, इंट्रोड्यूस किया लेक विक्टोरिया के अंदर, ईस्ट अफ्रीका के अंदर, और आपके एक्सटिंक्ट हो गए 200 species of your cichlid fish बेटा। इस चीज़ को कभी भूलना नहीं, इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आपका होने वाला है। देन द इंपॉर्टेंट थिंग आपके सामने आती है invasive weed species, carrot grass, parthenium.
हमने जब वीट इंपोर्ट किया था, ठीक है, तो उस वीट के इम्पोर्टेशन के साथ ये आ गई थी, जो वीट हमने मंगाया था उसके साथ ही आ गई थी मेरे दोस्तों हमारे यहाँ पर, और बहुत ज़्यादा फैल गई। लेंटाना कैमरा, ठीक है, वाटर हाइसिंथ आपका इकोर्निया हो जाएगा, जिसे हमने टेरर ऑफ बंगाल करते थे, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा फिशेस वगैरह की डेथ हो गई थी और यूट्रोफिकेशन हो गया। तो water hyacinth is a invasive weed, आप कह सकते हो बाहर से आई थी, एंड जिसका जो फिनोमिनल रेट है ग्रोथ करने का वो बहुत ही ज़्यादा है मेरे दोस्तों। African catfish Clarias gariepinus is threat to the indigenous catfishes बेटा, इसका थ्रेट क्या है बेटा, इंडिजिनस कैटफिशेस के लिए होने वाला है। अभी हम देखेंगे को एक्सटिंक्शन, मतलब हम साथ साथ डूबेंगे, साथ मरेंगे, मरेंगे जिएंगे तो साथ मरेंगे, मरेंगे तो साथ मरेंगे। आर्ग्यूमेंट्स ऑफ प्रिजर्विंग बायोडाइवर्सिटी, ये मतलब क्या बेटा, को एक्सटिंक्शन के एग्जाम्पल नहीं दिए तो याद करने की कोई जरूरत नहीं है। नैरोली यूटिलिटेरियन बेटा क्या होता है, इकोनॉमिक बेनिफिट्स, ठीक है, इकोनॉमिक बेनिफिट्स मतलब क्या, हमारा नैरोली यूटिलिटेरियन होता है कि हमें इस चीज़ से इकोनॉमिक से क्या क्या मिलता है, फ्रूट्स मिलते हैं, कपड़े मिलते हैं, हमें वूल वगैरह मिलता है, सभी चीज़ें मिलती है, तो हमें क्या करना चाहिए, बायोडाइवर्सिटी को प्रिजर्व करना चाहिए। ब्रॉडली यूटिलिटेरियन, ब्रॉडली ब्रॉड एस्पेक्ट में देखना है बेटा, नैरो एस्पेक्ट में हमने बस अपने आप को देखा, थोड़ा सा भी ब्रॉडली देखना, बहुत जगह पर देखना। आपकी कमेंट्स नहीं आ रही है, थोड़ा सा कमेंट करो मुझे, थोड़ा सा अच्छा लगेगा प्लीज़। यस सुशील, प्रतीक, रितु जो भी है यहाँ पर थोड़ा सा कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है, तो हो जाएगा। इथिकल बेटा, what we owe to the nature, what is their intrinsic value, मतलब हम इस दुनिया पर अकेले नहीं है मेरे दोस्तों, हमारे यहाँ पर क्या है, हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्पेसीज है, हमारे यहाँ पर बाकी के लोग भी हैं, उनका भी हक है ना यहाँ पर, उनका भी एक हक है कि वो भी जिंदा रहे, उनका भी हक है कि वो भी अच्छे से यहाँ पर अच्छे से जिंदा रहे, अच्छे से ज़िंदगी दोहराए। बस हम नहीं किया, हमें किसी भी यूज़ कर लिया, हमें किसी भी प्लांट को तोड़ लिया, हमने कुछ भी कर लिया, हमारे ऊपर नहीं बेटा। ये हम क्या कर सकते हैं, एक इथिकल है, इथिक्स को लगाना पड़ता है। जब हम दूसरे लोगों की केयर करेंगे बेटा, तब भगवान हमारी केयर करेगा, ठीक है, तब हम, हम जिंदा रह पाएंगे। That is the ethical, you can say, ethics के अकॉर्डिंग हमें चलना चाहिए। In situ conservation, in situ conservation के बीच में क्या आता है, bio reserve, national parks and the sanctuaries. What is the meaning of in situ? On site बेटा, ठीक है। एक चीज़ देखना मुझे क्या करना है, कॉन्जर्वेशन करना मतलब क्या करना है, स्पेसीज को बचाना है, बचा के रखना है, उन्हें प्रिजर्व करना है। तो मैं दो जगह से कर सकता हूँ बेटा, एक तो उनके जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर ही उन्हें प्रिजर्व करूँगा, या तो उन्हें वहाँ से उठा के मैं किसी रिजर्व में रख के उन्हें ठीक ठाक करूँगा बेटा। तो बायोस्फीयर रिजर्व हो जाएगा, एक आपका ऑन साइट होता है, मतलब आपका in situ conservation, national park हो जाएगा, और उसी के साथ आपके सेंचुरीज होती है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो जाएगी। इंडिया के पास 14 बायोस्फीयर रिजर्व्स है, 90 नेशनल पार्क्स है एंड 448 सेंचुरीज है। ये सभी के सभी इन सीटू कंजर्वेशन के बीच में आते हैं, इन सीटू के बीच में आते हैं। 114 बेटा, wait a second, 14 biosphere reserves, 90 national park के बीच में है और 448 सेंचुरीज इनके बीच में है। Biodiversity hotspots, high species richness, biodiversity hotspot मतलब क्या होता है बेटा, वहाँ पर आपकी स्पेसीज की रिचनेस सबसे ज़्यादा होती है। और सेकंड चीज़ होती है आपकी एंडेमिज्म।
क्या होती है? एंडेमिज्म होती है, मतलब species confined to that region only and जो जगह पर मतलब वहाँ छोड़ के वहाँ पर आपको दूसरी जगह पर नहीं मिलेगी, उसे हम कहते हैं एंडेमिज्म। हमारा और एक चैप्टर कवर होने वाला है। 34 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट आज तक पाए गए हैं नॉर्मन मायर्स के थ्रू। किसने डिस्कवर किया था? नॉर्मन मायर्स के थ्रू पाए गए हैं 34। थ्री हॉटस्पॉट हमारे इंडिया के अंदर है। फर्स्ट आपका वेस्टर्न घाट्स आता है बेटा, जहाँ पर मैं बिलोंग करता हूँ। सेकंड इंडो बर्मान और थर्ड आपका है बेटा हिमालय। ये तीनों ऐसी जगह पर जहाँ पर आपका स्पेसीज रिचनेस ज़्यादा होता है और यहाँ पर आपको एंडेमिज्म दिखाई देगा। एंडेमिज्म मतलब यहाँ पर जो स्पेसीज है नॉर्मली वो नेचुरली दूसरी जगह पर नहीं पाई जाती, confined to only this region बेटा। All biodiversity hotspots cover less than 2% of earth area, but अगर इन्हें हम प्रिजर्व करके रखेंगे, इनका प्रिजर्वेशन करेंगे तो बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ स्पेसीज आपकी रिजर्व हो सकती है। Sacred groves, conserve rare threatened species बेटा। सैक्रेड मतलब क्या होता है बेटा? Conserve rare and the threatened species को हम यहाँ पर कंजर्वेशन कर सकते हैं सैक्रेड ग्रोव्स के अंदर। Khasi and the Jaintia hills in the Meghalaya, example India के बीच में। Aravalli hills Rajasthan, Western Ghat regions like your Maharashtra and the Karnataka, Surguja, Chandra, Bastar areas of the Madhya Pradesh. These are the sacred groves where you can conserve rare as well as the threatened species. Khasi and the Jaintia Hills, Meghalaya, Aravalli Hills, Rajasthan, Western Ghats that is located in the Karnataka and the Maharashtra, and the Surguja, Chandra, Bastar areas that is from the Madhya Pradesh, that is from the Madhya Pradesh. Yes, very good. आगे बढ़ेंगे? यस भैया बढ़ो। अभी हम देखेंगे एक्स सेतु कंजर्वेशन, मतलब क्या ऑफ साइट, मतलब उन्हें हम उनकी नेचुरल जगह से उठा के हम प्रिजर्व करेंगे बाहर बेटा, ठीक है। उनकी नेचुरल जगह से उठा के हम उन्हें, उन्हें बाहर प्रिजर्व करने वाले हैं। जूलॉजिकल पार्क्स, बॉटनिकल गार्डन्स, जहाँ पर आप प्लांट्स को करोगे बेटा, ठीक है, यहाँ पर आप एनिमल्स को करोगे, उन्हें प्रिजर्व, एक प्रिजर्व एनवायरनमेंट प्रोड्यूस करोगे। वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क्स इसके बीच में आती है। क्रायो प्रिजर्वेशन होता है गैमेट्स का वगैरह, जो कि आप माइनस वन नाइन्टी सिक्स डिग्री पर करते हो लिक्विड नाइट्रोजन के बीच में। और सीड बैंक्स बेटा, जहाँ पर आप डिफरेंट जीनोम्स को, अलील्स को प्रिजर्व करके रखते हो। Conservation of biological diversity that was Earth Summit was held in the 1992 in the Rio de Janeiro. The World Summit on the Sustainable Development that was happened in the Johannesburg, South Africa in the year of in the year of 2002. So these are the two important MCQs. ये आपके MCQs है, इससे अच्छे से याद करना, रट डालो। Hello everyone, am I audible ना? मेरी आवाज़ तो आ रही है ना? कोई आपका रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा है। पहले तो बहुत अच्छे से बातें कर रहे थे, अभी क्या हो गया? Common out of syllabus point जो कि प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए, उसे हम अच्छे से पढ़ेंगे। इंटर स्पेसिफिक कॉम्पिटिशन जो होने वाला है मेरे दोस्तों आपका, एंड एक्सेलरेटेड स्पेसीज लॉ जो होता है वो आपको बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स के अंदर दिखाई देगा मेरे दोस्तों। गिर नेशनल पार्क आपकी एसिस्टिक लायन के लिए फेमस है, टाइगर वहाँ पर दिखाई नहीं देता, गिर के बीच में टाइगर नहीं है, बस लायन है।
इंडियन जो आपका राइनोसेरस है बेटा वो नेचुरल इनहेबिटेशन है असम के अंदर। आईयूसीएन जो है international union for the conservation of nature and the natural resources है बेटा, उसका फुल फॉर्म। नेक्स्ट जगह पर आपको कुछ चीज़ें पढ़नी है। Critically endangered species faces extremely high risk of extinction in the immediate future. Critically endangered species मतलब क्या होता है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पेसीज मतलब क्या होता है? जो कि एक्सट्रीमली हाई रिस्क है जिनको एक्सटिंक्शन का इन द इमीडिएट फ्यूचर आगे जाके, उन्हें हम कहते हैं क्रिटिकली एंडेंजर्ड। उन्हें हम क्या कहते हैं? क्रिटिकली एंडेंजर्ड कहते हैं मेरे दोस्तों। वेरी गुड। अरे आप कमेंट्स कर रहे थे क्या? ओके, मतलब मेरे फोन के अंदर नहीं चल रहा था। शिट यार, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया? मतलब इतनी देर तक आपकी कमेंट्स आ रही थी बट बस मेरे फ़ोन के अंदर विजिबल नहीं था। शिट यार, मुझे लगा कि यार बच्चे ऐसा क्यों कर रहे हैं, कितने बुरे बच्चे हैं, रिप्लाई भी नहीं कर रहे। सच में टू बी मोर ऑनेस्ट मुझे ऐसे ही लग रहा था। यस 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 तेजू, हमने बस इतने समय के अंदर इतना तेजू सिंह की, तेजू सिंह की यार हमें मतलब भरोसा ही नहीं हो रहा कि इतने कम समय के बीच में हमने ecology कवर कर लिया। दैट इज द पावर यार। National aquatic animal of India river dolphin है बेटा। नेशनल एक्वेटिक, अभी मुझे जोश आया, आपकी कमेंट्स देखिए मुझे जोश आया। National aquatic animal of India river dolphin है हमारे दोस्तों। डाचीग्राम नेशनल पार्क नहीं आएगा इसके ऊपर question. Core zone, yes core zone के ऊपर आ सकता है मेरे दोस्तों, इसके ऊपर थोड़ा सा अच्छे से ध्यान रखना। अरे सुशील, आई वाज लाइक यार मुझे लग रहा था कि आपकी कॉमेंट्स नहीं आ रही, बट मेरा फोन नहीं चल रहा था। कोर जोन मतलब क्या होता है? Region of biosphere that is legally protected where no human activity is allowed. Core zone मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों? एक रीजन होता है बायोस्फीयर का, बायोस्फीयर का जहां पर आपकी एक्टिविटी अलाउड नहीं होती है लीगली, आपको कुछ भी नहीं कर सकते आप यहाँ पर, ठीक है। इसे हमने कवर कर लिया है। अभी और कुछ चीज़ें हैं अगर हमें कवर करनी है। World biodiversity day is on the 29 December and उसी के साथ और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है क्या यहाँ पर। ओके, फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व नीलगिरी, कुछ याद नहीं करने की जरूरत नहीं है। Cryo preservation is done at the 196 degree minus minus 196 degree Celsius. Biodiversity Act of India was launch in the 2002. Keystone species are the disproportionately large influence on the community, even though it has the considerable low abundance of the biomass as compared to the dominant species. Their removal causes generates disruption in the structure and the function of communities. What is the meaning of keystone species? जिनका बायोमास कम है मेरे दोस्तों, बट उनका जो रोल है, उनका जो रोल हमारे यहाँ पर होने वाला है हमारे नेचर के अंदर, हमारे इस रीजन के अंदर बेटा, वो बहुत ज़्यादा होने वाला है, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व्स कोर जोन जहाँ पर कोई आपका ह्यूमन एक्टिविटी नहीं होता है, और अगर वल्नरेबल स्पेसीज बोले तो likely to become endangered, high risk of extinction in the wild. Endangered species मतलब क्या? At a risk of becoming extinct because it is either few in numbers or threatened by the changing environmental deforestation leading to lack of the food and the water और predation parameters, very high risk of extinction in the wild, ठीक है। इसे पढ़ लो खुद से, आराम से हो जाएगा।
दादा मी shadow of sanctuary Chandrapur buffer zone, oh very good Atharva, ठीक है, बहुत बढ़िया। और इसी के साथ बेटा क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज मतलब the species numbers have decrease और will decrease by 80% within the 3 generation पर, 80% से कम हो जाएगा। Extremely high risk of extinction in the wild you can say, ठीक है। We have covered each and everything, we have just came across to the last topic our today's discussion, that is our environmental issues. बेटा बहुत छोटा टॉपिक है, बस 2 पेजेस का टॉपिक है, बस इतना ही टॉपिक है बेटा, यहाँ तक है, मतलब बस इतना ही टॉपिक है। हमने बहुत कुछ अचीव किया आज, बहुत कुछ अचीव किया है। I mean the last island of the India near Great Nicobar biosphere reserve, बहुत बढ़िया यार। पीडीएफ सेंड करा, ओके पीडीएफ इसको आपको मैं डाल दूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। एयर पोल्यूशन वाटर पोल्यूशन बहुत छोटा टॉपिक है, get ready for the fight बेटा, फाइट के लिए तैयार हो जाओ। एयर जो पोल्यूशन होता है मेरे दोस्तों, सबसे खास चीज़ हमें इस दो तरीके से कवर कर सकते हैं, बस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लाइन कवर करनी है। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर जो होने वाला है हमारे दोस्तों, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, उसके फंक्शन क्या है, उसके फंक्शन देख लो। पर्टिकुलेट मैटर को रिमूव करता है, वाइडली यूज किया जाता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर एयर पोल्यूशन के अंदर आता है, रिमूव करता है पर्टिकुलेट मैटर को। Yes yes Ritu, Unacademy NEET Express as it is name बेटा डॉक्टर 2023। थर्मल पावर प्लांट के अंदर यूज करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करता है, उस चार्ज को हम कहते हैं कोरोना, ठीक है। और ये पार्टिकल को निगेटिव चार्ज देता है, उससे हम फिर बाद में कलेक्ट कर लेते हैं बेटा, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर कैसे होता है, पर्टिकुलेट मैटर को रिमूव करता है, वाइडली यूज किया जाता है। थर्मल पावर प्लांट के अंदर होता है क्योंकि वहां पर बेटा आपके पर्टिकुलेट मैटर ज़्यादा होते हैं, थर्मल पावर प्लांट के अंदर फ्लाई ऐश वगैरह पकड़ सकते हो मेरे दोस्तों, उस टाइप का चीज़ है। और इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करता है, चार्ज रिलीज करता है, जिसे हम कोरोना कहते हैं, जो कि डस्ट पार्टिकल्स को निगेटिव चार्ज देता है, हम पॉजिटिव प्लेट पर उसे कलेक्ट करते हैं। Yes, scrubber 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 scrubber, yes, ये जो आपका स्क्रबर होने वाला मेरे दोस्तों, वो सल्फर डाइऑक्साइड एक हार्मफुल गैस को रिमूव करता है। ये उसके ऊपर स्प्रे ऑफ लाइम करता है और वाटर छिड़क देता है, जिसकी वजह से वो हम कम कर सकते हैं बेटा, 99% तक उसका हम रिमूवल यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें और एक चीज़ पढ़नी है मेरे दोस्तों, सीपीसीबी जो होने वाला है आपका सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, क्या क्या बेटा, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, ये सजेस्ट करता है कि the particles having the size of 2.5 UM और the less than 2.5 UM causes greatest human harm बेटा, इसको रिलीज करना अलाउएबल नहीं है, इट इज नॉट अलाउड बेटा, अलाउड नहीं है। क्यों? क्योंकि ये हमारे म्यूकोजल लाइनिंग जो होती है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की, we have a respiratory tract, तो म्यूकोजल लाइनिंग में बेटा फंसता नहीं है, डायरेक्टली लंग्स तक जाता है, डायरेक्टली लंग्स तक जाता है, जहां पर वो जाके फाइब्रोसिस कॉज करेगा, जिसकी वजह से हमारे लंग्स खराब होने के चांसेस होते हैं। तो that's why the particles having the equal size और the less size than your 2.5 mm is not allowed to release in the air बेटा। See figure 16.1 page number 271 of NCERT 12th। The catalytic converters, एक चीज देखना, हमारा जो पोल्यूशन होता है वो हमारा पोल्यूशन कैसे होता है सुशील, हमारे आप कह सकते हो व्हीकल्स के थ्रू वगैरह होता है।
तो उस पोल्यूशन को रोकने के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं, what we can do. Catalytic converters होते हैं जो कि हम क्या करते हैं हमारे गाड़ी में बिठाते हैं बेटा, जिसकी वजह से जिसके अंदर होता है platinum, palladium and the rhodium. Highlight करो, platinum, palladium and the rhodium, platinum, palladium as well as the rhodium. तो ये जो होते हैं मेरे दोस्तों हम इसे ऑटोमोबाइल्स के अंदर यूज करते हैं और इसके थ्रू बेटा हम क्या कर सकते हैं, पॉइजनस गैसेस को रिमूव करते हैं, रिमूव नहीं करते हैं, इसका कन्वर्जन करते हैं हमारे नॉर्मल गैसेस के अंदर। Carbon dioxide is not harmful, ठीक है, क्या होता है? यस श्वेता वेलकम बैक। और जो चीज़ें आपने मिस की है उसे फिर से एक बार पढ़ लेना। उसे कन्वर्जन करता है। कार्बन मोनोऑक्साइड आपके लिए खराब हो सकता है बट कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, तो कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर कन्वर्ट कर देगा, कार्बन डाइऑक्साइड हम ले भी लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। शुड यूज अनलीडेड पेट्रोल बेटा, हमें अनलीडेड पेट्रोल यूज करना है क्योंकि लीड जो होता है आपके कैटलिस्ट को इनएक्टिव करता है, जिसकी वजह से आपके पॉइजनस गैसेस जो होते हैं मेरे दोस्तों या तो हार्मफुल गैसेस, वो आपकी गाड़ी रिलीज करना स्टार्ट कर देगी। तो हमें कुछ ऐसा पेट्रोल यूज करना है, ऐसा आपको डीजल यूज करना है या तो ऐसा फ्यूल यूज करना है जिसके बीच में लीड ना हो, क्योंकि लीड यहाँ पर हमारे लिए अच्छा नहीं होने वाला। Is it clear? Yes. Air prevention and control of pollution act जो है मेरे दोस्तों, air prevention as well as the control of pollution act है जो कि आया था 1981 के अंदर, बट अमेंडमेंट किया 1987 के अंदर with includement of your noise बेटा। 1981 के अंदर आया, अमेंडेड किया 1987 के अंदर और उसके अंदर हमने इंक्लूड कर दिया हमारा नॉइज। एयर एक्ट आया 1981 के अंदर, अमेंडमेंट किया हमने 1987 के अंदर और उसके अंदर इंक्लूड कर दिया नॉइज बेटा। 150 डीबी से ज़्यादा जो हमारा सॉइल होता है, साउंड होता है, वो हमारे लिए ईयर ड्रम्स के लिए क्या होता है, घातक होता है। नींद खराब हो जाएगी, ईयर ड्रम खराब हो जाएंगे, मेंटल एबिलिटी खत्म हो जाएगी, खराब हो जाएगी, फ्रस्ट्रेशन आ सकता है, डिप्रेशन आ सकता है। तो नॉइज पोल्यूशन जो हमारे पब्लिक प्लेसेस है लाइक स्कूल्स, कोर्ट्स एंड, uh, कोई ऑफिसेस, पब्लिक ऑफिसेस, उनके यहाँ पर वो रिड्यूस किया जाता है। नॉर्मली रात में 10 बजे के बाद वगैरह फटाके वगैरह नहीं फोड़ना, ये सभी चीज़ें हमने लगा दी बेटा। दिल्ली केस स्टडी इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ देख लो अच्छे से, अच्छे से समझ लो इस चीज़ को। नाइनटीन नाइन्टीज़ के बीच में बेटा हमारे दिल्ली, प्राउड फील होगा आपको बहुत, यस, फोर्थ रैंक था बेटा, फोर्थ रैंक था, मैंने जानबूझकर कहा, ठीक है, आपको याद रहने के लिए। अमोंग द टॉप 41 कंट्रीज जो कि मोस्ट पॉल्यूटेड है बेटा, cities, cities sorry not countries, तो मोस्ट पॉल्यूटेड जो सिटीज होने वाली है मेरे दोस्तों आपकी, उसके बीच में फोर्थ रैंक था अमोंग 41, मतलब इतना ज़्यादा पॉल्यूशन था दिल्ली के बीच में। तो गवर्नमेंट में कुछ ना कुछ तो रूल लेना पड़ेगा ना बेटा, क्योंकि अभी सबके सामने आ गया है, सभी लोग इस चीज़ को देख रहे हैं, तो गवर्नमेंट को भी एक स्टेप आउट लेना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट जो था बेटा change public transport from the diesel to the CNG बेटा। दिल्ली के अंदर जितनी गाड़ियां थी ना बेटा, गड्डियां थी public transport, that was the buses, जो कि बस हुआ करती थी सुशील, उन्होंने क्या कर दिया, उसे सीएनजी कॉम्प्रेस नेचुरल गैस पर कन्वर्ट कर दिया। तो सीएनजी के पॉजिटिव्स एंड द निगेटिव्स देखेंगे।
पॉजिटिव फैक्टर्स क्या है? सीएनजी सस्ता है बेटा, फिफ्टी नाइन रुपीज़ का आता है, ठीक है। और जो पेट्रोल होता है उसकी price is almost one hundred and eight rupees और one hundred and ten rupees, so it is a cheaper. Can not be siphoned off, can not be siphoned off, चुराया नहीं जा सकता। फायदा है बेटा, पेट्रोल को चुराया जा सकता है, अडल्ट्रेट नहीं किया जा सकता। सीएनजी के अंदर अदर गैस आप डाल के यूज नहीं कर सकते। पेट्रोल के अंदर रॉकेट डाल दिया, रॉकेट बताया ना, पेट्रोल के अंदर डीजल डाल दिया, यूज कर दिया बेटा, हमने मिक्स करके यूज कर दिया। But yes, CNG can't be adulterated because it is a gas बेटा, इसके अंदर हम क्या ही मिक्स करेंगे, ठीक है। और एक चीज़ देखना, बर्न्स मोर इफिशियंटली, कुछ बढ़ता बचता नहीं है, पेट्रोल का कुछ तो पार्ट बचता है बट इसका बचता नहीं है। बट निगेटिव पॉइंट है बेटा कि पाइपलाइन डालना टफ है, यहाँ पाइपलाइन डाल दो वहाँ डाल दो तो थोड़ा टफ है। जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे सिंपल होता जाएगा, बट फिलहाल अभी के लिए तो ये हमारे लिए टफ ही है मेरे दोस्तों। Is it clear? Yes भैया क्लियर है। ओके, थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे बहुत अच्छे तरीके से मेरे दोस्तों, नॉर्म्स की तरफ जाएंगे मेरे दोस्तों। ये सभी चीज़ें करेंगे, नॉर्म्स कौन सी यूज़ करने वाले हम तेजू, इस चीज़, इस चीज़ को अच्छे से देखना। तो for reducing sulphur and the aromatic content, sulphur को भी कम करना है, अरोमेटिक कंटेंट को भी हमें कम करना है। तो हम क्या क्या करेंगे, सल्फर को हमें यूरो टू नॉर्म्स के अकॉर्डिंग 350 इन द डीजल रखना है एंड द 150 इन द पेट्रोल रखना है। 350 in the diesel and 150 in the petrol. Aromatic content 42% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उससे कम ही आपका होना चाहिए, तभी आपको अलाउड है। Bahadur two stage in the place in the Delhi, Mumbai, Kolkata, out of NCERT score दो, चेन्नई, बेंगलुरु, हैदराबाद, अहमदाबाद, पुणे, सूरत, कानपुर एंड आगरा के अंदर लगाया। यूरो थ्री नॉर्म्स के अकॉर्डिंग अकरा सिटीज और 1 अप्रैल 2005 को लगाया था, आउट ऑफ एनसीईआरटी थोड़ा सा। यूरो फाइव नॉर्म्स 1 अप्रैल 2010 पहले पूछा करते थे, अभी आपके सिलेबस के अंदर उतना नहीं पूछा जाता है, ठीक है। चीज देखना। और इसके साथ वाटर पोल्यूशन को देखेंगे। नोट, 1974 के अंदर water prevention and the control of pollution act आया था। वाटर प्रिवेंशन एक चीज देखना, एंड द पोल्यूशन जो था आपका बेटा उसे कंट्रोल करना, वो एक्ट आपका आया था 1974 के अंदर, 1974 के अंदर। 1981 के अंदर air prevention and control of pollution act आया, मॉडिफाइड हुआ, अमेंडमेंट किया 1987 के अंदर, और उसके अंदर हमने क्या ऐड कर दिया, नॉइज ऐड कर दिया था। साउंड जो था मेरे दोस्तों उसके अंदर हमने उसे ऐड कर दिया था। Yes very good. Sewage, sewage जो होता है मेरे दोस्तों, सीवेज के अंदर 99.9 जो परसेंट होता है आपका वाटर होता है, ठीक है, और जो डिजॉल्व इंप्योरिटीज होती है वो 0.1% होती है। ये चीज़ आपके एनसीईआरटी की है, क्वेश्चन पूछा जाता है। इम्प्योरिटीज 0.1% होती है और वाटर जो होता है आपका 99% होता है मेरे दोस्तों। Yes is it clear? Yes भैया क्लियर है। आगे बढ़ो, हम हमारे साथ हैं, हम आपके साथ हैं। सीवेज जो होता है बेटा उसके अंदर बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर होता है। क्या होता है सीवेज के अंदर? बायोडिग्रेडेबल, मतलब जो कि आप आराम से उसे बायोडिग्रेड कर सकते हो, ऑर्गेनिक मैटर होता है। जैसे कि आपका फीसेस आ जाएगा बेटा, कोलाइड्स होते हैं, पेपर्स होते हैं, क्लॉथ्स होता है, सस्पेंडेड सॉलिड्स होते हैं लाइक सैंड क्ले होता है, डिजॉल्व मटेरियल्स होता है, सोडियम फॉस्फेट नाइट्रेट्स होता है। सीवेज को हम सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स के अंदर ठीक कर सकते हैं। इसको हम सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स के अंदर क्या कर सकते हैं, ठीक, यस यस संकेत, इसे हम ठीक कर सकते हैं मेरे दोस्तों। ओके ओके, यहाँ पर एक चीज देखना, it is possible to estimate amount of biodegradable organic matter in the sewage by biochemical oxygen demand. एक चीज अच्छे से देखना, क्या कर सकते हैं हम, पानी के अंदर जितना हमारा ऑर्गेनिक मटेरियल डिसॉल्व है उसे कैसा पता कर सकता है मेरे दोस्तों, उसे हम बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को बायोलॉजिकल और तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड से पता कर सकते हैं। जितना आपका बीओडी ज़्यादा होगा, ठीक है, उतना ज़्यादा आपका पोल्यूशन होने वाला है, उतना ज़्यादा आपका पोल्यूशन होने वाला है। जितना ज़्यादा बीओडी जितना ज़्यादा आपका पोल्यूशन होने वाला है। वाटर हाइसिंथ जो बेटा आपको मोव है आपका कलर्ड, कलर्ड फ्लोटिंग फ्लावर होते हैं, उनके पत्ते बहुत अच्छे दिखते हैं, उनके फ्लावर बहुत अच्छे दिखते हैं, हम उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं और उससे हम क्या करते हैं मेरे दोस्तों, हम अपने पानी में डाल देते हैं। It is the world's most problematic aquatic weed. क्या है बेटा, हमारे इस वर्ल्ड की बहुत मोस्ट प्रॉब्लमेटिक एक्वेटिक वीड है। टेरर ऑफ बंगाल इसकी वजह से आया था, फिशेस की डेथ हो गई थी और यूट्रोफिकेशन इसकी वजह से होता है, यूट्रोफिकेशन इसकी वजह से होता है। बायोमैग्निफिकेशन को अभी हम पढ़ने वाले हैं। बायोमैग्निफिकेशन आपकी mercury that is the H G और डी डी टी बेटा, डाइक्लोरोइथेन ट्राइक्लोरोइथेन कुछ भी हो, आपको अच्छे से पढ़ना है इस चीज़ को। Biomagnification mercury as well as the D D T की वजह से होता है। टॉक्सिकेंट जो होते हैं मेरे दोस्तों, डी डी टी लाइक और आपका मर्क्यूरी, ये हमारे बॉडी में, यस यस सुयोग पाटिल, वो बहकावे में आ गए अभी, ठीक है कोई बात नहीं। एक चीज़ देखना, अ, आपका जो मर्क्यूरी होता है that is the H G and the D D T, हमारे बॉडी में उसका डाइजेशन नहीं हो पाएगा, उसे हमारी बॉडी पचा नहीं पाएगी। तो टॉक्सिकेंट जो होते हैं मेरे दोस्तों हमारे जो बॉडी में जाते हैं वो डाइजेस्ट नहीं हो पाते, एक्सक्रीट भी नहीं हो पाते उतने अमाउंट में आप कह सकते हो, तो उनकी लेवल हमारे बॉडी में इंक्रीज होती ही जाएगी। तो हायर ट्रॉपिक लेवल्स के अंदर बेटा ये मेटाबॉलिज्म और एक्सक्रीट ना होने की वजह से हमारे अंदर एक्स्ट्रा ये होते जाएँगे, साटते जाएँगे, इसकी वजह से बायो मैग्निफिकेशन होगा। बायो मैग्निफिकेशन मतलब क्या, इनकी अमाउंट एनी विदाउट एनी रीजन बढ़ती जाएगी बेटा, तो इससे लेना गलत बात होने वाली है। डीडीटी जो होता है वो डिस्टर्ब करता है कैल्शियम मेटाबॉलिज्म। क्या बेटा आपका जो कैल्शियम मेटाबॉलिज्म होता है वो डिस्टर्ब करता है। तो थिनिंग्स ऑफ द एगशेल्स होता है बेटा, बर्ड के जो एग्स होते हैं उसका जो एक लेयर होता है बेटा कैल्शियम का, वो थिन होता है। सबसे खास चीज़ बर्ड्स की पॉपुलेशन इसकी वजह से कम होती है, बर्ड्स की पॉपुलेशन इस चीज़ की वजह से कम होती जा रही है। तो अच्छे से इस चीज़ को अच्छे से समझ जाना। What is the meaning of eutrophication? Eutrophication is a natural phenomena. सबसे पहली चीज सुशील स्वामी, उसके बाद सुयोग, तेजू, संकेत, अच्छे से सुनना। Eutrophication is a natural phenomena, ये आपका आर्टिफिशियल नहीं होता है। बस हम क्या करते हैं, हमारी गलतियों की वजह से या तो हम कुछ न्यूट्रिएंट्स उसके अंदर डालने की वजह से ये जो यूट्रोफिकेशन का रेट होता है श्वेता, रेट हम बढ़ाते हैं बेटा, रेट बढ़ाते हैं, इसके अंदर हम बाकी कोई चीज़ नहीं कर रहे। यूट्रोफिकेशन मतलब क्या, natural ageing of lake by the nutrient. एक लेक था, उसके अंदर मिट्टी आ गई, थोड़े से थोड़े से प्लांट्स ग्रो कर गए, कुछ दिनों के बाद वो खुद से एक लैंड के अंदर कन्वर्ट होने वाला है। It is a natural ageing. Enrichment of water की वजह से होता है, जैसे कि आपका नाइट्रोजन फॉस्फेट। अगर आप क्या कर रहे हो, जस्ट आप अपने फार्म को बेटा ये चीज़ें दे रहे हो, गलती से फ्लो करके आपका कहाँ चला गया, गलती से नहीं होता है, नॉर्मली फ्लो करके आपके पानी के अंदर चला जाता है, यूट्रोफिकेशन का रेट बढ़ जाएगा। मल्टीपल चीज़ें हैं लाइक ऑर्गेनिक वेस्ट डालना पानी के अंदर, वैसे ही पानी छोड़ देना रिवर्स के अंदर, यूट्रोफिकेशन होता है। आपके जो रिवर्स, रिवर्स नहीं एक्चुअली मोस्टली पॉन्ड्स वगैरह लेक्स वगैरह होते हैं, उनका कन्वर्जन आपके लैंड एरिया के अंदर होता है। एक चीज़ देखना, थर्मल वेस्ट वाटर जो प्लांट्स होते हैं उनकी वजह से क्या होता है। थर्मल वेस्ट वाटर मतलब आपको पता है क्या होता है। Thank you Swami, thank you, thanks lot, ठीक है, अच्छा लगा आपका सुन गई है। ये क्या करता है बेटा, रिड्यूसेस करता है number of organism sensitive to high temperature. एक चीज़ देखना, थर्मल वेस्ट वाटर है बेटा, थर्मल वेस्ट वाटर डिफरेंट तरीके से आ सकता है, could be radioactive could not be बेटा, ठीक है, इसकी वजह से आपने एनर्जी बनाई है ना ही बनाई है, डिपेंड करता है, थर्मल रेडियो एक्टिव होता है या नहीं होता है, डिपेंड करेगा। तो जब भी आप छोड़ दोगे नेचुरल वाटर बॉडीज के अंदर, तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि नॉर्मली जिंदा रह रहे थे, यहाँ पर आपका गर्म पानी या तो सेंसिटिव वाटर आने की वजह से मर जाएंगे, बट इसकी वजह से नया फ्लोरा फोना आएगा, बट जो पुराना वाला था वो मर जाएगा, पुराना वाला मरेगा या तो उसको हार्म होगा और नया तैयार, तैयार होगा बेटा। And may enhance the growth of plants and the fish in extremely cold, that is the inhabitable areas, but only after causing damage to the indigenous flora as well as the fauna बेटा। थर्मल वेस्ट वाटर अगर पानी के अंदर छोड़ोगे तो जो चीज़ें वहां पर पहले से रह रही थी वो मर जाएगी। यूट्रोफिकेशन में अलगी लाइक जैसी चीज़ें पानी के ऊपर आ जाती है ना, वो तो नॉर्मल कंडीशन भी आ जाती है नॉर्मल, ठीक है। प्रतीक क्या होता है यूट्रोफिकेशन के अंदर, एक लेक था, न्यूट्रिएंट कम होगा मेरे दोस्तों तो कुछ नहीं होगा, बट उसके अंदर जब न्यूट्रिएंट एनरिचमेंट होगा, फिश के डेट की वजह से वगैरह कह सकते हो, अगावे वगैरह ग्रो करने की वजह से न्यूट्रिएंट बढ़ेगा, प्लांट्स ग्रो करना स्टार्ट करेंगे, फाइटोप्लांटन ग्रो करेगा, अल्गी ग्रो करेगा, एंजियोस्पर्म्स ग्रो करेगा, हायर ट्रीज करेंगे, आपका जो पानी वाला रीजन था वो आपका कन्वर्ट हो जाएगा सभी चीज़ों के अंदर। ओके, बीओडी लेवल कब बढ़ेगा कब कम होगा वो से बढ़ा तो बता दूंगा, ओके ठीक है। और एक चीज़ देखना, आपकी एनसीईआरटी के अंदर एक एग्जाम है, मुझे बहुत प्यारा लगता है, मुझे ये एग्जाम्पल बहुत ही प्यारा लगता है, मैंने हज़ार दस हज़ार बार पढ़ा होगा, ठीक है। अर्केटा और कैलिफोर्निया के अंदर, जिसके अंदर एक यूनिवर्सिटी थी, हम्बोल्ट स्टेट यूनिवर्सिटी। उन्होंने क्या किया था मेरे दोस्तों, उन्होंने क्या किया, मार्शी एरियाज जो बनाए थे, ठीक है, इसे यूट्यूब के ऊपर देख लो, बहुत प्यारा है। उन्होंने एरियाज बनाए, वहां पर वो सीवेज का वेस्ट वाटर वगैरह सभी डाल देते थे, हाई मेटल्स वाला डाल देते थे, वो उसके अंदर उन्होंने बायोडाइवर्सिटी तैयार की बेटा, और उसके अंदर जो डिजॉल्व मटेरियल था वो ऑटोमेटिकली खत्म हो गया, कम हो गया, और उसके बाद में उसका एक यूज हो गया, एक सेंचुरी बन गई। तो बहुत बड़ा रीजन था बेटा Arcata California, Humboldt State University removing dissolved heavy metal and biological process बेटा। ये कौन सी प्रोसेस है, मेटल्स बाय बायोलॉजिकल प्रोसेस है बेटा। फॉर्म फ्रेंड्स ऑफ अर्केटा मार्श, ये आपका मार्श होने वाला है, इसे अच्छे से याद कर लेना। उसी के बाद आपकी एक नेक्स्ट चीज़ आती है इकोसॉन टॉयलेट्स, हमारे केरला और श्रीलंका में यूज़ की जाती है। जो भी आपका जो एक्सक्रेटा वगैरह हो जाएगा उसे हम यूज़ करते हैं बेटा हमारे फार्मिंग के अंदर। थोड़ा ही टॉपिक बचा है, just will take ten to fifteen minutes. हमारे सेशन को स्टार्ट हो चुके हो, थोड़ा सा ही समय हो चुका है। Will take few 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 minutes more, like you can say thirty minutes more max to max, और twenty minutes, twenty minutes max to max.
बीस मिनट के अंदर चैप्टर भी खत्म हो जाएगा, हमारा डिस्कशन भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको कुछ डाउट्स है वो भी खत्म हो जाएंगे। तो ट्वेंटी मिनट्स के अंदर हम इस चैप्टर को फिर बाद में हमारा हो जाएगा। Yes, solid waste, solid waste कैसे होता है? लाइक आपके म्यूनसिपल वेस्ट इसके बीच में होने वाला है। म्यूनसिपल वेस्ट मतलब क्या, सॉलिड वेस्ट मतलब क्या, जो कि आपका घर का कूड़ा कचरा होता है, ऑफिस का होता है, स्टोर्स का होता है वो। इंडस्ट्रियल सॉलिड वेस्ट के अंदर बेटा आपका स्पार्स आता है, फ्लाई ऐश। बेटा फ्लाई ऐश का एक मैं आपको अलग रेफरेंस दे दूंगा, ठीक है। केमिस्ट्री के अंदर भी फ्लाई ऐश आपने पढ़ा होगा। यस, सैनिटरी लैंडफिल्स, बेटा एक चीज देखना, हमारे यहाँ पर कितना कूड़ा बनता है, देख रहे हो, इतना बड़ा बड़ा कूड़ा बनता है, इतने बड़े ढेर होते हैं कूड़े के। लाइक मुंबई के सिटी में जाओ, बड़े बड़े सिटीज में जाओ, नॉर्मल सिटीज में तो ठीक ठाक है, बट बड़े बड़े सिटीज में कितना बनता है। तो इसका पॉसिबल सोल्यूशन क्या है? जला देना। यहाँ पर पॉल्यूशन बढ़ जाएगा बेटा, जला देने से वेट कम हो जाएगा बट पॉल्यूशन बढ़ जाएगा। The second thing we can do is the sanitary landfill, ठीक है बेटा। हम क्या कर सकते हैं, उस कचरे को डायरेक्टली बेटा हम जमीन के अंदर गाड़ सकते हैं। Substitute for the open burning dumps, open burning नहीं करनी, जमीन के अंदर गाड़ दो। जितना कचरा बना था, ठीक है, यस, जितना कचरा बना था उसे डायरेक्टली जमीन के अंदर गाड़ दो। बट बेटा एक चीज बहुत अच्छे से सुन लेना, समझ लेना मेरे दोस्तों, कि इसके थ्रू कुछ पॉसिबल, कुछ पॉसिबल चीज़ें आपके ग्राउंड वाटर के अंदर जा सकती है, ठीक है, तो ग्राउंड वाटर को पोल्यूट कर सकती है। और मुझे एक बता दो, कहाँ कहाँ तक और कितना कूड़ा जमीन के अंदर डालोगे? तो कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, कुछ लिमिटेशंस है बेटा इसके लिए, कुछ लिमिटेशंस है। प्लास्टिक के स्टडी हमने, ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी है बेटा। हमारे एक चचा थे बेटा, हमारे चचा थे अहमद खान चचा। कहाँ से थे बेटा? हमारे अहमद खान चचा हमारे बैंगलोर सिटी से थे। तो उन्होंने एक चीज़ बताई, पॉलीब्लेंड बना, पॉलीब्लेंड बनाया तो जो कि एक फाइन पाउडर थी प्लास्टिक के, प्लास्टिक के फाउंड एक फाइन पाउडर। तो इन्होंने कोलैबोरेशन किया with the RV college of engineering and the Bangalore city corporation के साथ। अहमद खान ने क्या कराया, पॉलीब्लेंड और बिटुमिन को साथ में मिलाया और उन्होंने उसके थ्रू से बेटा रोड्स बनाए। क्या बनाए? रोड्स बनाए। तो उनका जो रोड था बेटा उसके पास वाटर रिपेलेंट प्रॉपर्टी थी एंड इंक्रीज रोड लाइफ बेटा थ्री टाइम। मतलब अगर आपका एक नॉर्मल रोड एक साल टिकेगा तो उनका जो रोड था बेटा तीन साल चलेगा। एक तो उन्होंने जो वर्कर्स थे उन्होंने ज़्यादा पैसा दिया, प्लास्टिक कलेक्टर्स को ज़्यादा पैसा दिया। उसी के साथ मैंने एक दोस्तों एक, एक चीज़ देखना उनको, उन्होंने क्या किया कि रोड के साथ प्लास्टिक के साथ उन्होंने क्या पॉलीब्लेंड के साथ बिटुमिन मिक्स किया, तो रोड की लाइफ भी बन गई, इफिशियंसी भी बढ़ गई, प्लास्टिक का वेस्ट का जो वेस्ट का जो कचरा था बेटा वो भी हमारा नीट हो गया, ठीक ठाक हो गया। नेक्स्ट हमारे पास आते बेटा एग्रोकेमिकल्स। क्या होते हैं हमारे पास एग्रोकेमिकल्स? जो नाम है छुपा बेटा, हम केमिकल्स जो कि हम यूज करते हैं बेटा फोर्टी किलोमीटर लॉन्ग तक, बहुत बढ़िया। ऑर्गेनिक फार्मिंग केस स्टडी, हमारे एक चचा थे बेटा रमेश चंद्र डगर चचा, आई थिंक ये हरियाणा से थे, हाँ यस, क्रिएटेड हरियाणा किसान वेलफेयर, जिसके अंदर अभी हजारों फार्मर्स आ चुके हैं बेटा, ऑर्गेनिक फार्मिंग की थी। ऑर्गेनिक फार्मिंग मतलब क्या किया था मेरे दोस्तों, इनका इन्होंने क्या किया था कि एक चीज़ से तो आपका कूड़ा बनेगा उसको दूसरे चीज़ के अंदर यूज़ कर लिया, लाइक मैन्योर को फर्टिलाइजर की तरह यूज़ कर लिया, आ, जो चीज़ें बचाती है उसे मतलब अच्छा किया, सब कुछ ठीक ठाक किया, आ, मिल्क का प्रोडक्शन किया, बहुत कुछ किया, ऑर्गेनिक फार्मिंग इन्हें किया। मुझे अभी एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं बेटा। जो न्यूक्लियर वेस्ट होता है, रेडियो एक्टिव वेस्ट होता है बेटा, उसके रेडिएशन की वजह से क्या होता है, हाई डोज आने पर लीथल हो सकते हैं, डेथ कॉज करते हैं बेटा, और लो क्वांटिटी के अंदर ही आपके अंदर म्यूटेशंस कॉज करते हैं, म्यूटेशंस की वजह से कैंसर हो जाएगा। न्यूक्लियर वेस्ट को हम यहाँ पर बाहर नहीं डाल सकते, एक तो कैंसर होगा, लीथल होगा बेटा, इसकी वजह से उसे हम जमीन के अंदर आधे किलोमीटर मतलब 500 मीटर डीप इसे हमें, अ, क्या करना होता है, गाड़ना पड़ता है। यस, श्वेता का नाम एक चीज़ देखना इसके बीच में, श्वेता एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बहुत लोगों ने इन्हें अपोज किया था, उनके अकॉर्डिंग आज ना कल इसके रेडिएशंस आपको घातक ठहरेंगे, तो यहाँ पर भी ये भी पॉसिबल सोल्यूशन नहीं है, but still this is the possible solution, इसे आप यूज कर सकते हो। Green house effect as well as the global warming को हम अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। Green house effect, what is meaning of green house effect? It is a, uh, it is a effect बेटा, आप कह सकते हो कि जो कि आपको ग्रीन हाउस में नेचुरली दिखाई देता है। ग्रीन हाउस में हम क्या करते हैं, टेम्परेचर बना के रखते हैं, सो दैट्स वाई हम एक पर्दा यूज करते हैं जो कि पॉलिस्टर का होता है। एक तो वाटर का इवेपोरेशन होगा तभी भी वाटर बाहर नहीं होगा, मतलब वाटर का भी वहाँ पर कंजर्व हो जाएगा बेटा। सेकंड चीज़, टेम्परेचर मेंटेन रहेगा, टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ेगा बट फोटोसिंथेसिस कैपेसिटी बढ़ जाएगी। Without green green house effect earth would be have been minus eighteen degree Celsius instead of an average 15 degree Celsius. मतलब क्या है, हमारे यहाँ पर अभी एवरेज है बेटा 15 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 15 डिग्री सेल्सियस। अगर ग्रीन हाउस इफेक्ट ना होता तो माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस होता। तो डिफरेंस कितना है, डिफरेंस 33 डिग्री सेल्सियस का है। सुशील कितने डिग्री, कितने डिग्री सेल्सियस का है ये, माइनस एटीन तो इसका 18 और इसका 15, ऐसे करके आपका 33 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस आने वाला है। वेरी गुड। तो एक चीज़ देखना, contribution of the green house gases जो है ग्लोबल वार्मिंग के अंदर, आपकी एनसीईआरटी के अंदर एक डायग्राम दी है। दिस इज CO2, ठीक है, this is the CO2, this is the CH4, this is the N2O, this is the CFCs। तो कैसे याद करना है, 60% was contributed by your carbon dioxide, then 20% is contributed by your methane, then 14% is contribute, uh, contributed by your CFCs, and the last one is the N2, that is the laughing gas, that is the nitrous oxide, uh, which was contributed by the 6% value. The next important thing you must remember about CFCs जो है मेरे दोस्तों, ये आपके ओजोन का डिप्लेशन करते हैं, ओजोन का डिप्लीशन करते हैं। इनके पास फ्री रेडिकल्स होते हैं, फ्री रेडिकल्स के थ्रू ये अपना काम करवाएंगे मेरे दोस्तों, ठीक है। एक चीज़ देखना, आपके यहाँ पर लास्ट पास्ट सेंचुरी के अंदर, लास्ट 100 ईयर्स के बीच में बेटा टेम्परेचर अर्थ का 0.6 डिग्री से बढ़ा है। नॉर्मल जो टेम्परेचर हुआ करता था 0.6 डिग्री से बढ़ा है। तो आपको लगेगा भैया कुछ भी नहीं, 0.6 डिग्री मतलब 0.6 डिग्री मतलब कुछ भी नहीं है। एक चीज देखना, हमारा normal body temperature, just wait a second, मैंने गलती से लिख दिया, 37 डिग्री सेल्सियस होता है। हाई सस्टेनेबल फीवर मतलब कितना होता है, टाइफॉइड के बीच में हाई सस्टेनेबल फीवर मतलब इतना फीवर होता है कि आप सोचते भी नहीं हो कितना होता है। High sustainable fever in the typhoid कितना होता है, जल्दी कितना होता है? Thirty nine to forty degree Celsius, very good, thirty nine to forty degree Celsius होता है। Just two degree in the rise, मतलब इतना ज़्यादा होता है। तो पॉइंट सिक्स मतलब ये कितना ज़्यादा होगा। तो अगर इतना ही चलता जाएगा मेरे दोस्तों तो हमारे यहाँ पर सभी चीज़ें खराब हो जाएगी। यस यस, इतनी ज़्यादा चीज़ें खराब हो जाएगी। तो देखना इतना ज़्यादा मैटर करता है। भैया क्यों चिल्लाते हो भैया, पूरा इस लेक्चर को तो इतना अच्छे से किया और लास्ट में जाके चिल्ला रहे हो। अरे कभी कभी चिल्लाना भी अच्छा होता है, कभी तो मुझे भी फील होने दो ना कि यार मैं भी चिल्ला सकता हूँ। बचपन में मेरे ऊपर मेरे टीचर्स बहुत चिल्लाया करते थे, तो मैं लूँगा बदला, खून का बदला, ठीक है। मूवीज देखते हो ना बदले वाली, मैं भी बदला लूँगा, यस ठीक है, मैं भी चिल्लाऊंगा। तो एक चीज़ देखना, the rise in the leading the detritus effect और द और क्लाइमेटिक चेंज बेटा, जिससे हमारा एल नैनो इफेक्ट आने वाला है। क्या आता है एल नैनो इफेक्ट बेटा? मतलब क्या हो रहा है कि हमारा टेम्परेचर बढ़ रहा है, ग्लेशियर्स का मतलब वो क्या हो रहा है, उनका पानी पानी हो रहा है बेटा, हमारा सी लेवल बढ़ रहा है, ये सभी चीज़ें हो जाएगी, ठीक है। ओके बहुत बढ़िया। तो नहीं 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 सुयोग नहीं, ठीक है। एक चीज़ देखना, यहाँ पर हमारा ओजोन अभी पढ़ना है मेरे दोस्तों, ओजोन, गुड ओजोन स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर बेटा, जो कि क्या करता है, हार्मफुल यूवी रेज को रोकता है। बैड ओजोन लोअर एटमॉस्फेयर में, आपके ट्रोपोस्फियर में बेटा, जो कि ओजोन यहाँ पर भी होता है, वहाँ पर भी होता है। ओजोन का जो थिकनेस होता है हम डॉब्सन यूनिट्स में काउंट करते हैं बेटा। कौन से डॉब्सन यूनिट्स में काउंट करते हैं? अरे ये तो बवासीर हो गया, रुको, okay wait a second, Dobson units में काउंट करते हैं बेटा। ओजोन होल एंटार्क्टिका रीजन में है, कब होता है? Late August, late August to early October, ठीक है। मैंने आपको बताया था, ठीक है, क्या बताया था, मेरी एक क्रश हुआ करती थी जिसका बर्थडे लेट अगस्त में हुआ करता था, मेरा बर्थडे अर्ली अक्टूबर में है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने याद किया, तो आप भी ऐसे याद कर लो कि सर की एक क्रश हुआ करती थी, मैं बस याद करने के लिए कह रहा हूँ बेटा, ठीक है, बस याद करने के लिए। इस डायरेक्शन में आपको हुआ करता था। यूवीबी रेडिएशन जो होता है बेटा, वो आपके कॉर्निया का इन्फ्लामेशन कराते हैं, जिसे हम स्नो ब्लाइंडनेस भी कहते हैं बेटा, स्नो ब्लाइंडनेस हमारा आ जाएगा। Yes very good. Next question आपके स्क्रीन के सामने, नेक्स्ट पेज है बेटा, बस इतना ही बचा है, इसके बाद हमारा topic cover. Yes we will be done with this. हमारा ये मेहनत रंग लाएगी यार, हमारी ये मेहनत रंग लाएगी। अगर आपने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर लो मेरे दोस्तों, जल्दी से कर लो, क्योंकि सच में मैं भी चाहता हूँ कि इस सेशन के लाइक बढ़े और, और भी ज़्यादा ये वीडियो और भी लोगों तक फैल जाए, ठीक है। अभी तक कितने लाइक है? जस्ट फोर्टी थ्री लाइक्स है, और भी ज़्यादा लाइक डिजर्व करता है ये वाला सेशन, ठीक है। तो और ज़्यादा जाते समय लाइक करना या तो अभी ही कर सकते हो। ओके चलो हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं हमारे सेशन के अंदर। लाइव चैट का आ गया, जस्ट वेट अ सेकंड ना, मैं लाइव चैट को ऑन कर रहा हूँ। ओके ये ozone hole is the Antarctica but no human activities were happened there. Okay yes very good. तो यहाँ पर एक चीज़ देखना, अभी हम देखना है Montreal protocol sign in the Canada in the nineteen eighty seven, nineteen eighty seven के अंदर कनाडा के अंदर किया था to reduce ozone depletion substances बेटा, like your C F C S.
<laughs> अब तो ओजोन वाला प्रतीक ये बात अगर मैंने मतलब मजाक के नाम पर बताया आपको कि ओजोन वाला मैं बस आपको याद करने के लिए था, बट ये रियलिटी थी बेटा, मैंने कुछ ऐसे ही याद किया था। तो आपकी जो सी एफ सी एस होते हैं दैट इज द क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, वो क्या करते हैं मेरे दोस्तों, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्यों साइन किया आया था, क्योंकि ऐसे कुछ अंडर डेवलप या तो नॉन डेवलप कंट्रीज थी या तो कुछ डेवलप कंट्रीज भी थी जो कि मानने को ही तैयार नहीं थी यार, वो अपना रेफ्रिजरेटर के अंदर सी एफ सी यूज कर रही थी वगैरह। वो उनका तो कहना था कि यार आप कुछ भी करो, हम तो सी एफ सी एस को रिलीज करा के रहेंगे, हमारा हमारा हमारी कंट्री हम हमारा देखेंगे। तो साइन करने के लिए बेटा हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को साइन किया था कनाडा के बीच में, डिफरेंट कंट्रीज आई थी 1987 के अंदर, और यहाँ पर एक वादा किया गया कि कोई अभी नहीं करने वाला, वादा मतलब कि बेटा एक साइन किया गया। नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी जो थी बेटा इंडिया के अंदर वो रेकमेंड करती है, कल जाके पूछेगा बेटा कि कौन रेकमेंड करता है, Vaibhav Deshmukh करता है? नहीं करता है। नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी रेकमेंड करती है कि इंडिया के अंदर जो आपका फॉरेस्ट है वो 33% फॉरेस्ट पर है बेटा, 33% फॉरेस्ट जो है बेटा वो आपके प्लेन्स पर है, और 67% फॉरेस्ट आपके हिल्स के ऊपर है बेटा। इस चीज को मरते दम तक भूलना नहीं है मेरे दोस्तों। 33% प्लेन के ऊपर आपका 67% हिल्स के ऊपर होता है। हाई हिलते नच्चे, हाई हिलते नच्चे, मतलब क्या हिल के ऊपर हाई होता है, ये तू बड़े नच्चे, <laughs> ओके ठीक, हाई हिलते नच्चे तो तू बड़े जच्चे, yes very good. Slash and burn जो एग्रीकल्चर होता है मेरे दोस्तों उसे हम कहते हैं झूम झूम, यस। तो झूम कल्टीवेशन होता है। ये जो कल्टीवेशन के जो आ, लोग होते हैं, लोग कहना अच्छा नहीं रहेगा, थोड़ा सा रिस्पेक्ट दूंगा, ठीक है, ट्राइबल्स कहेंगे तो अच्छा रहेगा, यस। तो ये जो कम्युनिटी होती है मेरे दोस्तों वो क्या करती है, एक जगह पर जाती है, फॉरेस्ट कट करती है, जो कट किया वाला वुड्स होते हैं उसे जलाती है, ऐश बनाती है, उसे एज अ फर्टिलाइजर यूज करती है। और उसके बाद जब उनकी फार्मिंग हो जाए, जब सॉइल की प्रोडक्टिविटी कम हो जाए, फर्टिलिटी, उस प्लांट को, उस रीजन को फिर से फॉरेस्ट बनने के लिए छोड़ती है और उसके बाद नए रीजन पर जाती है। बट अभी पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से क्या हो चुका है मेरे दोस्तों कि उस फॉरेस्ट को रीग्रोथ करने के लिए ज़्यादा टाइम ना मिलने की वजह से वाटर, सॉरी यहाँ पर हमें फॉरेस्ट डिफॉरेस्टेशन हो रहा है बेटा। ये इनकी चीज़ कोई गलत नहीं है, ये तो अच्छा ही करते हैं, बट अभी पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, इनका तो सब ठीक है बेटा दोस्तों, ठीक है। तो ये बेटा हमारा क्या होता है, झूम कल्टिवेशन होता है। Amrita Devi Bishnoi, Amrita Devi Bishnoi wild life protection award जो होता है बेटा उन लोगों को देते हैं जो कि प्रोटेक्ट करते हैं वाइल्ड लाइफ को। अभी एक देखना क्या हो गया, हम यहाँ पर रहते हैं, यहाँ पर कोई आएगा और डिफॉरेस्टेशन करेगा और मैं उनको रोकने को जाऊंगा, वो मुझे मारेंगे, मैं फिर से जाके उन्हें रोकूंगा और मैं क्या करूंगा, फॉरेस्ट को बचाऊंगा। तो डिफॉरेस्टेशन को रोका तो मुझे गवर्नमेंट अमृता देवी बिश्नोई अवार्ड देगी, तो मैं इसे अवार्ड लेके ऐसे फोटो खिंचाऊंगा। तो याद करो, just imagine me by taking award बेटा, ये अवार्ड मेरे हाथ में है, तो इस चीज़ को भूलना नहीं। कौन सा अवार्ड देगी वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए, अमृता देवी बिश्नोई अवार्ड, ठीक है, यस वेरी गुड। तो देखना चिपको मूवमेंट, नमे बेटा किसी फॉरेस्ट को चिपक जाते हैं। गढ़वाल आपके हिमालय में था, गढ़वाल हिमालय में था 1974। लोकल वोमेन्स ने क्या किया था, प्रोटेक्ट किया था हगिंग करने के बाद। सबसे पहले मारना है तो हमें मारो, फिर बाद में पेड़ को काटना। इस पेड़ को काटने से पहले पहले मुझे हाथ लगाना पड़ेगा। इन चीज़ों इन्होंने ये चीज़ें की थी मेरे दोस्तों, ठीक है। तो उसी के बाद joint forest management that is the JFM in the 1980s बेटा। So joint, so government and the local communities work together to protect forest बेटा। यस, क्या टॉपिक कवर मतलब क्या है, जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट के अंदर कैसे होता है कि गवर्नमेंट क्या करता है, बोलता है कि जो आपको सर्विसेज मिलती है फॉरेस्ट की तरफ आप ले लो, और लोकल को कहता है कि आपको आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है फॉरेस्ट को तैयार करना, फॉरेस्ट को अच्छे से रखना। तो ये हमारी ये सभी चीज़ें होती है। एक चीज़ देखना, हमने टू आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स के बीच में पूरा ecology कवर कर लिया मेरे दोस्तों, ठीक है। टू आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स के अंदर पूरा ecology कवर कर लिया। आप इसकी लिंक अपने फ्रेंड्स को शेयर करना, शेयर विथ योर फ्रेंड्स, ठीक है, उन्हें भी इस चीज़ का मज़ा लेने दो। हमने जितने भी पॉसिबल क्वेश्चन थे उसे कवर कर लिया है। आपसे एक गुजारिश करना चाहूँगा, प्लीज़ प्लीज़, जब भी आपको ecology रिवाइज करना हो तो खुद से भी रिवाइज करना, और इस सेशन का बेटा, इस सेशन का रिकॉर्डेड फॉर्म देख लेना, क्योंकि आपने अभी अटेंड किया है तो आपको और भी ज़्यादा बेसिकली हेल्पफुल करेगा। चार में से जो भी टॉपिक रिवाइज करना है मैं यहाँ पर टाइम स्टैम्प डाल दूंगा हमारे कमेंट सेक्शन के बीच में एक टाइम स्टैम्प, नहीं तो आप में से कोई तो डाल देना, कमेंट सेक्शन के अंदर टाइम स्टैम्प डाल देना, वहां पर जाके आप देख सकते हो, ठीक है। Task is completed. Thank you Shweta. Yes Shweta, आपने जितना भी पार्ट मिस किया है बेटा उसे फिर से जाके एक बार कवर कर सकते हो श्वेता, ठीक है। तो इस तरीके से देखना हमने क्या क्या कवर किया है, मैं आपको दिखा दूंगा। देखो इतना कुछ हमने कवर किया है, इतना कुछ along with your out of NCERT, ठीक है। Yes sir, achievement sir just due to you, thank you, okay thank you thank you. तो आज हमारा सेशन थोड़ा सा लंबा था बट स्टिल अभी बहुत अच्छा लग रहा है। क्या तो कुछ तो बताना था ना सुयोग, कुछ डाउट था सुयोग? आई डोंट रिमेंबर कौन सा डाउट था यार सुयोग, नोट दे दूंगा। थैंक यू रितु, कौन सा तो डाउट था याद नहीं आ रहा। Thank you Swami, thank you Prateek. BOD, yes BOD, BOD, okay just wait a second, आपका बीओडी के बारे में बात करेंगे। इसे हम बायोलॉजिकल भी कह सकते हो और तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड भी कह सकते हो, ऑक्सीजन डिमांड भी कह सकते हो मेरे दोस्तों, ठीक है। एक चीज़ देखना, ये जो होता है हम नॉर्मली ऑर्गेनिक मैटर की तरफ से देखते हैं, इनऑर्गेनिक के तरफ से नहीं देख सकते हैं मेरे दोस्तों, ऑर्गेनिक मैटर की तरफ से। पहले कुछ चीज़ें, कुछ फैक्ट बताता हूँ, उसके बाद थोड़ा सा आगे जाएंगे। जितना ज़्यादा बीओडी, ठीक है, उतना ज़्यादा उस वाटर का पोटेंशियल होता है पोल्यूशन करना, पोटेंशियल टू पोल्यूशन उतना ज़्यादा होता है, ठीक है। वाटर पोल्यूशन करने का उतना ज़्यादा उसका पोटेंशियल होता है। मतलब क्या, जितना ज़्यादा आपका बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड होगा उतना ज़्यादा उसके बीच में ऑर्गेनिक मटेरियल डिजॉल्व होगा, ठीक है। ऑर्गेनिक मटेरियल मतलब आप एक एग्जांपल ले सकते हो, हमारा ये जो होने वाला है, यस रितु, कौन सी वाली चीज़ें, एक्सक्रेटा वगैरह, फीसेस वगैरह, वो उतना ज़्यादा होने वाला है। तो एक चीज़ देखना, जब भी आपको बीओडी को कम करना होगा तब आपको आपका जो ऑर्गेनिक मटेरियल होता है उसे डाइजेस्ट करना पड़ेगा, मतलब डेट्रिटस के थ्रू डाइजेस्ट करना पड़ेगा। ऑर्गेनिक मटेरियल को कम करोगे बीओडी कम हो जाएगा। मतलब क्या, जितना कम बीओडी उतना ज़्यादा पोर्टेबल वाटर, उतना ज़्यादा पोर्टेबल वाटर। अब आपको कुछ एग्जांपल्स की तो बताता हूँ, ठीक है। यस तेजू पूछ सकते हो। आपके पास चार सैंपल है, एक है इसके अंदर टेन बीओडी है, इसके अंदर आपका फाइव है बेटा, फाइव बीओडी है, तीसरे के अंदर आपका थ्री है बीओडी, और चौथे के अंदर आपका बीओडी पॉइंट फाइव है बेटा। पॉइंट फाइव को कैसे लिखते हैं, जीरो पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो इसमें से पोर्टेबल कौन सा है, तो जिसके बीच में सबसे कम बीओडी वो आपका पोर्टेबल होने वाला है। बस इतना ही होता है, हम with respect to the organic matter कहते हैं बेटा, like your sewage, like your sewage and all हो जाएगा। हाँ डी आएगा, यस सही बात है। पूछो पूछो, डाउट है तो पूछो, कोई बात नहीं है, अगर आएगा तो ज़रूर बताएंगे, नहीं आएगा तो उसको बाद में डिस्कस कर लेंगे। क्या होता है, डाउट्स पूछना अच्छी चीज़ होती है, इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ठीक है। चलो सेशन को कंप्लीट भी करना है तो जल्दी पूछ लो, because two hours fifty minutes हो चुके हैं। Long session but great session. Yes Prateek, पहले से आप तो सभी लोग अटेंड कर रहे हो, अच्छा लगा, आप सभी लोग पहले से, बहुत पहले से अटेंड कर रहे हो। ओके तेजू, अगर अभी नहीं पूछ सकते तो बा-, बाद में पूछ लेना, कोई बात नहीं बेटा, ठीक है, बाद में पूछ सकते हो, कोई बात नहीं। तो चलो मुझे इस सेशन को एंड करना पड़ेगा। Thanks for attending this session till the end. जल्दी मिलते हैं एक नए सेशन के साथ। हमारा कल सेशन के लिए छुट्टी है, सेशन हम कल बात करेंगे उसका, उसका अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा। तो कल मिलते हैं एक नए सेशन के साथ, वीडियोस के साथ। तब तक के लिए bye bye, have nice day, take care. Thank you Sushil, Teju, yes okay Teju पूछ लो, पूछो पूछो, मैं आपका डाउट नहीं आया इसकी वजह से मैं रुका था। Yes Swami, thank you, thank you Shweta. पूछो डाउट है तो अरे जल्दी पूछो, क्यों क्योंकि ऐसा टाइम हमारा जा रहा है ना। Bye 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 bye, okay. अभी नहीं है तो बाद में पूछ सकते हो, कोई बात नहीं बेटा, अभी नहीं है तो बाद में पूछ सकते हो नेक्स्ट सेशन के अंदर। ओके चलेगा, तो इस सेशन को, इस टीम को मैं एंड करता हूँ। जल्दी मिलते हैं एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए bye bye, have a nice day, take care.